Hey guys, welcome back in new video. Guys कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। गाइस मेरा नाम है Shahruddin Khan और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल Pharmacy wala.
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए Pharmacy wala को और करें अपने B Pharm and D Pharm का सपना साकार। डाउनलोड दिया नाउ।
तो आज की जो वीडियो है, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हम कवर कर रहे थे B Pharm सेकंड सेमेस्टर में। तो यहाँ पे देखिए आज जो हमारा सब्जेक्ट होने वाला है देखिए वह है Pharmaceutical organic chemistry फर्स्ट या कहें तो POC फर्स्ट, और इसके हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पे देखने वाले हैं। और आज जो है इसके पार्ट वन होगा जिसमें हम unit first and unit second को एक सिंगल वीडियो में कवर करने वाले हैं। तो यहाँ पे देखिए ये यूनिट वन यूनिट टू आज हम कवर कर लेंगे एंड जो इसका जो सेकंड पार्ट आएगा इसमें हम यूनिट थर्ड और जो आपकी दोनों बाकी हैं यानी कि फोर्थ एंड फिफ्थ सभी यूनिट को हम यहाँ पे देख लेंगे। तो देखते हैं यहाँ पे इसके बारे में। तो देखिए यहाँ पे वही लिखा हुआ है pharmaceutical organic chemistry first B Pharm second semester important question. और यहाँ पे तीन पॉइंट मैंने लिख रखे हैं कि ये जो क्वेश्चन है हमारे इस तरीके से लिखे हैं कि ताकि जो आपका लेंथी सिलेबस है वो कम टाइम में ही कवर हो जाए। इस तरीके से हमने यहाँ पे कवर करा है। सेकंड यहाँ पे शॉर्ट एंड लॉन्ग दोनों टाइप के आपके क्वेश्चंस होने वाले हैं। एंड तीसरा कि मोस्ट ऑफ द जो क्वेश्चन है वो हमने ना प्रीवियस क्वेश्चन बेसिस पे यहाँ पे सेलेक्ट किए हैं। एंड टोटल यहाँ पे देखिए हमारे पांचों यूनिट से ना ट्वेंटी एट क्वेश्चन होते हैं और अगर आप इनको पढ़कर चले जाते हैं आप यहाँ पे ना गारंटीड पास हो जाओगे। तो यहाँ पे देखिए आज जो हमारी स्टार्टिंग होने वाली है वो है यूनिट फर्स्ट से। तो यूनिट फर्स्ट के जो क्वेश्चन हैं सारे और यूनिट सेकंड के जो सारे क्वेश्चन हैं आज हम एक सिंगल वीडियो में देखने वाले हैं। पार्ट टू भी हमारा जल्दी आएगा। बाकी यहाँ पे जो नोट्स लिखे हुए हैं ना इनको आप Pharmacy wala ऐप से डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप सिंपली प्ले स्टोर पर सर्च कर सकते हैं या फिर आप डिस्क्रिप्शन में भी चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं यूनिट फर्स्ट के बारे में और हमारा जो पहला क्वेश्चन बनता है वो यही बनता है कि what do you mean by pharmaceutical organic chemistry. आखिर ये सब्जेक्ट क्या है, पीओसी जिसको हम बोल दे रहे हैं शॉर्ट में, तो इसका मतलब क्या है, आप यहाँ पे किन चीज़ों के बारे में पढ़ने वाले हैं और एज ए Pharmacy स्टूडेंट आपको यहाँ पे क्या रिजल्ट मिलेगा, आपको क्या चीज़ें समझ आएंगी मेडिसिन से रिलेटेड, वो हम यहाँ पे एक ओवरव्यू देखेंगे, है ना। अभी ना देखिए ये ना इस सब्जेक्ट का ना पार्ट वन है, यहाँ पे भी लिखा हुआ है POC 1. अभी इसके ना POC सेकंड, POC थर्ड, इस तरीके से नेक्स्ट पार्ट आपके अगले जो भी सेमेस्टर आने वाले हैं उनमें आपको पढ़ने को मिलेंगे। तो अभी हमारे क्वेश्चन यही उठता है, अभी आप सेकंड सेमेस्टर में आप पहली बार में टर्म सुन रहे होगे ये Pharmaceutical organic chemistry. तो क्वेश्चन हमारे यही है कि क्या होती है Pharmaceutical organic chemistry. हमने वर्ड को एकदम ब्रेक कर दे रहे हैं। देखो यहाँ पे फार्मास्यूटिकल प्लस ऑर्गेनिक केमिस्ट्री हमने इस तरीके से ब्रेक कर दिया है। अब देखिए फार्मास्यूटिकल का मतलब क्या है। अभी आपने ना Pharmacy में एडमिशन लिया या कहें तो बी Pharmacy में एडमिशन लिया, तो हमारा जो कोर्स है, हमारा जो फील्ड है ना, उसके नेम में आ रहा है फार्मा, है ना। फार्मा यानी कि मेडिसिन। जैसे कि आप अगर आप किसी से बात करेंगे कि भाई मैं ना Pharmacy कर रहा हूँ, मैं Pharmacy में एडमिशन लिया है, मैंने Pharmacy कर रहा हूँ, वो उसके दिमाग में आ जाए कि अच्छा ये मेडिसिन से रिलेटेड या ड्रग से रिलेटेड पढ़ाई कर रहा है, है ना। तो आपको मैं बता दूं कि जहाँ भी फार्मा या फिर फार्मास्यूटिकल वर्ड आ जाए उसका मतलब होता है रिलेटेड टू मेडिसिन और ड्रग।
क्लियर हुआ? आगे ना आपके कई सारे सब्जेक्ट आएंगे जिनका जो नेम है इसी से स्टार्ट होगा, फार्मास्यूटिकल से, ठीक है। अब यहाँ पे दूसरे टर्म है यहाँ पे organic chemistry. आप केमिस्ट्री पढ़ कर के आए हैं टेंथ क्लास में, नाइन्थ क्लास में, इलेवेंथ में, ट्वेल्थ में, वहाँ पे आपने दो पार्ट उसके पढ़े होंगे। एक थी आपकी इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री, है ना, एक थी आपकी ऑर्गेनिक, है ना, जिसको हिंदी में बोलते थे कार्बनिक, अकार्बनिक, आपको याद आया होगा हिंदी मीडियम वालों को भी। तो यहाँ पे देखिए organic chemistry क्या होती थी, यानी कि वो केमिस्ट्री, केमिस्ट्री का वो पार्ट जिसमें हम उन कंपाउंड्स की स्टडी करते हैं जिसमें कार्बन प्रेजेंट होता है, है ना। कार्बन हमारे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट या कहें तो मोस्ट अबंडेंट पाए जाने वाला वो हमारा एटम है जो हमारी बॉडी के हर एक मोस्टली पार्ट में प्रेजेंट होता है, ठीक है। केमिकल की हम बात कर रहे हैं तो organic chemistry बोले तो study of carbon containing molecule, तो वो हमारी organic chemistry है। अगर हम इन दोनों टर्म को मिला दें, यानी कि उन सारे ऑर्गेनिक कंपाउंड की स्टडी करना जिनका जो यूज़ है वो मेडिसिन के बनाने में या उनकी स्ट्रक्चर को डिज़ाइन करने में किया जाता है, वही स्टडी हमारी पीओसी कही जाएगी। समझ रहे हो मेरी बात? यानी कि उन सारे ऑर्गेनिक कंपाउंड की स्ट्रक्चर, उनकी सिंथेसिस, उनकी रिएक्शन, उनके यूज़ की स्टडी करना जिनसे आप मेडिसिन बना सकते हैं, वही स्टडी आपकी pharmaceutical organic chemistry कही जाएगी। क्लियर हुआ? अभी जब अपने फोर्थ सेम में जाओगे ना, आपको ना एक सब्जेक्ट मिलेगा मेडिसिनल केमिस्ट्री नेम है, और थोड़ा बहुत टफ भी आपको लगेगा क्योंकि उसमें पूरी केमिस्ट्री रहेगी। केमिस्ट्री भी मेडिसिन्स की केमिस्ट्री, मतलब स्ट्रक्चर रहेंगी उनमें, आपने बहुत सारी चीज़ें देखनी होंगी कैसे स्ट्रक्चर में चेंज करके मेडिसिन्स को आप चेंज कर सकते हैं, उसके उसके इफेक्ट को चेंज कर सकते हैं, मतलब सारी जो जड़ें हैं ना वो यहीं से जुड़ने वाली हैं। क्लियर हुआ? अब आपको मैं बताऊं सिंपली कि ये पीओसी क्या है, तो लिखा है कि POC is the study of structure, properties, synthesis and reaction of those organic compound which used in the development and formulation of drug और मेडिसिन। क्लियर हुआ? यानी कि उन ऑर्गेनिक कंपाउंड की स्टडी करना, उनके स्ट्रक्चर की स्टडी करना या प्रॉपर्टीज़ की स्टडी करना या रिएक्शंस या सिंथेसिस की स्टडी करना जो मेडिसिन के बनाने में या किसी भी फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट के बनाने में यूज़ होते हैं या यूज़ होंगे, तो वही स्टडी हमारी पीओसी कही जाएगी। अब जो आपकी जो यूनिट्स यहाँ पे दी हुई है ना, वही जो मेन मैंने आपको बताया ना मेडिसिनल केमिस्ट्री जो कि फोर्थ सेम में जाके स्टार्ट होगी, तो उसी की जो जड़ें हैं वो यहाँ से एक तरीके से बनने लग रही हैं, मजबूत यहीं से होंगी। एकदम यहाँ से बेसिक चीज़ें आपको स्टार्ट की गई हैं जो आप टेंथ क्लास में, ट्वेल्थ क्लास में पढ़ करके आए हैं कि क्या होते हैं ऑर्गेनिक कंपाउंड, यानी कि वो कंपाउंड जिसमें कार्बन प्रेजेंट होता है वो हमारे ऑर्गेनिक कंपाउंड होते हैं। उनका क्लासिफिकेशन क्या है, आईयूपीएसी नेम आप नाइन्थ क्लास में, टेंथ क्लास में और पूरा इलेवन ट्वेल्थ में वहाँ पे कवर करके आए होंगे, है ना। तो वही यहाँ पे आईयूपीएसी नेम के बारे में आपने समझना है सारा कुछ। और एक आपका होता है आइसोमर या आइसोमेरिज्म, उस फिनोमिना को हम बोलते हैं, तो वो भी मैं आपको बताऊंगा कि वो क्या होती है। बाकी वही आपके basic alkane, alkene, conjugated dienes जो आपने पढ़े हैं टेंथ ट्वेल्थ में, आपको याद आ रहा होगा, है ना। कुछ आपके यहाँ पे नई भी चीज़ें होंगी या फिर आपको याद भी नहीं आ रही होंगी, तब भी हम सबको बेसिक बेसिक सारा कुछ यहाँ पे क्लियर करते चलेंगे। यहाँ पे आपके एल्काइल हैलाइड्स हैं, एल्कोहल्स हैं, और आपके कार्बोनिल कंपाउंड्स हैं जिसमें एल्डिहाइड कीटोन्स आते हैं, कार्बोक्सिलिक एसिड है, एलिफेटिक अमीन है। कहने का मतलब है ना बहुत सारी जो चीज़ें हैं ना जो आप इलेवन ट्वेल्थ में पढ़े हैं वही यहाँ पे ना एक तरीके से आपको ना रिकॉल कराई जा रही है कि आपका बेस मजबूत हो, और आपका यही जब बेस मजबूत होगा तो इसका जो यूज़ है वो फोर्थ सेमेस्टर में जाके होगा, यानी कि मेडिसिनल केमिस्ट्री में। समझ रहे हो मेरी बात? अब आपको ये ओवरव्यू क्लियर हुआ हो कि आखिर इस सब्जेक्ट का क्या फ़ायदा होगा, इससे एक तरीके से ना आपकी जड़ें मजबूत होंगी यहाँ पे। अब आपको ये इंट्रो तो समझ आया होगा कि आखिरी सब्जेक्ट क्या है पीओसी, ठीक है। अब इसके तीन पार्ट आप पढ़ेंगे, जैसे आप फोर्थ सेम में पहुंचोगे वहां पे भी आपको पीओसी पढ़ना पड़ेगा, थर्ड सेम में पीओसी पढ़ना पड़ेगा। अब देखिए हमारे यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है, अगर हम यूनिट फर्स्ट की बात करें तो यहाँ पे स्टार्टिंग में ही देखोगे यहाँ पे है क्लासिफिकेशन, नोमेनक्लेचर एंड आइसोमेरिज्म, ये तीन टर्म में। तो क्लासिफिकेशन किसका, organic chemistry पढ़ रहे हैं मतलब ऑर्गेनिक कंपाउंड का क्लासिफिकेशन। नोमेनक्लेचर किसका, तो ऑर्गेनिक कंपाउंड का नोमेनक्लेचर। आइसोमेरिज्म किसके अंदर, ऑर्गेनिक कंपाउंड के अंदर। तो वही है कि पहला यहाँ पे टॉपिक आपका क्लासिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड। तो हमारा क्वेश्चन यही बनता है कि आखिर क्या होते हैं ऑर्गेनिक कंपाउंड, डिफाइन कीजिए, उनको क्लासीफाई कीजिए, ठीक है। अब जैसे कि हमने आपको बताया दिया कि organic chemistry में हम उन चीज़ों की स्टडी करते हैं जिसमें कार्बन प्रेजेंट होता है, तो वो हमारी organic chemistry है। तो ऑर्गेनिक कंपाउंड क्या हुआ, यानी कि वो कंपाउंड जिसमें कार्बन एटम प्रेजेंट होता है वो हमारे ऑर्गेनिक कंपाउंड कहे जाएंगे। क्लियर है इतना? तो यहाँ पे लिखा है कि those compound which contain carbon in their structure are called organic compound. Clear. अभी जो आपके जो कार्बन जो एटम है इनके साथ साथ अदर भी यहाँ पे कुछ एलिमेंट जुड़े होते हैं, जैसे कि hydrogen, oxygen, nitrogen, sulphur, phosphorus, ETC, ये सारे भी यहाँ पे जुड़े होते हैं। तो ये आपको ऑर्गेनिक कंपाउंड समझ आए। अगर मैं आपको सिंपल इनके एग्जांपल बताऊं जो कि हमारी बॉडी में अच्छे खासे से पाए जाते हैं, आपने बायोकेमिस्ट्री अगर पढ़ी हो या नहीं भी पढ़ी हो तो मैं आपको बता देता हूँ कि आपने ये जो सारी चीज़ें हैं जैसे कि कार्बोहाइड्रेट वगैरह, कार्बोहाइड्रेट में आपका ग्लूकोज होता है, है ना, ग्लूकोज का आपको फॉर्मूला पता होगा C six H twelve O six, तो इसमें कार्बन प्रेजेंट है। ऐसी जो प्रोटीन होती है, प्रोटीन भी अमीनो एसिड से मिलकर बनी है, तो उसके स्ट्रक्चर में भी कार्बन प्रेजेंट होता है अमीनो एसिड में, यानी कि उसमें आपका अमीन ग्रुप होता है एन एच थ्री और सॉरी एन एच टू, और आपका यहीं पे एसिडिक ग्रुप भी प्रेजेंट होता है। तो इस तरीके से ये जो है क्या है आपका एक तरीके से कार्बन यहाँ पे प्रेजेंट है। जहाँ भी कार्बन प्रेजेंट होता है मतलब वो हमारे कार्बनिक कंपाउंड कहे जाते हैं। क्लियर हुआ? तो ये आपके कार्बनिक या कहें तो ऑर्गेनिक कंपाउंड आपको समझ आ गई। अब इसके बाद देखिए हम बात करते हैं यहाँ पे क्लासिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड, उनको कैसे यहाँ पे क्लासीफाई किया गया है, बिल्कुल ना बेसिक है, वही पुरानी चीज़ें हैं। तो देखिए यहाँ पे जो हमारे ऑर्गेनिक कंपाउंड होते हैं ना उनको हम ब्रॉडली दो क्लासेस में डिवाइड करते हैं। पहला है ओपन चेन कंपाउंड, यानी कि जो एकदम खुली एक तरीके से स्ट्रेट रहते हैं या बोलते तो खुली खुली तरीके से रहते हैं, उनकी चैन एकदम खुली रहती है, उनको हम ओपन चैन कंपाउंड बोलते हैं। जैसे कि हम सिंपल यहाँ पे आपको एथेन यहाँ पे ड्रॉ कर दें, इसके सी एस थ्री और सी एस थ्री, ये एकदम खुले हैं, है ना, तो ये हमारे क्या कहे जाएंगे, ओपन चैन कंपाउंड। दूसरी तरफ आप देखोगे यहाँ पे है साइक्लिक कंपाउंड, यानी कि वो कंपाउंड जो कि साइकिल में प्रेजेंट, प्रेजेंट होते हैं। लाइक जैसे कि हमारे यहाँ पे मैं आपको बेंजीन बना दूं इस तरीके से, है ना, तो ये जो है साइकिल फॉर्म में है, या फिर हमारा साइक्लोप्रोपेन बन गया, या फिर हमारा साइक या, या बोले तो साइक्लोब्यूटेन बन गया, है ना, या बोले तो साइक्लोपेंटेन बन गया इस तरीके से। तो ये जब साइकिल में प्रेजेंट होते हैं इस तरीके से तो उनको हम बोलते हैं साइक्लिक कंपाउंड। अगर वो ओपन प्रेजेंट है तो उनको हम एसाइक्लिक बोल सकते हैं या फिर ओपन चेन कंपाउंड बोल सकते हैं। क्लियर हुआ। अभी जो ओपन चेन कंपाउंड है ना, ये भी दो टाइप के होते हैं, सैचुरेटेड यानी कि जिसमें केवल सिंगल बॉन्ड ही पाए जाते हैं, केवल और केवल सिंगल बॉन्ड ही होंगे तो उसको हम सैचुरेटेड कहते हैं। अनसैचुरेटेड यानी कि जिसमें डबल या फिर ट्रिपल बॉन्ड प्रेजेंट हो सकते हैं। याद करने का सिंपल तरीका है कि एस यानी कि सैचुरेटेड और एस फॉर सिंगल, तो जिसमें एस जोड़ा है मतलब उसमें केवल सिंगल बॉन्ड है। एग्जाम्पल आपके सामने इथेन है, C H three C H three single bond है इनके बीच में। अनसैचुरेटेड के एग्जाम्पल जैसे कि यहाँ पे इथीन है, इथीन आप आईयूपैक नेम पढ़कर आए होंगे थोड़ा तो आपको रिकॉल हो ही रही होंगी चीज़ें कि जब डबल बॉन्ड आ जाता है तो उसको हम इथीन बोल देंगे, अगर वहीं ट्रिपल बॉन्ड आ जाएगा तो उसको हम इथाइन बोल देंगे, यहाँ पे आइन सफिक्स जुड़ जाएगा, तो ये हमारे अनसैचुरेटेड हो गए। क्लियर, ये हो गया हमारे ओपन चैन। देखो ये एकदम चैन ओपन है, ये बिल्कुल भी क्लोज्ड नहीं है। इसके बाद देखिए बात करें तो जो हमारे साइक्लिक जो कंपाउंड है ना, वो दो टाइप के यहाँ पे होते हैं, एक है हमारे होमोसाइक्लिक कंपाउंड, दूसरे हमारे हेटेरोसाइक्लिक कंपाउंड। होमोसाइक्लिक, ये जो होमो वर्ड है उसका मतलब होता है सिमिलर या कहें तो सेम, यानी कि यहाँ पे सारे के सारे जो एटम है वो कार्बन ही होते हैं जो कि सारे सिमिलर हैं, है ना। यहाँ पे केवल कार्बन एटम प्रेजेंट होता है, हाइड्रोजन के साथ कोई भी हमारे hetero atom like nitrogen, sulphur, oxygen ये यहाँ पे प्रेजेंट नहीं होते हैं। तो ये हमारे हो गए होमोसाइक्लिक, यानी कि साइकिल में रहेंगे पर केवल कार्बन रहेंगे। यहाँ पे दूसरा हेटेरोसाइक्लिक, यानी कि यहाँ पे कार्बन के अलावा नाइट्रोजन, सल्फर, ऑक्सीजन, फॉस्फोरस जैसे जो आपके एलिमेंट हैं वो भी यहाँ पे प्रेजेंट हो सकते हैं। मैंने यहाँ पे लिखा other element with carbon. Clear, तो ये साइकिल में रहेंगे पर अदर एलिमेंट भी यहाँ पे रह सकते हैं। अब इनको भी ना हम फर्दर दो दो क्लासेस में डिवाइड किए हैं, जैसे कि जो हमारे होमोसाइक्लिक कंपाउंड वो दो टाइप्स के होते हैं, एक है एलिसाइक्लिक, दूसरे हमारे एरोमेटिक। एलिसाइक्लिक मतलब वो साइकिल में तो प्रेजेंट रहेंगे, वहाँ पे कार्बन ही प्रेजेंट रहेगा, लेकिन वो जो है एरोमेटिक नहीं रहेंगे। एरोमेटिक कहने का मतलब है कि उनमें रेजोनेंस वगैरह नहीं रहेगा। जैसे कि जो आपका ये एग्जाम्पल दिया हमने साइक्लोब्यूटेन, मतलब साइकिल फॉर्म में है और ब्यूट ब्यूटेन बोले तो यहाँ पे चार कार्बन होंगे जो कि इस तरीके से जुड़े हुए हैं। इसको हम नॉर्मली ऐसे भी दिखा सकते हैं, ये हमारा साइक्लोब्यूटेन है, ठीक है। अगर इसका हम कार्बन की पोजीशन दिखाएं तो यहाँ पे कार्बन है जो कि दो हाइड्रोजन के साथ है, यहाँ पे भी कार्बन ऐसे ही है, यहाँ पे भी इस तरीके से है और यहाँ पे इस तरीके से है।
आप देखोगे ना ये जो आपका जो कंपाउंड है साइक्लोब्यूटेन, ये साइकिल फॉर्म में है। यहाँ पे केवल कार्बन कार्बन आपको नजर आ रहे हैं, है ना, यानी कि होमोसाइक्लिक है। और ये एलिसाइक्लिक क्यों है? देखो अगर आप देखोगे ना इसमें केवल और केवल यहाँ पे एक ये बॉन्ड नज़र आ रहा है आपको, और आपने एक टर्म पढ़ी होगी एरोमेटिसिटी या एरोमेटिक कंपाउंड, या अगर नहीं भी पढ़ा है तो आप, आप फिलहाल इतना ध्यान रखो कि जिसमें डबल बॉन्ड और उसके बाद सिंगल बॉन्ड, फिर double bond, single bond, double bond, single bond, इस तरीके से ये रहते हैं। और four n plus two pi electron रहते हैं, या तो हकल्स के रूल को वो फॉलो करते हैं, तो वो हमारे कहे जाते हैं एरोमेटिक कंपाउंड। ठीक है, एरोमेटिक कंपाउंड जिसमें यानी कि ये रेजोनेंस रहता है, डबल बॉन्ड के बाद सिंगल बॉन्ड, फिर डबल बॉन्ड, फिर सिंगल बॉन्ड, लेकिन यहाँ पे आपको वो नज़र नहीं आ रहा है, तो इस वजह से इसको हम बोलते हैं यहाँ पे एलिसाइक्लिक। ठीक है, दूसरा जो आपका होता है वो है आपके एरोमेटिक कंपाउंड, यानी कि वो कंपाउंड जिसमें रेजोनेंस रहता है और वो हकल्स के रूल को फॉलो करते हैं, यानी कि उनमें four n plus two pi electron रहते हैं, तो वो हमारे यहाँ पे एरोमेटिक कंपाउंड कहे जाते हैं। एग्जाम्पल जैसे कि यहाँ पे रेजोनेंस रहता है, इसके हमारा बेंजीन है, बेंजीन का आप स्ट्रक्चर यहाँ पे ड्रॉ करोगे, यहाँ पे डबल बॉन्ड है, फिर सिंगल बॉन्ड, फिर डबल बॉन्ड, फिर सिंगल बॉन्ड, फिर डबल बॉन्ड, तो यहाँ पे आपको रेजोनेंस मिल रहा है। तो ये रेजोनेंस इसमें होता है या तो जो हकल्स का रूल को फॉलो करते हैं हमारे एरोमेटिक कंपाउंड है, एग्जाम्पल जैसे कि बेंजीन हुआ। ठीक है, अब दूसरी तरफ हमारे हेटेरोसाइक्लिक कंपाउंड कि भाई उनमें कार्बन के अलावा कोई नाइट्रोजन, सल्फर, फॉस्फोरस जैसा भी एलिमेंट रह सकता है, तो वो भी दो टाइप के ही होते हैं, एलिसाइक्लिक और एरोमेटिक। एलिसाइक्लिक जिनमें रेजोनेंस नहीं रहेगा, जो हकल्स के रूल को फॉलो नहीं करेंगे, एरोमेटिक जो हकल्स के रूल को फॉलो करेंगे। जैसे कि यहाँ पे है आपका टी एच एफ यानी कि टेट्राहाइड्रोफ्यूरॉन। यहाँ पे देखोगे ना ये आपकी फाइव मेंबर्ड रिंग है, बेसिकली ये इस तरीके से है, ये आपका इस तरीके से फाइव मेंबर्ड रिंग है और उसमें ये एक हेटेरो एटम ऑक्सीजन जुड़ा हुआ है। यहाँ पे हर जगह जो है कार्बन है, ठीक है, सॉरी ये इस तरीके से यहाँ पे हर जगह कार्बन है, लेकिन यहाँ पे ऑक्सीजन जुड़ा पड़ा है, मतलब एक एक्स्ट्रा या बोलते तो हेटेरो एटम है यहाँ पे, इसी वजह से इसको हम हेटेरोसाइक्लिक कंपाउंड बोलेंगे। और इसमें कहीं भी रेजोनेंस नहीं है, तो इस वजह से ये हमारा क्या है, एलिसाइक्लिक है। दूसरा हमारा एरोमेटिक, एरोमेटिक जिसका एग्जाम्पल है यहाँ पे फ्यूरान। फ्यूरान में क्या होता है, ये इस तरीके से यहाँ भी ऑक्सीजन है, ठीक है, ऑक्सीजन के पास यहाँ पे ये इलेक्ट्रॉन रहते हैं और साथ के साथ यहाँ पे डबल बॉन्ड आपको नजर नजर आ रहे हैं दो। तो कहने का मतलब है कि यहाँ पे रेजोनेंस है, double bond, single bond, double bond और फिर लोन पेयर। तो इस तरीके से ये हमारे एरोमेटिक कंपाउंड है, एग्जाम्पल इसके फ्यूरान जो कि हमारा हेटेरोसाइक्लिक कंपाउंड है। तो इस तरीके से हमारे ना ऑर्गेनिक कंपाउंड को यहाँ पे क्लासीफाई किया गया है, पहले ओपन चैन वाले, फिर साइक्लिक यानी कि साइकिल में जो रहते हैं ना, तो वो इस तरीके से रिंग वाले भी आप बोल सकते हैं, उनको फर्दर हम यहाँ पे क्लासीफाई किए हैं। तो इस तरीके से आपने बेसिक समझना है, जो कि पुरानी ही चीज़ें यहाँ पे हमने रिकॉल करी हैं। अब हमारा जो सब्जेक्ट है यहाँ पे उसमें जो सिलेबस दिया हुआ है आप देखोगे यहाँ पे है common and I U P A C system of nomenclature of organic compound up to ten carbon open chain and carbocyclic compound.
मतलब आपने ना वही जो IUPAC आपने पढ़ा होगा, नामांकरण भी बोलते हैं उसको हिंदी में, है ना, IUPAC नोमेनक्लेचर जो इलेवेंथ क्लास में पढ़ते हैं, ट्वेल्थ क्लास में पढ़ते हैं, वही आपने यहाँ पे ना रिकॉल करना है। कितने कार्बन वाले कंपाउंड तक का पढ़ना है, दस कार्बन वाले कंपाउंड तक का, और उसमें मेनली ओपन चैन वालों की डिस्कस करने हैं आपने, और कार्बोसाइक्लिक कंपाउंड के डिस्कस करने हैं। अगर मैं बात करूँ ना, ये जो आपके सिलेबस में या तो आपके जो क्वेश्चन पेपर में ना, ये शॉर्ट में पूछे जाते हैं कि भाई कोई आपको एग्जाम्पल दे देंगे, लाइक जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ, जैसे कि आप यहाँ पे देखोगे यह है right IUPAC name of ये ये एग्जाम्पल दिया है, इसका IUPAC name लिखिए। और इसके अलावा आप यहाँ पे देखोगे और भी दिए होंगे, जैसे कि ये है IUPAC name लिखिए, ये जो आपका कंपाउंड दिया हुआ है इसका। एंड ऐसे ही और भी है, जैसे कि ये दिया हुआ IUPAC name लिखिए, इस जो स्ट्रक्चर है इसका या फिर इसका। तो यहाँ पे शॉर्ट में ही मोस्टली पूछे जाते हैं, बाकी लॉन्ग में भी एक दो बार क्वेश्चन आपका बनता है। जैसे कि मैंने यहाँ पे इसको लिख रखा है कि what is IUPAC system of nomenclature of organic compound, जो कि सेवन मार्क्स में है। यहाँ पे write IUPAC nomenclature rules for naming of carboxylic acid. तो इस सेवन या फिर टू मार्क्स में क्वेश्चन बनता है, तो इसको हम यहाँ पे देख लेते हैं। देखो जो क्वेश्चन शॉर्ट में पूछे जा रहे हैं कि भाई इसका IUPAC name लिखिए, उसका IUPAC name लिखिए, आप इनको तभी लिख सकते हैं जब आपको रूल पता हो, आपको IUPAC नोमेनक्लेचर करना आता हो। तो रूल तो आपने यहाँ पे समझने पड़ेंगे, और समझने के लिए यानी कि सेवन मार्क्स के अकॉर्डिंग यहाँ पे आपने उसको पढ़ना ही पड़ेगा। ठीक है, तो हमने देखिए आपको कितनी चीज़ें पुरानी याद हैं या फिर नहीं हैं, याद हैं तो अच्छी बात है, रिकॉल करना अच्छे से। अगर नहीं भी याद है ना, हम यहाँ पे आपको बताएंगे कि आपने अब इनको कैसे इस तरीके से यहाँ पे समझना है। ठीक है, हमने ये पढ़ा था IUPAC system of nomenclature, और यहाँ पे एक पर्टिकुलर किसी भी कंपाउंड का एग्जाम्पल के रूप में आप, आपके क्वेश्चन पेपर में पूछा गया है, सेम वही हमने यहाँ पे इस तरीके से लिख दिया है। अब ये क्या है IUPAC नोमेनक्लेचर। देखिए जैसे आप केमिस्ट्री की बात करेंगे ना, उसमें ना बहुत सारे केमिकल्स हैं, बहुत सारे कंपाउंड्स हैं, और उनको समझना या बोले तो किसी दूसरे को बताना या किसी बुक्स में लिखना बहुत मुश्किल है अगर हम उसका नामांकरण नहीं करें, अगर उनका हम, हम कोई भी नाम नहीं स्पेसिफिक रखें तो उनको समझना, उनको पढ़ना बहुत मुश्किल हो जाएगा। अब अपनी ही बात कर लें, हम इंसान हैं, हम पैदा हो रहे हैं, पैदा होते ही हमारे नाम रख दिए जाते हैं ताकि कोई हमको इंडिकेट करे कि भाई ये वो है, है ना, एक पर्सनल, एक यूनिक हमारी आइडेंटिटी हो, हमारा आधार कार्ड बनता है, हमारी सारी चीज़ें बनती हैं, तो वो नेम पे ही सारा कुछ होता है। तो नेम यानी कि नामांकरण, जिसको हम इंग्लिश में यहाँ पे नोमेनक्लेचर बोल दे रहे हैं, तो ये हमने केमिकल्स का समझना है कि केमिकल्स का नामांकरण कैसे करते हैं, नोमेनक्लेचर कैसे करते हैं। उसमें भी कई मेथड है, यहाँ पे स्पेशली जो आपके सिलेबस में है वो है IUPAC नोमेनक्लेचर। ठीक है, अब ये IUPAC क्या है, देखो हमने ना वर्ड को यहाँ पे ब्रेक कर दिया, IUPAC and nomenclature. Nomenclature का मतलब होता है सिस्टम ऑफ नेमिंग, यानी कि नामांकरण करने का सिस्टम नोमेनक्लेचर। एंड IUPAC ना एक आपकी संस्था है, एक ऑर्गेनाइजेशन है, जो कि केमिस्ट्री के अंदर जो भी आपके केमिकल्स होते हैं और जो भी आपके कंपाउंड्स होते हैं उनके स्टैंडर्ड सेट करती है, उनका नामांकरण करती है, तो एक संस्था है।
ठीक है, जैसे आ, इंडिया के अंदर भी होती हैं संस्था अलग अलग, आप समझ सकते हैं जो रूल वगैरह बनाती हैं। तो सेम ऐसे ही समझो कि केमिस्ट्री के फील्ड में है। यहाँ पे लिखा है, इसकी फुल फॉर्म है it stand for International Union of Pure and Applied Chemistry. ठीक है, तो ये हमारी एक ऑर्गेनाइजेशन है। तो इस ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा, इस संस्था के द्वारा जो नोमेनक्लेचर किया गया है, जो नामांकन किया गया है केमिकल्स का, उसी को हम बोलते हैं IUPAC नोमेनक्लेचर। क्लियर हुआ? अब ये है क्या, इसमें क्या चीज़ें हैं, क्या इनके रूल हैं, वो चीज़ आपने समझनी है, तभी आप इनको सॉल्व कर पाएंगे। क्योंकि आगे चल के जो आपके कंपाउंड्स आएंगे, मेडिसिन होंगी, तो उनके IUPAC name भी वहाँ पे लिखे रहते हैं, उनसे चीज़ें आपने समझनी होती है, तो बहुत ज़रूरी हो जाएगा। तो यहाँ पे देखिए लिखा है कि IUPAC nomenclature is standardised system for naming of chemical compound. कि अपन एक स्टैंडर्डाइज सिस्टम है, कहने का मतलब एक स्टैंडर्ड सिस्टम है किसी भी कंपाउंड का, किसी भी केमिकल का नाम रखने का। It was created by the International Union of Pure and Applied Chemistry. ये IUPAC name की संस्था के द्वारा क्रिएट किया गया थे nomenclature to ensure that each compound has unique and clear name which describe it structure and composition. ये क्या ज़रूरत पड़ी भाई, आपके दिमाग में पहले ही सवाल का जवाब मिल गया होगा कि हम एक किसी भी पार्टिकुलर कंपाउंड को, एक केमिकल को एक नेम दें ताकि उसकी यूनिक आइडेंटिटी रहे, हम किसी को बता सकें, समझा सकें, उसका यूज इजीली कर सकें। तो इसलिए ये जो है हमारा IUPAC के द्वारा एक संस्था जो है उन्होंने एक नोमेनक्लेचर या बोलते हैं नामांकन का तरीका बताया या कुछ नियम वगैरह बताए, तो वो हमने फॉलो करने हैं, वही हम स्टूडेंट समझ रहे हैं और आगे चल के हम उन्हीं का यूज़ करेंगे। क्लियर हुआ? अब इसका देखिए बेसिक फार्मूला क्या है। आपने ना ये टर्म, ये यहाँ पे एक फार्मूला टाइप लिखा हुआ है, ये चीज़ अगर आपने समझ ली और थोड़ा पेशेंस रखना, अगर आपको चीज़ें रिकॉल नहीं हो रही हैं पुरानी, तो आपको थोड़ा ना वेट करना होगा थोड़ा, जब तक ये IUPAC last तक नहीं पहुंचते तब तक आपको चीज़ें क्लियर नहीं होंगी। अगर आपने इलेवन ट्वेल्थ में मेहनत करी होगी, केमिस्ट्री में अच्छे खासे होंगे, तो आपको ये चीज़ें ना अच्छी लगेंगी कि यार ये तो वही चीज़ें जो हम पढ़ करके आए हैं। तो देखो यहाँ पे अगर मैं नॉर्मली बताऊँ ना, मैंने ना ये बहुत शॉर्ट में और बहुत ईजी ईजी लैंग्वेज में मैंने यहाँ पे लिखा है, ताकि जो है ना आपको ज़्यादा यहाँ पे मेहनत ना करनी पड़े और आपको काम भी हो जाए। तो देखिए यहाँ पे एक फॉर्मूला टाइप है, वो आपने ध्यान रखना है कि मैं सिंपल आपको एक एग्जाम्पल से बताता हूँ कि जैसे हम ह्यूमन बीइंग है, यानी कि हम इंडियन ही इंडियन की ही बात कर लेते हैं। तो पर्टिकुलर जैसे मेरा नाम है Shahruddin Khan, ठीक है, मैं शॉर्ट में एस शहरुद्दीन एस और केवल के फोर खान, ठीक है। ये मेरा एक तरीके से मेरा नेम तो शहरुद्दीन है, ठीक है, और ये लास्ट में मेरा सर नेम है। बहुत सौ का स्टार्टिंग में भी होता है, है ना, बहुत लंबे लंबे नाम भी होते हैं। तो आप ऐसे ही समझो कि केमिकल्स का भी सेम ऐसा ही है कि बीच में उनका मेन नेम होगा जिसको हम रूट वर्ड कहेंगे, स्टार्टिंग में उसका एक प्रीफिक्स रहेगा और लास्ट में उनका एक सरनेम रहेगा। समझ रहे हो जस्ट एग्जाम्पल से कि मैन तो यहाँ पे है रूट वर्ड, जैसे मेरा नेम हो गया शहरुद्दीन, तो वो तो मेरा नेम है जो दोस्त बुलाते हैं, अगर पूरा कहीं लिखा जाएगा तो बाकायदा मेरा लास्ट में भी लिखा जाएगा या स्टार्टिंग में कुछ होगा मिस्टर या श्री या जो भी आप लगाना चाहें जो रहता है पर्टिकुलर, तो वो यहाँ पे आएगा। क्लियर। तो ऐसे यहाँ पे जो भी आपका केमिकल है उसका रूट वर्ड बीच में रहेगा, उससे पहले प्रीफिक्स रहेंगे, उसके बाद में सफिक्स रहेंगे। प्रीफिक्स हम उसको बोलते हैं जो स्टार्टिंग में लगते हैं, सफिक्स हम उसको बोलते हैं जो बाद में लगते हैं। क्लियर। तो यहाँ पे देखो दो प्रीफिक्स लगते हैं, हर एक में नहीं लगेंगे। देखो जैसे मेरा नाम है Shahruddin Khan, अब मेरा यहाँ पे प्रीफिक्स तो है नहीं, केवल सफिक्स लगा हुआ है। अब कोई का, कोई आपका आप ही में से कोई होगा जिसका नेम स्टार्टिंग में लगता होगा भाई आ, कुमारी या इस, कुमारी ये या कुमार ये करके लास्ट में भी कुछ फिर सरनेम जोड़ रहा होगा, या फिर कोई अलग अलग नेम भी होते हैं, मतलब कि हर एक का एक अलग अलग होता है। कहने का मतलब कि उसके नेम में रूट वर्ड तो रहना ही रहना है और कोई एक सरनेम ज़रूर रहेगा, है ना, पर्टिकुलर, या किसी का वो भी नहीं रहेगा, लेकिन मोस्टली में ये मिलेगा ही मिलेगा। लेकिन जो प्रीफिक्स है, हाँ, ये डिपेंड करते हैं कि वो कंपाउंड कैसा है या बोलते उसकी स्ट्रक्चर क्या है। तो प्रीफिक्स भी दो टाइप के होते हैं, प्राइमरी प्रीफिक्स और सेकेंडरी प्रीफिक्स। वो अलग अलग वो डिपेंड करेंगे कि उसके स्ट्रक्चर में क्या ग्रुप वहाँ पे जुड़ा पड़ा है, समझ रहे हो। ऐसे यहाँ पे जो सफिक्स रहेंगे ये भी अलग अलग चीज़ को रिप्रेजेंट करते हैं कि उसमें क्या फंक्शन ग्रुप है, उसमें डबल बॉन्ड या सिंगल बॉन्ड है क्या है, वो उसको रिप्रेजेंट करेंगे। अगर हम पर्टिकुलरली बात करें कि इनका मतलब क्या है, तो रूट वर्ड जो होता है वो इंडिकेट करता है नंबर ऑफ कार्बन एटम, मतलब कितने कार्बन प्रेजेंट है उसके स्ट्रक्चर में, वो रूट वर्ड इंडिकेट करता है। ठीक है, सॉरी। तो ये हमारा रूट वर्ड का काम हो गया जो इंडिकेट करेगा। अब मैं इसके एग्जांपल भी बताऊंगा, आप थोड़ा वेट करते चलना। एंड उसके बाद देखिए यहाँ पे आप देखोगे ना प्रीफिक्स दिए हुए हैं, तो यहाँ पे एक है सेकेंडरी प्रीफिक्स, एक है आपका प्राइमरी प्रीफिक्स। सेकेंडरी प्रीफिक्स ये इंडिकेट करता है सब्सटीट्यूएंट या ब्रांचेस को। मतलब जैसे हमारा कोई कंपाउंड है, सपोज करो यह है C H three, C H two, C H two, C H three, और यहीं से हम निकाल देते हैं सी एच थ्री, तो ये हमारा हटाना पड़ेगा। तो इस तरीके से आप यहाँ पे देखोगे तो ये एक ब्रांच यहाँ पे है, या कहें तो एक सब्सटीट्यूएंट है जो कि हमारा मिथाइल यहाँ पे जुड़ा पड़ा है। ठीक है, तो ये जो है सेकेंडरी सफिक्स ये उसी को रिप्रेजेंट करता है किसी भी पर्टिकुलर सब्सटीट्यूएंट को या फिर ब्रांच को। ठीक है, दूसरा हमारा प्राइमरी सफिक्स, प्राइमरी सफिक्स ये जो है साइक्लिक कंपाउंड में यूज होता है जिसमें साइकिल प्रेजेंट होती है, जैसे कि हमारा साइक्लोब्यूटेन था, है ना, यहाँ पे साइक्लोप्रोपेन था, इस तरीके से रहता है, या फिर साइक्लोपेंटेन था। तो ये जो है हमारे साइक्लिक कंपाउंड में यूज होता है ये वाला प्रीफिक्स। नेक्स्ट है यहाँ पे देखिए रूट वर्ड, जो कि मैंने आपको बता दिया है कि ये नंबर ऑफ कार्बन एटम को रिप्रेजेंट करता है। नेक्स्ट में हमारे आते हैं सफिक्स, जो कि दो होते हैं यहाँ पे, एक है प्राइमरी सफिक्स। ये प्राइमरी जो सफिक्स है ये सिंगल बॉन्ड या डबल बॉन्ड या फिर ट्रिपल बॉन्ड को रिप्रेजेंट करते हैं। आइन, ईन या एन जो लगेगा लास्ट में वो इन पर डिपेंड करता है कि वहाँ पे कौन सा डबल बॉन्ड है, सिंगल बॉन्ड है या ट्रिपल बॉन्ड है। लास्ट में है सेकेंडरी सफिक्स, ये जो है रिप्रेजेंट करते हैं फंक्शनल ग्रुप को कि वहाँ पे क्या है, अल्कोहल है वो, या एल्डिहाइड है, कीटोन है, कार्बोक्सिलिक एसिड है, क्या है वो, इस तरीके से जो है ये सेकेंडरी सफिक्स को रिप्रेजेंट करते हैं। कहने का मतलब है मेन नेम इस तरीके से नेम यहाँ पे लिखा जाएगा, उससे पहले कुछ प्रीफिक्स जुड़ेंगे, फिर लास्ट में कुछ सफिक्स जुड़ेंगे और आपका ये I U P A C name बनकर रेडी हो जाएगा। अब हम पहले ये देख लेते हैं कि ये जो आप बात कर रहे हैं हम कि सेकेंडरी प्रीफिक्स में आपका आता है सब्सटीट्यूएंट और ब्रांचेज।
कि सब्स्टिट्यूएंट के लिए क्या प्रीफिक्स यूज़ करते हैं या तो क्या टर्म यूज़ करते हैं, वो चीज़ आपने पता होनी चाहिए। ऐसे ही जो हमारे साइक्लिक कंपाउंड है उनके लिए क्या टर्म यूज़ करेंगे प्रीफिक्स के रूप में, है ना। ऐसे ही किस नंबर ऑफ कार्बन एटम को क्या वर्ड यूज़ करेंगे तो वो आपने पता होना चाहिए। मतलब कि ये सारी बेसिक चीज़ें हम पढ़ लेंगे तो आपको आई यू पी ए सी बिल्कुल भी रटने की ज़रूरत नहीं है, बस थोड़ी सी चीज़ आपको याद रखनी पड़ेंगी, ठीक है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम बात करते हैं प्रीफिक्स फॉर सब्स्टिट्यूएंट और ब्रांचेज। ये हमारा है सब्स्टिट्यूएंट और ब्रांचेज, उसी के लिए हम प्रीफिक्स देख रहे हैं। देखिए अभी मैंने आपको एक एग्जाम्पल दिया था, ये हमारा एक मेन कार्बन की चैन थी C H three, C H two, C H, C H three. यहाँ से हमारे एक साइड में जो है एक ब्रांच के रूप में या कहीं तो सब्स्टिट्यूएंट के रूप में सी एच थ्री ग्रुप जुड़ा है। तो आप बोल सकते हैं इसका जो नेम होगा वो यहीं से आएगा, जो कि प्रीफिक्स होगा सब्स्टिट्यूएंट या ब्रांच के लिए। तो लिखा है कि these are the group और, uh, group of atom that are attach to the main carbon chain of a molecule. कि ये मॉलिक्यूल की मेन कार्बन चैन से अटैच होते हैं, जैसे कि ये आपकी मेन कार्बन चैन है, इससे ये अटैच है, ये हमारे क्या है यहाँ पे सब्स्टिट्यूएंट या बोलते तो ब्रांच। अब इनके लिए क्या प्रीफिक्स यूज़ करते हैं, जिसके अभी हमारे यहाँ पे सी एच थ्री जुड़ा हुआ है, तो सी एच थ्री के लिए हम यहाँ पे एक टर्म यूज़ करेंगे मिथाइल, और C H two C H three के लिए हम बोलेंगे इथाइल, एफ के लिए फ्लोरो, सी एल के लिए क्लोरो, बी आर के लिए ब्रोमो, आई के, आई के लिए आयोडो एंड एन एच टू के लिए अमीनो, ठीक है। इसके अलावा और भी हैं, पर ये मैंने वो लिखी हैं जो मोस्ट कॉमनली ज़्यादातर यहाँ पे यूज़ होंगी, ठीक है। ये हो गए हमारे क्या कुछ टर्म किसके लिए, सब्स्टिट्यूएंट या ब्रांचेस के लिए। अब सेकंड हम बात करेंगे कि अगर कोई साइक्लिक कंपाउंड है तो उसके लिए क्या प्रीफिक्स यूज़ करेंगे। तो देखिए जो भी कंपाउंड साइक्लिक है तो लिखा है कि prefix for cyclic compound, for cyclic compound add cyclo prefix before the root name. कि अगर कोई भी कंपाउंड साइक्लिक है तो उनके मेन नेम से पहले या कहें तो रूट नेम से पहले आपने एक प्रीफिक्स जरूर जोड़ना है उनकी इज्जत बढ़ाने के लिए, साइक्लो, समझ रहे हो। तो यहाँ पे साइक्लो वर्ड जरूर आपने स्टार्टिंग में जोड़ना होगा। नेक्स्ट है यहाँ पे हमारा थर्ड जो है आपका रूट नेम, जिसको हम पेरेंट नेम भी बोल रहे हैं। मैंने आपको बोला यही हमारा मेन नेम है। तो ये लिखा है कि root word is the main part of compounds name that indicates the number of carbon atom, कितने कार्बन एटम यहाँ पे प्रेजेंट है ये उनको इंडिकेट करता है। अब देखिए यहाँ पे आपने ना ये वाली लिस्ट जरूर पढ़ी होगी केमिस्ट्री में, इलेवेंथ में, नाइन्थ टेंथ में पढ़ते हैं यहाँ पे कि देखो पहला जो कार्बन यानी कि कार्बन अगर एक होता है वहाँ पे तो उसके लिए हम मैथ यूज़ करते हैं टर्म, अगर दो कार्बन होते हैं तो वहाँ पे हम एथ यूज़ करते हैं, तीन कार्बन के लिए प्रोप, चार के लिए ब्यूट, पाँच के लिए पेंट, सिक्स के लिए हेक्स एंड सेवन के लिए यहाँ पे हेप्ट, एट ऑक्ट एंड नाइन के लिए नॉन एंड टेन के लिए डैग। अगर इससे भी आगे आप पढ़ना चाहें तो आप पढ़ सकते हैं। वैसे तो आपके सिलेबस में देखो यहाँ पे साफ साफ लिखा ही हुआ है कि up to ten carbon open chain के लिए आपने चीज़ों को समझना है, समझ रहे हो। तो ये तो देखो लिस्ट आपने याद रखनी ही पड़ेगी और शायद आपको याद भी होगी, बस थोड़ा सा रिपीट करना है या रिकॉल करना है, समझ रहे हो। तो ये हमने अभी तीन चीज़ों को देख लिया कि इनका क्या मतलब है, किससे क्या चीज़ें जोड़ी पड़ी हैं। अब यहाँ पे हमारा प्राइमरी सफिक्स में है सिंगल बॉन्ड, डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड, यानी कि कहीं पर अगर सिंगल बॉन्ड है तो क्या चीज़ यूज़ करेंगे, डबल बॉन्ड है तो क्या चीज़ यूज़ करेंगे, तो ये चीज़ आपने लिखनी है।
तो यहाँ पे ये कुछ आपको मैं रूल बता रहा हूँ फट से रेडी करने के लिए कि आपको चीज़ें समझ आ जाएँ। तो यहाँ पे suffix for single double and triple bond, तो अगर यहाँ पे देखो सिंगल बॉन्ड है तो उसके लिए हम एन यूज़ करते हैं, और सफिक्स का मतलब होता है बाद में जुड़ने वाले, तो ये उस रूट वर्ड के बाद में जुड़ेंगे, ठीक है। डबल बॉन्ड, डबल बॉन्ड जहाँ भी है उसके लिए हम इन यूज़ करते हैं, ट्रिपल बॉन्ड जहाँ भी है उसके लिए हम आइन यानी कि बाई एन ई ये हम यूज़ करते हैं। क्लियर हो गया। अब लास्ट में हमारा एक और बचा हुआ है, वो है सेकेंडरी सफिक्स में कि कोई भी अगर फंक्शनल ग्रुप जुड़ जाए तो पर्टिकुलर फंक्शनल ग्रुप के लिए हम क्या उसकी रेस्पेक्ट बढ़ाने के लिए क्या लास्ट में उनका एक सरनेम जोड़ दें, तो वो आपने यहाँ पे बताना होगा या याद रखना होगा। तो देखो यहाँ पे कुछ सफिक्स है किसके लिए, फंक्शनल ग्रुप के लिए, कि अगर कोई भी कंपाउंड है उसके स्ट्रक्चर में अल्कोहलिक ग्रुप यानी कि ओ एच जुड़ा हो तो उसके लिए जो आप उसकी इज्जत बढ़ाने के लिए जो बाद में सरनेम जोड़ेंगे तो वो ओल जोड़ेंगे, है ना। ऐसे एल्डिहाइड है, एल्डिहाइड की अगर हम फंक्शनल ग्रुप की बात करें तो उसके उसके लिए हम यहाँ पे जोड़ेंगे ए एल यानी कि एल, एंड कीटोन के लिए यहाँ पे इस तरीके से आपको मिलेगा सी डबल पॉइंट ओ करके, ये हम ओन जोड़ेंगे। कार्बोक्सिलिक एसिड के लिए हम यहाँ पे ओइक एसिड जोड़ेंगे। एस्टर्स के लिए हम यहाँ पे ओइट जोड़ेंगे। अमाइड्स के लिए अमाइड अमाइड जोड़ेंगे। एसिड क्लोराइड के लिए ऑयल क्लोराइड जोड़ेंगे। नाइट्राइल्स के लिए नाइट्राइल सफिक्स जोड़ेंगे। थायोल के लिए थायोल इस तरीके से जोड़ेंगे और अमीन्स के लिए अमाइन जोड़ेंगे। तो ये हमारे ने कुछ सफिक्स हैं जो कि functional group, particular functional group के लिए हम लास्ट में ऐड करते हैं। अब ये हमने ना पूरा ओवरऑल ना एक तरीके से निचोड़ देख लिया है कि आई यू पी ए के नेम किस तरीके से यहाँ पे बनने वाले हैं। अब यहाँ पे ना कुछ सात आठ रूल और हैं, उसके बाद जो आपकी सिलेबस में, सॉरी जो क्वेश्चन पेपर में जो आ, वो दिए थे ना, मतलब कि क्वेश्चन जो आए थे, मैं आपके सामने ही सॉल्व करता हूँ और आपको थोड़ा ईजी लग जाएगा, मतलब अगर आप इन चीज़ों को समझ लोगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए कुछ रूल्स और हैं जो कि आप दिमाग में थोड़ा डाल लें कि यहाँ पे लिखा है कि identify the longest continuous chain of carbon atom and start numbering from the closest side of substituent और ब्रांच। कि सबसे पहले आपने ना ये गौर करना है कि कहाँ से कार्बन की चेन सबसे लंबी बैठ रही है, और उसमें भी आपने फिर ये देखना होगा अगर आप नंबरिंग कर रहे हैं कि वहाँ पे कोई सब्स्टिट्यूएंट है या कोई ब्रांच है तो वहीं से नंबरिंग स्टार्ट करेंगे। जैसे कि हमारे सामने यहाँ पे इस तरीके से ये सीधी चेन तो इस तरीके से थी, जैसे कि one two three four five six, six carbon है यहाँ पे। लेकिन अगर हम इसको और हम जैसे यहाँ पे बोल रहे हैं कि आपने लॉन्गेस्ट चेन को यहाँ पे आइडेंटिफाई करना है, आप इसको घुमा करके भी इस तरीके से काउंट कर सकते हैं कि one two three four five six seven eight, तो यहाँ पे एट कार्बन बैठ रहे हैं, यहाँ पे सिक्स ही बैठ रहे हैं, तो हम इसको यहाँ पे एक मैन या बोले तो पेरेंट चेन यहाँ पे इसको हम कंसीडर करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे जो इधर आपका सी एच थ्री जोड़ा पड़ा है, फिर यहाँ पे एक सी एच थ्री यहाँ पे छूट रहा है, तो ये हमारे क्या बोले जाएंगे, सब्स्टिट्यूएंट या कहें तो ब्रांच इनको आप बोल सकते हैं। क्लियर। अब यहाँ पे हमने क्या बोला कि identify the longest continuous chain, ठीक है, हमने इस लॉन्गेस्ट कंटिन्यूअस चेन को आइडेंटिफाई कर लिया। Then start numbering from the closest side of substituent या ब्रांच, यानी कि जिस तरफ से ब्रांच पास पड़ रही हो या सब्स्टिट्यूएंट पास पड़ रहा हो, अब वहाँ से स्टार्टिंग करिए नंबरिंग की। तो नंबरिंग की स्टार्टिंग आपको देखोगे इधर से तो कर ही नहीं सकते, ये तो बहुत दूर पड़ेगा। आपने इधर से करना है स्टार्ट। यहाँ से आपने नंबरिंग करनी है one two three four five six seven eight, ठीक है। एट को हम यहाँ पे क्या बोलते हैं, ऑक्ट बोलते हैं। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ इस तरीके से, यहाँ पे आठ कार्बन होते हैं, इसको हम ऑक्ट बोलते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे जो है हमारे ना दो C H three C H three तरीके से ये आपके क्या है सब्स्टिट्यूएंट जुड़े पड़े हैं, एक चौथे कार्बन पे है, एक दूसरे कार्बन पे है। तो हम बोल रहे हैं कि नंबरिंग कहाँ से करनी है, इसके करीब वाले से। तो यहाँ पे सबसे पहले हम बोलेंगे इसको दो यानी कि टू, टू यानी कि कार्बन नंबर टू पे हमारा मिथाइल ग्रुप है, तो टू कॉमा यहाँ पे एक और मिथाइल ग्रुप है तो two comma four di methyl यानी कि दो हो गए तो इसको हम डाई मिथाइल बोल देंगे। एंड यहाँ पे टोटल आठ कार्बन है तो हम इसको ऑक्टेन बोल देंगे। ऑक्टेन के लिए हमने देखो सफिक्स जोड़ा है लास्ट में एन। हमने बोला अभी आपको यहाँ पे सिंपल कि जहाँ भी सिंगल बॉन्ड आए तो वहाँ पे एन लास्ट में सफिक्स जोड़ना है। अब देखो यहाँ पे इसके ना तीन नेम, इसके जो पार्ट है नेम के अगर हम ब्रेक करें तो टू कॉमा फोर डाई मिथाइल, ये डाई मिथाइल है और ऑक्ट एन है। तो यहाँ पे अगर आप बात करेंगे रूट नेम में तो रूट वर्ड जो है इसका ऑक्ट है और लास्ट में जो सफिक्स जोड़ा है वो एन जोड़ा है। स्टार्टिंग में जो प्रीफिक्स जोड़ा है वो क्या क्या जोड़ा है पे डाई मिथाइल, जो कि इंडिकेट कर रहा है कि यहाँ पे दो मिथाइल ग्रुप प्रेजेंट है। कहने का मतलब है कि ये एक तरीके से कॉन्सेप्ट है, आपने इन्हीं चीज़ों को जोड़ना है जो कि उनके स्ट्रक्चर से आपने जोड़ने होंगे, समझ रहे हो। तो ये आपको एक रूल समझ आ गया। अब इसके बाद देखिए सेकंड अगर हम बात करें, यहाँ पे थोड़ा हमसे मिस हो गया था, आगे चल के हमने लिखा है, हाँ यहाँ पे देखोगे ना सेकंड हमारा रूल लिखा हुआ है कि if the parent chain has two or more substituent at equivalent position then the order will be alphabetically. अब क्या हो कि कई सारे यहाँ पे आपके सब्स्टिट्यूएंट जुड़े हों, हम इधर से भी नंबरिंग करें तो ये दूसरे नंबर पर आ रहा है, इधर से भी नंबरिंग करें तो ये दूसरे नंबर पर आ रहा है। अब हम यहाँ पे किसको प्रायोरिटी ज़्यादा देंगे, देखिए यहाँ पे हम अल्फ़ाबेटिकली चलेंगे कि उनके नेम जो है किससे स्टार्ट हो रहे हैं। जैसे कि यहाँ पे सी एल है तो उसके लिए हम क्लोरो वर्ड यूज़ करते हैं, बी आर है तो उसके लिए हम ब्रोमो यूज़ करते हैं, सी एस थ्री है तो उसके लिए हम मिथाइल यूज़ करते हैं। तो जिसकी क्लोरो, क्लोरो बोले तो सी से स्टार्ट हो रहा है, ब्रोमो बी से स्टार्ट हो रहा है, मिथाइल एम से स्टार्ट हो रहा है। तो अल्फ़ाबेटिकली ए बी सी डी आप पढ़ोगे तो पहले किसका नेम आएगा, पहले ब्रोमो का आएगा, फिर क्लोरो का आएगा, फिर मिथाइल का आएगा। तो हम यहाँ पे जो नंबरिंग करेंगे पहले हम ब्रोमो को देख के करेंगे भाई ब्रोमो किधर से पास पड़ रहा है, इधर से भी कर सकते हैं, वन टू थ्री इधर से पड़ रहा है, हमने इधर से भी कर दिया क्योंकि यहाँ पे आपका दूसरे नंबर वाला सी एल पास में पड़ रहा है। तो इस तरीके से हम यहाँ पे क्या है प्रायोरिटी देंगे। बी को हम पहले प्रायोरिटी दे रहे हैं, फिर सी एल को दे रहे हैं, फिर एम यानी कि मिथाइल को दे रहे हैं। तो one two three four five हमने इस तरीके से नंबरिंग कर दी अल्फ़ाबेटिकली, इनको हमने प्रायोरिटी दे दी। अब यहाँ पे थर्ड पोजीशन पे हमारा ब्रोमो है, थ्री ब्रोमो, सेकंड कार्बन पे हमारा क्लोरो है, टू क्लोरो, और फोर्थ पे हमारा मिथाइल है, फोर मिथाइल, और पांच कार्बन का है तो पेंट, और सिंगल बॉन्ड है तो एन जोड़ देंगे यानी कि पेंटेन। क्लियर हुआ? तो इस तरीके से आपके रूल हो गए।
नेक्स्ट है यहाँ पे कि if the substituent also also carries a branch chain the carbon in that chain are numbered separately. कि क्या हो कि जैसे एक आपकी चैन है, जैसे अगर मैं इसको हटाऊं इस तरीके से, थोड़ा मेरे चोट लग रही है यहाँ पे, इस तरीके से मैं हटाऊं तो ये दस कार्बन की चैन है लंबी। अब इससे एक बड़ी सी चैन यहाँ पे आप देखोगे ना, चार पांच कार्बन की चैन यहाँ पे अलग से जुड़ी पड़ी है। तो अगर ज़्यादा बड़ी चैन हो तो या बोलते तो कॉम्प्लेक्स सब्स्टिट्यूएंट हो तो उसकी आप नंबरिंग अलग से करोगे और उसकी अलग से करोगे। तो देखो मेन चैन अगर आप यहाँ से देखोगे तो दस कार्बन की बन रही है, अगर आप यहाँ पे पाँच छः सात आठ, अगर आप यहाँ तक भी जाओगे तो आठ ही बन रहे हैं, तो पेरेंट चैन तो आपकी यही होने वाली है। अब इसकी नंबरिंग आप अलग से करोगे, जैसे कि वन टू थ्री या वन टू थ्री इधर कर लो या उधर कर लो, बात एक ही है। अब इसका नेम कैसे लिखना है कि देखो यहाँ पे जो है पांचवें कार्बन पे जो आपकी पेरेंट चैन है उसमें पांचवें कार्बन पे यहाँ पे आप वन टू यानी कि वन कॉमा टू दो मिथाइल ग्रुप है, डाई मिथाइल वन टू थ्री ये आपका प्रोप, और यहाँ पे एक तरीके से ब्रांच है या तो सब्स्टिट्यूएंट है, तो यहाँ पे आइल वर्ड जुड़ेगा, प्रोप आइल, यानी कि तीन कार्बन वाला यहाँ पे एक आपका क्या है एल्काइल ग्रुप जुड़ा हुआ है, ठीक है। अब दस कार्बन है तो इसको हम बोलेंगे डेक, और सिंगल बॉन्ड जुड़े पड़े हैं सारे के सारे, तो यानी कि एन सफिक्स जोड़ देंगे, तो five one comma two di methyl propyl decane. Clear? अगर आपको नहीं समझ आ रहा थोड़ा आप इसको रोक करके वीडियो को दोबारा भी देख सकते हैं। ये इस तरीके से आपका थर्ड रूल हो गया। चौथा देखिए, अभी तक तो हम सिंगल सिंगल बॉन्ड का देख रहे थे, तो हम डबल और ट्रिपल बॉन्ड का यहाँ पे देखते हैं कि if double and triple bond present in parent chain so numbering start from the closest number to them. कि अगर डबल बॉन्ड आ जाए या ट्रिपल बॉन्ड आ जाए तो फिर आपने जो है इन क्लोरो ब्रोमो मिथाइल विथाइल इनको कोई रेस्पेक्ट नहीं देनी है, आपने फिर जो है ज़्यादा जो इज्जत करनी है, ये जो नंबरिंग स्टार्ट करनी है वो यहाँ पे डबल बॉन्ड की तरफ से करनी पड़ेगी, है ना। तो जैसे कि यहाँ पे आपको एग्जाम्पल में दिख रहा है, ये यहाँ पे सी एच थ्री जुड़ा पड़ा है, ये अगर आप काउंटिंग करते तो ये दूसरे नंबर पर आ रहा है इधर से, और लेकिन इधर आपका ये डबल बॉन्ड है, तो आप जो प्रायोरिटी दोगे ना, आप डबल बॉन्ड को ज़्यादा दोगे, ये इसको आप ज़्यादा प्रायोरिटी नहीं दोगे। तो नंबरिंग आप इधर से करोगे वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है। अब फोर्थ पोजीशन पे मिथाइल ग्रुप है, इस तरीके से मिथाइल, और ये पांच कार्बन का है तो इसको हम पेंट, और ये दूसरे कार्बन पे ही स्पेशली यहाँ पे डबल बॉन्ड है तो इसको हम बोलेंगे पेंट टू इन, ठीक है। इन हम अब इसलिए जोड़ रहे हैं क्योंकि यहाँ पे देखो डबल बॉन्ड आ चुका है, अगर सिंग एक भी एक भी डबल बॉन्ड यहाँ पे आ जाए तो हमने आपको यहाँ पे बोला था, ये इस तरीके से यहाँ पे थोड़ा आगे करके लिखा है, जिसकी डब, जब भी डबल बॉन्ड आ जाएगा हम यहाँ पे इन सफिक्स का यूज़ करेंगे, अगर वहीं ट्रिपल बॉन्ड आ जाएगा तो हम इसको यहाँ पे आइन सफिक्स का यूज़ करेंगे। क्लियर हुआ, ये आपको समझ आया। इसके बाद देखिए नेक्स्ट है यहाँ पे कि अगर जो है यहाँ पे लिखा है कि if both double and triple bond are present at equivalent position so we will We will give priority to the double bond. कि अगर ये ऐसा हो जाए कि एक तरफ सिंग-, एक तरफ डबल बॉन्ड है, एक तरफ आपका यहाँ पे, सॉरी, एक तरफ ट्रिपल बॉन्ड है, एक तरफ आपका यहाँ पे डबल बॉन्ड है, है ना। आप यहाँ से काउंट करोगे वन, ये पहले पड़ रहा है, वन इधर से करोगे ये पहले पड़ रहा है। अब डबल और ट्रिपल में से किसको प्रायोरिटी दोगे, तो यहाँ पे ध्यान रखना कि हमेशा जो प्रायोरिटी होती है वो डबल बॉन्ड की ज़्यादा रहती है, ठीक है। ट्रिपल बॉन्ड आप दिमाग लगाओगे तो सोचोगे यार ट्रिपल बॉन्ड है उससे तगड़ा होगा या उसको ज़्यादा रेस्पेक्ट देते, तो नहीं, यहाँ पे डबल बॉन्ड को आप ज़्यादा प्रायोरिटी दोगे, ये ध्यान रखना है। तो नंबरिंग जो है यहाँ से स्टार्ट नहीं बल्कि इधर से स्टार्ट होगी। तो वन टू थ्री फोर फाइव, तो यहाँ पे इस तरीके से आपने लिखना है। तो यहाँ पे देखो ये हमारा पाँच कार्बन का है, तो पेंट और वन पे ही आपका डबल बॉन्ड है, पेंट वन इन, और फोर पे यहाँ पे क्या है आपका, अ, ट्रिपल बॉन्ड, तो यहाँ पे आइन सफिक्स जोड़ देंगे, pent one ene four yne, clear. तो यहाँ पे हम अगर दोनों आ जाएंगे डबल और ट्रिपल, तो हम डबल बॉन्ड को यहाँ पे ज़्यादा प्रायोरिटी देंगे, ठीक है। नेक्स्ट है कि if cyclic group present in parent chain so use cyclo prefix, कि अगर आपके किसी भी पेरेंट चेन के साथ में कोई साइक्लिक यहाँ पे स-, अ, कोई भी जुड़ा हो कंपाउंड या तो ब्रांच वगैरह, तो उसको देखते हुए यहाँ पे आप साइक्लो प्रीफिक्स का यूज़ करेंगे, साइक्लो वर्ड एक स्टार्टिंग में जोड़ेंगे। जैसे कि यहाँ पे स्टार्टिंग आप इसी को देखते हुए करेंगे, इधर से ही आप नंबरिंग करेंगे जहाँ से ये ब्रांच जुड़ी पड़ी है, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स। तो यहाँ पे दूसरा जो कार्बन है उस पर जुड़ा पड़ा है यहाँ पे साइक्लोपेंटाइल, पांच कार्बन वाला है, तो टू साइक्लोपेंटाइल, और ये छः है पूरे के पूरे, तो हेक्सेन क्योंकि सिंगल बॉन्ड है। क्लियर हुआ, इतना आपको समझ आया। लास्ट में आपका एक और यहाँ पे रूल है कि if any functional group attach to the parent chain then always give first priority to the functional group and add their, uh, suffix. देखो अगर फंक्शनल ग्रुप मिल जाए फिर आपने ना तो सी एल पे फोकस करना है, ना ही डबल बॉन्ड पे फोकस करना है, ना ही ट्रिपल बॉन्ड पे फोकस करना है, फिर आपने सबसे बढ़ के इज्जत देनी किसको, फंक्शनल ग्रुप को, कि भाई फंक्शनल ग्रुप जिधर से पास पड़ेगा ना हम वहाँ से जो है स्टार्टिंग करेंगे नंबरिंग की। तो यहाँ पे देखोगे आपके पास सी एल भी दिख रहा है, लेकिन यहाँ पे आपने नंबरिंग कहाँ से स्टार्ट करनी है, जहाँ से आपका सी ओ ओ एच ये जो ग्रुप स्टार्ट है, देखिए वन टू थ्री फोर, इधर से अगर आप करोगे वन टू थ्री फोर ऐसे पड़ता, लेकिन हम स्टार्टिंग इधर से ही कर रहे हैं, जो हमारा एसिडिक ग्रुप या बोलते तो कार्बोक्सिलिक ग्रुप यहाँ पे जुड़ा पड़ा है। तो इसके अगर हम नेम की बात करें तो थर्ड कार्बन जो है उस पर क्लोरो ग्रुप है, ठीक है, दूसरे पे यहाँ पे मिथाइल ग्रुप है इधर, एंड ये आपका चार कार्बन वाला है, तो यानी कि इसको हम बोलेंगे ब्यूटेन, है ना। और ये ओइक एसिड किस लिए जुड़ जाएगा, यहाँ पे सफिक्स जुड़ेगा किसके लिए, जो हमारा फंक्शनल ग्रुप है। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ इस तरीके से कि जहाँ भी हमारा ये एसिडिक ग्रुप यानी कि जो आपका कार्बोक्सिलिक एसिड आ जाता है सी ओ है, तो उसके लिए हम ओइक एसिड यहाँ पे यूज़ करते हैं। तो इसका नेम हो गया यहाँ पे two chloro two methyl butanoic acid, ठीक है। अब देखिए लास्ट में आपको ना मैं एक चीज़ और ध्यान में दिला देता हूँ ताकि आपको कन्फ्यूज़न दूर हो जाए कि देखो अगर यहाँ पे किसी भी पेरेंट चेन के साथ फंक्शनल ग्रुप अटैच है या कोई आपका सब्सटीट्यूएंट अटैच है या डबल या ट्रिपल बॉन्ड है, है ना, ये कोई और भी चीज़ है साइक्लो ग्रुप वगैरह, तो आप सबसे पहले नंबरिंग की प्रायोरिटी कैसे दोगे।
सबसे पहले आपने इज्जत अच्छे से देनी है किसको, फंक्शनल ग्रुप को। फंक्शनल ग्रुप के आगे कुछ भी नहीं है, ठीक है, फंक्शनल ग्रुप आपका मेन है। उसके बाद डबल बॉन्ड आता है, फिर ट्रिपल बॉन्ड को देनी है आपने प्रायोरिटी, फिर साइक्लो ग्रुप को देनी है, और लास्ट में जो है सब्स्टिट्यूएंट, जो आपके साइक्लो है, फ्लोरो ग्रुप है, मिथाइल इथाइल वगैरह है, तो उनको सबसे लास्ट में। ये आपका एक ऑर्डर हो गया नंबरिंग करने का, ठीक है। अब ये तो आपने सारे रूल पढ़ लिए, अब ये थोड़े अगर आपको याद नहीं हुए तो कुछ चीज़ें आपने याद रखनी पड़ेंगी। अब मैं आपको ना कुछ यहाँ पे एग्जाम्पल सॉल्व करके बता देता हूँ। जैसे कि आ, मेरे सामने यहाँ पे क्वेश्चन पेपर है दो हज़ार बाईस तेईस का, और यहाँ पे एक I U P S C name पूछा है। यहाँ पे कंपाउंड है C H three O C H two C H two C H two C H two C H O. तो यहाँ पे देखिए मैं इसको ना सिंपल तरीके से लिख लेता हूँ। ये है आपका सी एच थ्री ओ इस तरीके से, चार बार C H two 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 और सी एच ओ। आपको ये दिख रहा है सी एच ओ, ये आपका एल्डिहाइड ग्रुप है। कहने का मतलब ये फंक्शनल ग्रुप है। मैंने अभी आपको जैसे कि बोला कि जब भी फंक्शनल ग्रुप आपको मिल जाए, मतलब नंबरिंग तो आपने उधर उधर से ही करनी होगी। तो हम यहाँ पे पहले फट से नंबरिंग कर देते हैं। ये जो कार्बन है ये भी यहाँ पे इंक्लूड होगा अगर आपका कार्बन है किसी भी फंक्शनल ग्रुप में। वन टू थ्री फोर फाइव। अब देखिए यहाँ पे ऑक्सीजन आ गया। अब आपने इस वाले को नहीं गिनोगे जो कार्बन है, आपने जो है ये एज ए यहाँ पे सब्स्टिट्यूएंट मानना होगा, ये आपका एक सब्स्टिट्यूएंट है जो कि पांचवें कार्बन से जुड़ा है। ये मिथाइल आप जानते ही हैं, ये ओ वर्ड ओ और जोड़ा पड़ा है, यानी कि अगर हम मिथाइल प्लस ऑक्सी को अगर हम मिला दें, अगर हम मिथाइल प्लस ऑक्सी कर दो वर्ड को मिलाएं तो ये हमारे मिला करके बोल जाते हैं मिथॉक्सी, ठीक है। तो इसके लिए हमने मिथॉक्सी एक प्रीफिक्स यूज़ करेंगे, ठीक है। अगर हम नंबरिंग करें one two three four five बैठ रहे हैं, तो पहला पांचवें कार्बन से क्या है आपका, पांचवें कार्बन से मिथॉक्सी ग्रुप है, आपने इस तरीके से लिखना है फाइव मिथॉक्सी। पांच कार्बन है यानी कि पेंटेन तो हो ही गया क्योंकि यहाँ पे सिंगल बॉन्ड है सभी में, और स्पेशली यहाँ पे जो फर्स्ट कार्बन है वहाँ पे आपका फंक्शनल ग्रुप है, तो इसके लिए हम क्या बनेंगे पेंटेन, और इसके लिए एक ए एल, एल नाम का सफिक्स जुड़ता है, तो पेंटेनल ये आपका बन जाएगा पेंटेनल, ठीक है। तो इसका जो नेम हो गया फाइव मिथॉक्सी पेंटेनल, इस तरीके से हो गया। तो ये आपने इस तरीके से ना शॉर्ट में पूछे जाएंगे, तो आपको यहाँ पे समझ आया होगा कि कैसे हमने क्या चीज़ें करी है ना। इसके अलावा यहाँ पे एक और यहाँ पे दिया हुआ था, जैसे कि ये हम साइक्लिक वाला ये सॉल्व करते हैं। यहाँ पे जहाँ पे इस तरीके से छूटता है यानी कि C H three C H three है, ये आपको पता होगा। तो इसको मैं और सिंपल फॉर्म में जैसे कि आपको समझ आए अच्छे से यहाँ पे इस तरीके से लिख लेता हूँ। जैसे कि यहाँ पे है सी एच थ्री, यहाँ पे है आपका सी एच टू, ठीक है, और इधर है आपका यहाँ पे सी एच टू, यहाँ पे आपका सी एच टू, यहाँ पे आपका ओ एच है, यहाँ पे आपका सी एच थ्री है, और इसके बाद यहाँ पे भी आपका सी एच टू, यहाँ पे आपका सी, यहाँ पे डबल बॉन्ड ओ और यहाँ पे आपका ओ एच। तो देखिए ये ना बेसिकली स्ट्रक्चर जो इस तरीके से दिखी हुई है, जहाँ पे शो नहीं कर रखी हैं आपकी चीज़ें, वो यहाँ पे ये इस तरीके से है, ठीक है। एक बार देख लेना, अगर कोई बैलेंस वगैरह थोड़ा बहुत कम हो, मैंने लिख दिया है। तो आपको यहाँ पे दिख रहा है ये सी ओ ओ एच, ये आपका कार्बोक्सिलिक एसिड वाला ग्रुप है, जिसको हम कार्बोक्सिलिक ग्रुप बोलते हैं। तो इसके लिए हम ओइक सफिक्स यूज़ करते हैं, ओइक एसिड, ठीक है। जो आपको मैंने वहाँ पे एक दी थी टेबल, आप उसमें देखोगे तो आपको मिल जाएगा। नंबरिंग तो हम यहीं से करने वाले हैं, ये तो आपको क्लियर हो गया। तो नंबरिंग करते हैं वन टू थ्री फोर और यहाँ पे आपका ये फाइव, ये हमारी मैक्सिमम यहाँ पे चैन बनती है, ठीक है। यानी कि पाँच कार्बन यहाँ पे हम मान के चलेंगे। अब पांचवें कार्बन से हमारा मिथाइल जुड़ा है, चौथे कार्बन से भी मिथाइल जुड़ा है, और यहाँ पे थर्ड कार्बन से ओ एच यानी कि हाइड्रोक्सिल ग्रुप जुड़ा है, बस यही है। तो अब हम यहाँ पे किसको प्रेफरेंस ज़्यादा देंगे, एम फोर होता है मिथाइल और हाइड्रोक्सी, एच फोर होता है हाइड्रोक्सी, तो एच नंबर, एच नेम वाले को ज़्यादा प्रेफरेंस देंगे। तो हम स्टार्टिंग ऐसे करेंगे थ्री हाइड्रोक्सी कॉमा, यहाँ पे आप देखोगे पांचवें कार्बन पे और fourth carbon, four comma five, four comma five, दो मिथाइल ग्रुप यानी कि डाई मिथाइल, ठीक है। यहाँ पे आप देखोगे सारे का सारा क्या है, सिंगल बॉन्ड है और पांच कार्बन की पेंट, पेंटेन, पेंटेन बनता ही है, पर यहाँ पे हम ओइक एसिड सफिक्स जोड़ देंगे इस फंक्शनल ग्रुप की वजह से, तो ये हमारा बन जाएगा पेंटेनोइक एसिड, ठीक है। तो इसका नेम क्या हुआ, three hydro, three position, third position पे हाइड्रोक्सी ग्रुप है, दो आपके मिथाइल ग्रुप हैं जो कि फोर्थ एंड फिफ्थ कार्बन पर है, और ये आपका पेंटेन पांच कार्बन वाली एक, एक पूरी पेरेंट चैन है आपकी, और इसमें एक ओइक एसिड वाला यानी कि कार्बोक्सिलिक एसिड सफिक्स यहाँ पे जुड़ा पड़ा, यानी कि एक फंक्शनल ग्रुप है। क्लियर हुआ? तो इस तरीके से आपने लिखना है। अब मैं आपको दो यहाँ पे दे दे रहा हूँ एग्जाम्पल के तौर पे, आपने ना सॉल्व करके आपको ना कमेंट में बताना होगा। देखो आप इसको नोट कर लीजिए, C S three, C S two, C S two, C S two, C O O H, बहुत सिंपल है, इसका आपने आई यू पी नेम बताना है, ठीक है। एक मैं आपको दूसरा और दे देता हूँ जो है आपके सामने यहाँ पे, इसको भी आप नोट कर लीजिए या फिर स्क्रीनशॉट ले लीजिए। C S three, C H, और ये आपको ये कोष्टक में दे रखा है, मतलब कि इसी से सी एच थ्री जुड़ा पड़ा है, ये ध्यान रखना है ना। यहाँ पे सी ओ यानी कि कीटोन ग्रुप है, फिर C H two, C H three है। कीटोन ग्रुप पे मतलब नंबरिंग तो आप इधर से ही करोगे जिधर से ये पास पड़ेगा, समझ रहे हो। अब ये जो है इस तरीके से आपने सॉल्व करके मेरे को बताने, कमेंट में जरूर बताना। तो ये इस तरीके से आपका आई यू पी जो सारा जो सिस्टम था, सारे जो एग्जाम्पल थे हमने यहाँ पे सॉल्व करे हैं। I hope चीज़ आपको क्लियर हो गई होंगी।
ठीक है, अब इसके बाद देखिए जो हमारी ये यूनिट है यानी कि फर्स्ट यूनिट, इसमें जो लास्ट क्वेश्चन जो बचा है, क्योंकि देखो ज़्यादा बड़ी ये यूनिट है नहीं, अगर मैं आपको सिलेबस पे यहाँ पे गौर कराऊँ तो आप नोट करोगे यहाँ पे कि आपको जो पूछा है सारे को सिलेबस में वो यही है कि क्या आपके ऑर्गेनिक कंपाउंड है, उनका क्लासिफिकेशन क्या है, जो कि हम देख ही चुके हैं। ऑर्गेनिक कंपाउंड क्या है, क्लासिफिकेशन क्या है, नोमेनक्लेचर इनके आई यू पी ए सी हमने अच्छे से समझ लिया है। बच्चे यहाँ पे जो क्वेश्चन बनता है वो है structural isomerism in organic compound. ये आइसोमेरिज्म क्या है, फिर हम बात करेंगे कि स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म क्या है और उनके हम एग्जाम्पल और टाइप वगैरह सारे कुछ डिस्कस करेंगे। तो देखो यहाँ पे क्वेश्चन है आपका define isomerism and explain various types of structural isomerism with example, जो कि लॉन्ग में आपका क्वेश्चन बनेगा। तो देखिए हमने वर्ड को ब्रेक करते हैं, पहले हमने आइसोमर को समझते हैं और आइसोमर बनने की घटना को ही ना हम आइसोमेरिज्म कहते हैं। ठीक है, अब देखो यहाँ पे है आइसो प्लस मर, आइसो जहाँ पे जुड़ जाता है उसका मतलब होता है सेम या बोले तो सिमिलर या कहें तो इक्वल, एंड मर का मतलब है पार्ट, मतलब कि वो कंपाउंड जिनकी जो पार्ट है वो तो बराबर है पर उनकी प्रॉपर्टीज़ या उनकी जो स्ट्रक्चर है वो अलग-अलग है, तो वो हमारे कहे जाते हैं क्या, आइसोमर। एंड इसी फिनोमिना को, इसी घटना को हम क्या बोल देते हैं, आइसोमेरिज्म। क्लियर हुआ? अभी मैं आपको एग्जांपल दूंगा ना, उससे आपको और चीज़ें क्लियर होंगी। जैसे कि आपने सिंपल पहले डिफाइन करना है कि isomers are those chemical compound which have same chemical formula, कि मतलब उनका केमिकल फार्मूला तो सेम है, मतलब उनमें कार्बन के नंबर, हाइड्रोजन के नंबर तो सेम है, but they are differ in properties and arrangement of atom in molecule, पर वो अलग है प्रॉपर्टीज़ में भी और उनका जो अरेंजमेंट एटम्स का वो अलग है मॉलिक्यूल के अंदर, वो हमारे आइसोमर कहे जाते हैं और इसी फिनोमिना को हम आइसोमेरिज्म कहते हैं। एग्जाम्पल आपके सामने है, देखो ये आपका ब्यूटेन है, चार कार्बन है, तो इसको हम एन ब्यूटेन भी बोल देते हैं, जो कि स्ट्रेट चैन को इंडिकेट करता है, एन ब्यूटेन। तो यहाँ पे one two three four, four carbon की ब्यूट और सिंगल बॉन्ड है इनकी ब्यूटेन। ठीक है, अब ऐसे ही अगर इसके हम, अ, केमिकल फॉर्मूले की बात करें तो वन टू थ्री फोर, चार कार्बन है, ठीक है, सी फोर, एच, एच कितने हैं, तीन, तीन छः, छः दो आठ और दो दस, तो हाइड्रोजन यहाँ पे दस, यानी कि सी फोर एच टेन इसका केमिकल फॉर्मूला है। दूसरी तरफ आप देखोगे यहाँ पे जो है आपका आइसोब्यूटेन है, अभी मैं आपको बताऊंगा वन टू थ्री, यहाँ पे पेरेंट चेन ये है। अगर हम इसका दूसरा नेम निकालें आई यू पी ए सी से, आप निकाल सकते हैं कि ये जो है आपका सेकंड कार्बन पे मिथाइल ग्रुप यानी कि टू मिथाइल प्रोपेन है ये आपका, है ना। अगर हम इसके केमिकल फॉर्मूले की बात करें तो देखिए यहाँ पे एक कार्बन, दूसरा, तीसरा, चौथा, यानी कि चार कार्बन है। हाइड्रोजन यहाँ पे कितने, तीन और तीन छः, छः और एक सात और सात तीन दस, दस ही यहाँ पे हाइड्रोजन है, है ना। अब आप यहाँ पे नोट करोगे कि देखो इसका भी chemical formula C H four H ten है, यहाँ पर भी इसका भी फॉर्मूला यानी कि इसका केमिकल फॉर्मूला भी सेम है, पर इसकी स्ट्रक्चर आपको यहाँ पे अलग दिख रही है।
समझ रहे हो? तो ऐसे दो कंपाउंड जिनका केमिकल फॉर्मूला तो सेम होता है लेकिन इनकी स्ट्रक्चर अलग है और इनकी प्रॉपर्टीज़ भी अलग होंगी, तो वो क्या कहे जाते हैं, हमारे आइसोमर कहे जाते हैं। समझ आया कि नहीं? जैसे कि यहाँ पर हमारा ब्यूटेन है, ये हमारा, तो ये उसका आइसोमर है, तो इसी वजह से इसको हम बोल रहे हैं आइसोब्यूटेन, यानी कि ब्यूटेन का आइसोमर। ठीक है, इसका वैसे नेम क्या निकला अभी जैसे हमने निकाला टू मिथाइल प्रोपेन। क्लियर हुआ? तो ये हो गया हमारे आइसोमर यानी कि आइसोमर के एग्जाम्पल। अभी जो आइसोमर जो होते हैं ना, ये दो टाइप के होते हैं, और अभी फिलहाल आप सेकंड सेम में तो उसमें से आप केवल एक ही टाइप यहाँ पे समझोगे। जो दूसरा जो टाइप है यहाँ पे स्टीरियो आइसोमर, इसको आप फोर्थ सेमेस्टर में जाकर के पढ़ोगे। आप सिलेबस भी चेक कर सकते हैं अगर आपके पास हो तो पहली यूनिट में ही आपको स्टीरियो आइसोमर मिलेगा, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री की ही रहेगी। एंड यहाँ पे फिलहाल आप ये जो क्वेश्चन पेपर में आपके सिलेबस में है वो है स्ट्रक्चरल आइसोमर क्या होते हैं, उनके टाइप वगैरह यहाँ पे आपने डिस्कस करनी होगी। यहाँ पे चार पांच टाइप है स्ट्रक्चर में, जैसे आपने chain isomer, positional isomer, functional isomer, ring chain isomer, metamerism और टोटोमेरिज्म। स्टीरियो आइसोमर में दो टाइप के होते हैं, ऑप्टिकल आइसोमर और जियोमेट्रिकल आइसोमर। इनको हमने शॉर्ट में अभी देख लेंगे, ठीक है, सॉरी। तो इस तरीके से, तो देखिए पहले हम बात करते हैं स्ट्रक्चरल आइसोमर, यानी कि वो आइसोमर जिनका केमिकल फॉर्मूला तो सेम होता है पर उनकी स्ट्रक्चर अलग अलग होती है, तो वो हमारे आइसोमर कहे जाते हैं स्ट्रक्चरल आइसोमर। जैसे यहाँ पे है those isomer which have same chemical formula but differ in the structural formula, so उन्हीं को हम बोलते हैं स्ट्रक्चरल आइसोमर। अब ये जो इनके ना टाइप सारे के सारे हैं, ये आपने डिस्कस करने हैं, मैंने ना एग्जाम्पल के साथ सारे बताए हुए हैं। चैन आइसोमर क्या है, पोजिशनल आइसोमर क्या है, फंक्शनल आइसोमर क्या है, रिंग चैन आइसोमर क्या है, तो ये आपने यहाँ पे डिस्कस करने हैं। पहले यहाँ पे चैन आइसोमर, तो लिखा है कि those isomer which have same chemical formula but different chain, मतलब इनका केमिकल फार्मूला तो सेम रहेगा पर इनकी जो स्ट्रक्चर है उसमें जो चैन है ना वो अलग रहेगी। जस्ट वही वाला एग्जांपल अभी ब्यूटेन और आइसोब्यूटेन वाला है। तो देखो इसमें एक पेरेंट चैन है, चार कार्बन वाली एकदम स्ट्रेट है, पर इसमें जो है तीन कार्बन वाली पेरेंट चैन है, एक यहाँ पे सब्स्टिट्यूएंट के रूप में ब्रांच के रूप में मिथाइल ग्रुप जुड़ा है, है ना। तो ये चैन आइसोमर की इनकी चैन जो है वो अलग अलग है, बाकी तो केमिकल फार्मूला सेम ही है, सी फोर एच टेन। तो ये हमारा हो गया चैन आइसोमर, ठीक है। अब सेकंड हमारे पोजीशन आइसोमर, यहाँ पे ये क्या क्या होते हैं, देखिए लिखा है कि दो isomer which have same chemical formula but different position of functional group of substituent. मतलब इनका केमिकल फार्मूला तो सेम होगा लेकिन उनकी जो स्ट्रक्चर है ना उसमें या तो फंक्शनल ग्रुप या जो सब्स्टिट्यूएंट है उनकी पोजीशन अलग होगी। जैसे यहाँ पे देखोगे ये वन टू थ्री तीन कार्बन की चैन है तो इसको हम प्रोपेन बोलेंगे, और पहले ही कार्बन से क्या जोड़ा है क्लोरो, यानी कि वन क्लोरो प्रोपेन, ठीक है। दूसरे में आप देखोगे यहाँ पे भी तीन कार्बन की चैन है, यानी कि प्रोपेन तो ये है, पर यहाँ पे जो क्लोरो जो वर्ड है ये आप जोड़ोगे वो दूसरे कार्बन पर जुड़ा है, टू क्लोरो प्रोपेन। अगर हम इसका केमिकल फॉर्मूला निकालें, तीन कार्बन इसमें है तो सी थ्री, इसमें जो सात हाइड्रोजन है तो एच सेवन और एक सी एल है। सेम ऐसे ही देखोगे सी थ्री और एच सेवन, दो और दो चार और तीन सात और आपका एक सी एल, मतलब कि इनका chemical formula C three H H seven C L है। पर यहाँ पे जो एक कोई सब्सटीट्यूएंट या कोई फंक्शनल ग्रुप देखेंगे, यहाँ पे सब्सटीट्यूएंट है हमारा, इसकी पोजीशन देखो यहाँ पे फर्स्ट कार्बन पे है, यहाँ पे सेकंड कार्बन पे है, बस इसी वजह से इनकी स्ट्रक्चर अलग हो गई और ये हमारे क्या कहे जाएंगे, पोजीशन में चेंजिंग की वजह से पोजीशन आइसोमर। समझ रहे हो, ये इसका एग्जाम्पल है, आपको समझ आ जाना चाहिए। अब इसके बाद देखिए नेक्स्ट हमारा फंक्शनल आइसोमर, कि मतलब ऐसे आइसोमर जिनकी स्ट्रक्चर तो सॉरी केमिकल फार्मूला तो सेम होता है पर उनमें डिफरेंट डिफरेंट फंक्शनल ग्रुप होते हैं। जैसे कि लिखा है कि दो isomer which have same chemical formula but different functional group. Example जैसे कि यहाँ पे इथेनॉल है, इथेनॉल जो कि हमारा अल्कोहल है, यानी कि अल्कोहलिक ग्रुप ओ एच इसमें जोड़ा है, वन टू यानी कि दो कार्बन वाला है तो एथ और ओल सफिक्स जोड़ देंगे लास्ट में, इथेनॉल बन जाएगा हमारा, समझ रहे हो। तो इथेनॉल में अगर हम नंबर ऑफ कार्बन और नंबर ऑफ हाइड्रोजन की बात करें तो दो कार्बन है तो सी टू, तीन और दो पाँच और एक छः, यानी कि छः हाइड्रोजन हो गए और एक, एक oxygen group, C two H six O. दूसरी तरफ देखो यहाँ पे है डाई मिथाइल ईथर, ये जो बीच में जो ओ जुड़ता है और साइड में आपका यहाँ पे आर आर हम इंडिकेट करते थे, तो यहाँ पे हमारे मिथाइल ग्रुप दो जुड़ चुके हैं। तो ये बेसिकली क्या आपका ईथर है जिसमें दो मिथाइल ग्रुप जुड़े पड़े हैं, डाई मिथाइल और ये आपका ईथर। अब यहाँ पे देखोगे नंबर ऑफ कार्बन एटम और हाइड्रोजन एटम और ऑक्सीजन देखोगे, यहाँ पे दो कार्बन है, ठीक है, सी टू, यहाँ पे एच तीन और तीन छः है, ठीक है, ऑक्सीजन एक ऑक्सीजन का ग्रुप यहाँ पे आप मिले, आपको मिलेगा। तो यानी कि केमिकल फार्मूला तो इसका भी वही बैठ रहा है, इसका भी वही बैठ रहा है, पर इसमें अल्कोहलिक ग्रुप है, ओ एच ये अल्कोहल है, ये हमारा ईथर है, समझ रहे हो। तो किस चीज़ में डिफरेंस है, यहाँ पे फंक्शनल ग्रुप में डिफरेंस है, यानी कि वो आइसोमर जिनका केमिकल फार्मूला सेम होता है लेकिन उनके अगर हम स्ट्रक्चर में देखेंगे तो फंक्शनल ग्रुप अलग अलग हैं, तो वो हमारे फंक्शनल आइसोमर कहे जाते हैं। समझ आ गए? इस तरीके से आपने एग्जाम्पल के सहित लिख देने हैं। एंड इसके बाद देखिए नेक्स्ट हमारे यहाँ पे टाइप देखिए वह है रिंग चैन आइसोमर। यहाँ पे सिंपल लिखा है कि दो isomer in which one isomer has open chain and other has ring, मतलब दो कंपाउंड रहेंगे, एक तो ओपन चैन में रहेगा जो हमने डिस्कस करे थे स्टार्टिंग में क्लासिफिकेशन में भी, दूसरा आपका एक साइक्लिक फॉर्म में रहेगा, जैसे कि ओपन चैन में है ये आपका साइक्लिक फॉर्म में है। ओपन चैन में देखोगे ये आपका प्रोपीन है, प्रोपीन कहें तो यहाँ पे तीन कार्बन एटम है और इन सफिक्स जुड़ रहा है, मतलब कि डबल बॉन्ड यहाँ पे प्रेजेंट है। तो इसमें हम नंबर ऑफ कार्बन एटम की बात करें तो देखोगे तीन रहेंगे तो सी थ्री, हाइड्रोजन की बात करें दो और एक तीन, तीन और तीन छः, छः hydrogen, C three H six, इसका ये केमिकल फार्मूला हो गया। दूसरी तरफ आपका है साइक्लोप्रोपेन, ये साइक्लिक फॉर्म में है या तो रिंग में है, तो इसलिए हम प्रीफिक्स यूज कर रहे हैं साइक्लो। बाकी इसमें देखिए तीन कार्बन है और सिंगल सिंगल बॉन्ड है, तो इसको हम प्रोपेन बोल रहे हैं। तो अगर हम बात करें इसके कार्बन की तो तीन कार्बन है, ठीक है जी, तीन कार्बन है, दो और दो और दो, यानी कि तीन, अगर हम इस दो और दो दो छः अगर हम बात करें तो छः यहाँ पर हाइड्रोजन होगी।
तो केमिकल फॉर्मूला तो सेम है, पर एक जो है रिंग फॉर्म में है, एक यहाँ पे ओपन चैन फॉर्म में है। तो ऐसे जो आइसोमर है वो आपके रिंग चैन आइसोमर कहे जाएंगे। समझ आ गया। अब इसके बाद देखिए नेक्स्ट आपका मेटामेरिज्म। तो यहाँ पे लिखा है कि those isomer which have same chemical formula but different alkyl group. Chemical formula तो सेम रहेगा पर उसी में ना एल्काइल ग्रुप अलग रहेंगे। एल्काइल ग्रुप का मतलब होता है जैसे कि मिथाइल हो गया यानी कि सी एच थ्री, इथाइल हो गया, प्रोपाइल हो गया, तो ये हमारे क्या कहे जाते हैं एल्काइल ग्रुप। एग्जाम्पल में देखो यहाँ पे आपका डाई इथाइल ईथर, ये हमारा ईथर का ग्रुप है, ठीक है, C H three C H two यानी कि दो कार्बन वाला है तो इथाइल एक ही हो गया, एक इथाइल ये हो गया, तो दो इथाइल जुड़े पड़े हैं ईथर से यानी कि डाई इथाइल ईथर। समझ आ गया। दूसरी तरफ आप देखोगे यहाँ पे एक ये ईथर ही ग्रुप है लेकिन एक तरफ मिथाइल जुड़ा है, एक तरफ तीन कार्बन वाला यहाँ पे जुड़ा पड़ा है, ये हमारा कहा जाएगा प्रोपाइल। तो मिथाइल प्रोपाइल ईथर। अगर हम इसके केमिकल फॉर्मूले की बात करें तो देखो कि वन टू थ्री फोर, चार कार्बन है, हाइड्रोजन के नंबर तीन और तीन, अ, छः, छः और चार दस, ऑक्सीजन एक है, C four H ten O. ऐसे ही सेम यहाँ पर मिलेगा, चार कार्बन हो गए, ठीक है, हाइड्रोजन की बात करें तीन और तीन छः और दो और दो चार यानी कि दस हाइड्रोजन होगी और एक ऑक्सीजन ग्रुप हो गया। तो कहने का मतलब केमिकल फार्मूला तो सेम है। अगर हम इसके स्ट्रक्चर को गौर से देखेंगे तो यहाँ पे जो आपका ईथर ग्रुप है वो एकदम बीच में प्रेजेंट है, यहाँ पे जो है साइड में थोड़ा प्रेजेंट है, यानी कि ये अलग एल्काइल ग्रुप है, ये हमारे अलग अलग एल्काइल ग्रुप है। तो ऐसे को हम बोलते हैं मेटामेरिज्म या मेटामर, इन आइसोमर को हम मेटामर भी बोलते हैं। समझ आ गया। नेक्स्ट आपका लास्ट में वो है टोटोमेरिज्म, और जो आइसोमर ये होते हैं उनको हम टोटोमर बोलते हैं। तो यहाँ पे लिखा है कि tautomer are those isomer which can quickly interconvert by the movement of an hydrogen a hydrogen atom and a change in the position of double bond. मतलब ये ऐसे आइसोमर हैं जो ना एक दूसरे में ना इंटरचेंज होते रहते हैं और ये इक्विलिब्रियम में एग्जिस्ट करते हैं दोनों एक साथ। जैसे कि मैं आपको एग्जांपल से बताता हूँ, ये आपका कंपाउंड है एक, जो कि आप देखोगे यहाँ पे सी एच थ्री है, सी एच थ्री, ठीक है, इधर सी डबल बॉन्ड ओ है यानी कि कीटोन ग्रुप है, और यहाँ पे भी C H three, C H three, C double bond O, C H three, ये इसका कीटो फॉर्म है, कीटोन, कीटो, कीटो ग्रुप यहाँ पे प्रेजेंट है। अब ये ना यहाँ पे इंटरचेंज होते रहते हैं। इंटरचेंज कैसे, जैसे कि यहाँ पे ये जो हाइड्रोजन है ये इस ऑक्सीजन के पास चला जाता है, जैसे कि यहाँ पे हो गया C O H, C O H इस तरीके से, और फिर ये जो बैलेंस पूरा करने के चक्कर में ये जो डबल बॉन्ड है इन दोनों कार्बन के बीच में आ जाता है। तो यहाँ पे ये कीटोन फॉर्म था, यानी कि कीटोन यहाँ पे ग्रुप था, फंक्शनल ग्रुप। अब ये जो ग्रुप यहाँ पे हो गया वो यहाँ पे इनोल ग्रुप हो गया है। ये देखोगे यहाँ पे सी डबल बॉन्ड सी, यानी कि कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड हो और यहाँ पे हाइड्रोक्साइड ग्रुप अटैच हो ओ एच इस तरीके से करके, तो हमारा इनोल फॉर्म होती है। तो इस तरीके से भी इंटरचेंज होते रहते हैं। तो ऐसे जो आइसोमर है, अगर हम इसके नंबर ऑफ कार्बन की बात करें तो बिल्कुल भी चेंज नहीं हुआ है ना, बस इसमें ये जगह ही तो चेंज हुई है, कार्बन भी उतने ही है, हाइड्रोजन भी उतने ही है। तो ऐसे आइसोमर यहाँ पे होते हैं टोटोमर, है ना, और इसी फिनोमेना को हम टोटोमेरिज्म भी कहते हैं। अब यहाँ पे हमने ये लिख रखा है कि जो मोस्टली जो ये फॉर्म में प्रेजेंट रहता है वो कीटोन फॉर्म में रहता है और इसी फॉर्म में जो सबसे ज़्यादा स्टेबल है। ये जो फॉर्म है इसकी इनोल फॉर्म इसकी बहुत ही कम स्टेबल रहती है। इसको हम ऑल्सो कीटो इनोल टोटोमेरिज्म के नेम से भी जानते हैं। तो ये अभी हमने देखे हैं कि स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म जो है वो क्या होता है और आइसोमर ये क्या होते हैं, कितने टाइप के होते हैं, सभी का हमने एग्जाम्पल सही देखा जो कि क्वेश्चन में पूछा है। दूसरा भी एक हमारा टाइप था आइसोमर का, वो आप फोर्थ सेम में डिटेल में देखोगे उनके बारे में, वो है आपके स्टीरियो आइसोमर। स्टीरियो आइसोमर यानी कि ऐसे आपके कंपाउंड, ऐसे आपके केमिकल जिनका जो केमिकल फॉर्मूला है या कहें तो मोलिकुलर फॉर्मूला है वो तो सेम रहेगा, पर उनकी स्टीरियो केमिस्ट्री अलग रहेगी, मतलब उनका जो अरेंजमेंट है ना एटम का स्पेस में वो अलग अलग रहेगा। स्पेस कहने का मतलब क्या है अभी मैं आपको बताऊंगा। लिखना है कि those compound which have same molecular formula but differ only in arrangement of their atom in space are called stereo isomer. और इसी फिनोमेना को हम बोलते हैं स्टीरियो आइसोमेरिज्म। एग्जाम्पल देखोगे यहाँ पे कि यहाँ पे बिल्कुल स्ट्रक्चर भी खास कोई चेंज नहीं है, बस स्पेस में जो एटम्स उनका अरेंजमेंट अलग है। सी डबल बॉन्ड सी, यहाँ पे सी ओ एच, सी ओ एच ये दोनों एक ही तरफ है, यहाँ पे हाइड्रोजन दोनों ये एटम आपके एक ही तरफ है। इधर देखोगे सी डबल बॉन्ड सी, यहाँ पे सी ओ एच इधर है एक, दूसरे इसके अपोजिट डायरेक्शन में इधर है, इधर आपका एक हाइड्रोजन, इधर जस्ट इसके अपोजिट, मतलब number of carbon atom, number of hydrogen atom, number of oxygen atom यहाँ पे सब इक्वल रहेंगे, C four H four O four दोनों में। पर जस्ट डिफरेंस क्या है, ये जो इनका अरेंजमेंट है ना स्पेस में, स्पेस बोले तो इस कार्बन के चारों ओर का जगह है, तो इनमें जो स्पेस है इन्हीं एटम्स का या ग्रुप्स का वो अलग अलग है, इनकी इनकी स्टीरियो केमिस्ट्री अलग है। तो ऐसे आइसोमर को हम यहाँ पे स्टीरियो आइसोमर बोलते हैं। एग्जाम्पल हमारा मैलिक एसिड है, और जब ये दोनों के दोनों सेम सेम साइड होते हैं, जिसके सी ओ एच एक तरफ है, सी ओ ओ एच एक तरफ है, और ये अपोजिट अगर साइड होते हैं हाइड्रोजन और ये वाले, तो इनको हम ट्रांस कहते हैं, इसको हम सिस कहते हैं। सिस कह, कह, कहने का मतलब है एक तरफ, यानी कि समान। ट्रांस बोले तो उसके आर पार है ना, तो ये आर पार आपको दिख रहे हैं, ये इधर है, ये किधर है, ये इधर है, ये किधर है। तो ये हमारा फ्यूमेरिक एसिड है, ये आपका मैलिक एसिड है। तो ये आपके स्टीरियो आइसोमर के एग्जाम्पल हो गए, आई होप समझ आ गया होगा। तो इस तरीके से देखिए अभी जो हमने फिलहाल कवर कर ली है वो यूनिट फर्स्ट है, दिखने में ये छोटी सी लग रही है, पर यहाँ पे बहुत सारे कॉन्सेप्ट हैं जो कि आपके स्टार्ट हो रहे हैं, जो कि आपके आगे आगे काम आएंगे, तो हमने अच्छे से इसको देख लिया है। एंड इसका देखिए हम बात करते हैं यूनिट सेकंड के बारे में, और यहाँ पर जो आपकी यूनिट सेकंड है उसका अगर हम चैप्टर की बात करें, यहाँ पे है एल्केन्स, एल्कीन्स और कंजुगेटेड डाइइन्स, इनके बारे में आपने पढ़ना है। तो देखिए पहला जो हमारे क्वेश्चन अगर हम यूनिट सेकंड की बात करें तो यहाँ पे यही बनता है कि define the term alkanes, alkenes and conjugated dienes. In terms का मतलब क्या है, एग्जाम्पल क्या है, वो आपने थोड़ा समझ में आने चाहिए, तभी आपको चीज़ें यहाँ पे आगे समझ आएंगी। तो देखिए यहाँ पे अगर हम इस वर्ड को ब्रेक करें एल्केन को, वैसे तो अभी आपने I U P A C name समझा है तो आपको चीज़ें समझ आ ही गई होंगी कि एल्क प्लस एन, एन तो अभी हमने देखा था कि जब भी सिंगल बॉन्ड रहता है इस वजह से सफिक्स यूज़ करते थे हम एन।
ठीक है, एल्क का मतलब होता है एल्काइल ग्रुप, मतलब कि हाइड्रोकार्बन की चेन, जस्ट हाइड्रोजन और कार्बन जुड़े होंगे तो उसी को हम बोलेंगे एल्काइल ग्रुप या हाइड्रोकार्बन की चेन। मतलब वो हाइड्रोकार्बन की चेन जिसमें सिंगल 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 बॉन्ड रहते हैं वो हमारे एल्केन है। आपने रटना नहीं है, जस्ट यहाँ पे वर्ड को ब्रेक करके आप समझ सकते हैं। तो लिखना है कि alkane is a type of hydrocarbon which have single bond between carbon atom. Example जैसे कि अभी आपने देखे थे मीथेन है, यहाँ पे आपका एक ही कार्बन है और चारों तरफ से हाइड्रोजन जुड़ा हुआ है, जो कि, अ, कार्बन की चार वैलेंसी रहती हैं, तो यहाँ पे चार हाइड्रोजन यहाँ पे अटैच होते हैं। कई बार स्टूडेंट को ये वैलेंसी वाला समझ नहीं आता। देखो कार्बन का तो आप जरूर से ध्यान ही रख लो, जिससे कि जो आपका एटॉमिक नंबर है कार्बन का क्या होता है, आपने आ, क्या बोलते हैं हिंदी में, अणु, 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 अणु क्रमांक इस तरीके से बोलते हैं। तो उसको अगर हम बात करें तो कार्बन का सिक्स होता है। तो अगर हम इसका कॉन्फ़िगरेशन निकालें टू कॉमा फोर इस तरीके से होता है, मतलब जो आउटर मोस्ट जो इसकी ऑर्बिटल उसमें चार यहाँ पे आपके इलेक्ट्रॉन हैं। तो अगर हम बात करें चार, यानी कि सी दोनों चारों तरफ से ये जो है चार बॉन्ड बनाता है, जब तक कि चारों बॉन्ड नहीं बने रहेंगे मतलब कि यहाँ पे बैलेंस ही पूरी नहीं है। तो वही चीज़ यहाँ पे है कि चार यहाँ पे अलग अलग हाइड्रोजन यहाँ पे जुड़ी पड़ी हैं। ऐसे ही यहाँ पे इथेन है जिसमें दो कार्बन है और आपके यहाँ पे छः हाइड्रोजन है, सभी में सिंगल बॉन्ड है, मतलब कि ये एल्केन है। क्लियर हुआ। अब बात करते हैं सेकंड यहाँ पे है एल्कीन। एल्कीन अगर हम वर्ड को जोड़ें, ब्रेक करें सॉरी, तो एल्क का मतलब तो वही है, मतलब कि हाइड्रोकार्बन की चेन, एंड ईन जो सफिक्स है उनके लिए लगाते हैं हम जिसमें डबल बॉन्ड प्रेजेंट होता है, समझ रहे हो, यानी कि वो हाइड्रोकार्बन की चेन जिसमें डबल बॉन्ड प्रेजेंट हो ना उसको हम एल्कीन कहेंगे। तो लिखा है कि alkene is a type of hydrocarbon which have single bond between carbon atom. Sorry बड़ी मिस्टेक हो गई यहाँ पे लिखने में, ये लिखा है कि which have double bond, double bonds between carbon atom, समझ रहे हो। तो ये बाई मिस्टेक हो गया है, आप ध्यान रख लेना, मैंने आपको बता दिया है कि वो सारे हाइड्रोकार्बन जिसमें डबल बॉन्ड जो है प्रेजेंट रहता है वो आपके एल्किन कहे जाएंगे। जैसे यहाँ पे इथीन है, इथीन जो अभी आपने I U P S C name में भी देखा था कि यहाँ पे देखो डबल बॉन्ड है तभी हम ईन सफिक्स जोड़ रहे हैं, यहाँ पे आपका प्रोपीन है, समझ आया, ये आपकी एल्किन हो गई। अब इसके बाद देखिए हम बात करते हैं नेक्स्ट, वो है कंजुगेटेड डाइइन्स। कंजुगेटेड, कंजुगेटेड का मतलब होता है कंजुगेशन। देखो कि यहाँ पे लिखा है कंजुगेटेड प्लस डाइइन। कंजुगेटेड का मतलब यहाँ पे conjugation mean altering, alternating single and double bond. जब इस तरीके से डबल बॉन्ड और सिंगल बॉन्ड जुड़े हो, double bond single bond double bond single bond, तो इसको हम बोलते हैं यहाँ पे अल्टरिंग, यानी कि एक दूसरे के अल्टरनेशन पे जुड़े पड़े हैं, डबल है कभी सिंगल है कभी डबल है कभी सिंगल है, और इसी को हम यहाँ पे कंजुगेशन बोल देते हैं। तो वर्ड आया है कंजुगेटेड कंजुगेशन से। डाई इन, डाई का मतलब दो, इन का मतलब होता है वही, यानी कि डबल बॉन्ड, मतलब ये दो डबल बॉन्ड को इंडिकेट कर रहा है। तो ये क्या हुए आपके कंजुगेटेड डाइइन्स। यहाँ पे लिखना है कि conjugated dienes are a type of hydrocarbon, ये भी हाइड्रोकार्बन का एक टाइप है जिसमें क्या है कि which contain two double bond which are separated by a single bond, मतलब इसमें जो है दो इन होते हैं, दो डबल बॉन्ड रहते हैं, जो कि एक सिंगल बॉन्ड से सेपरेट किए जाते हैं। कहने का मतलब यहाँ पे कंजुगेशन रहता है। जैसे आप यहाँ पे देखोगे, यहाँ पे है C H two double bond C H single bond C H double bond C H C H three. आप यहाँ पे नोट करोगे यहाँ पे एक ईन है या कहें तो डबल बॉन्ड है, यहाँ पे एक ईन है, यानी कि इसको हम डाई इन बोलेंगे, जो कि एक सिंगल बॉन्ड से सेपरेट किया गया है। कहने का मतलब है double bond single bond double bond single bond, इस तरीके से यहाँ पे क्या है, कंजुगेशन है। तो ये हमारा कहा जाएगा कंजुगेटेड डाई इन। इसका जो नेम है, नंबर ऑफ कार्बन यहाँ पे पाँच है, one two three four five, यानी कि पेंटा। और इस तरीके से हम काउंट करेंगे, सॉरी मैंने इधर से करा, यहाँ से काउंट करेंगे क्योंकि यहाँ पे डबल बॉन्ड पास पड़ रहा है, तो इधर से तो पहले कार्बन पर है पेंटा वन और तीसरे कार्बन पर यानी कि थ्री डाई इन। समझ आया? ये हो गया आपका कंजुगेटेड डाई इन। एंड इसका देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन कि explain the S P three hybridization of alkane and halogenation of alkane in short. तो देखिए यहाँ पे आपका सिलेबस में स्टार्टिंग में है S P three hybridization in alkane, यानी कि जिनके अंदर सिंगल बॉन्ड होते हैं उनमें एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन क्या होता है, हेलोजनेशन क्या होता है, शॉर्ट में आपने बताना है, ज़्यादा डिटेल में नहीं बताना है क्योंकि शॉर्ट में ही पूछे जाते हैं। तो देखिए ये ना आपने इलेवंथ या फिर ट्वेल्थ कंफर्म नहीं पता है कौन सी ईयर में है, पर आपने ज़रूर पढ़ा होगा हाइब्रिडाइजेशन, जिसमें S P hybridization, S P two hybridization, S P three hybridization, थोड़ा सा याद करो तो बस वही चीज़ें आपने यहाँ पर रिकॉल ही कर रहे हैं। तो सबसे पहले तो हम यही समझेंगे कि आखिर ये हाइब्रिडाइजेशन क्या है, फिर उसमें एक टाइप पूछा जा रहा है यहाँ पे S P three hybridization in alkane वो क्या है। ठीक है, वर्ड को हम ब्रेक करें हाइब्रिड प्लस आइजेशन। हाइब्रिड आपने फसलें सुनी होंगी, फसलें या फिर फल या और भी बहुत सारी चीज़ें हाइब्रिड बनती हैं, मतलब दो अलग अलग जनजाति हैं, है ना, अलग अलग एक किस्म, दो अलग अलग किस्में हैं, उनको मिला करके एक न्यू वैरायटी तैयार करना, तो वो हाइब्रिड कहा जाता है, है ना। तो हाइब्रिड कहने का मतलब है कॉम्बिनेशन और मिक्सिंग, मतलब यहाँ पे हम स्पेशली जो बात कर रहे हैं वो ऑर्बिटल्स की बात कर रहे हैं कि यहाँ पे दो अलग अलग शेप के या दो अलग अलग एनर्जी के जो ऑर्बिटल्स हैं उनको मिक्स करके एक साथ कंबाइन करके सेम एनर्जी के हाइब्रिड ऑर्बिटल बनाते हैं, है ना। और आइजेशन का मतलब है प्रोसेस, यानी कि उन्हीं हाइब्रिड ऑर्बिटल्स के बनाने की जो प्रोसेस है उसी को कहेंगे हम हाइब्रिडाइजेशन। क्लियर हुआ कि नहीं? तो ये जस्ट नेम से आप यहाँ पे समझ सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने वही लिख रखा है कि hybridization is the process of formation of hybrid orbitals in which two or more orbitals of different energies और different shape mix together and form a new orbital of same shape and same energy. मतलब हाइब्रिडाइजेशन एक ऐसी प्रोसेस है जिसके अंदर दो अलग-अलग, दो या फिर दो से ज़्यादा अलग-अलग एनर्जी के या अलग-अलग शेप के जो ऑर्बिटल्स हैं उनको मिक्स किया जाता है और मिक्स करके जो है वो एक न्यू ऑर्बिटल बनाते हैं जो कि सारे के सारे जो भी ऑर्बिटल बनेंगे वो एक, एक दूसरे के समान बनते हैं और सेम एनर्जी रहती है, सेम शेप रहता है। तो उसी प्रोसेस को हम बोलते हैं हाइब्रिडाइजेशन। जैसे कि मैं आपको एग्जांपल से बता देता हूँ, जैसे कि सपोज करो एक हमारा ये है एस ऑर्बिटल जो कि राउंड में रहता है और एक आपका ये इस तरीके से होता है पी ऑर्बिटल।
तो ये दो अलग अलग शेप के हैं, अलग अलग एनर्जी के ऑर्बिटल जब हम इनको मिला करके कोई एक ही इस तरीके से ये ऑर्बिटल बनाएंगे तो ये जो है हाइब्रिड रहेगा। थोड़ा ये गोलाकार है, थोड़ा ये इस तरीके से भी है, तो इसको हम बोलेंगे हाइब्रिडाइजेशन, समझ रहे हो। अब यहाँ पे जो स्पेशली पूछा वो एस पी थ्री पूछा, जो कि शॉर्ट में ही बताना है आपने। तो यहाँ पे जिसकी नेम आ रहा है एस, एक एस ऑर्बिटल और जब तीन पी ऑर्बिटल, ये जब चारों जने मिलकर के एक एक एनर्जी के जो जो कि अभी फ़िलहाल तो अलग अलग एनर्जी के हैं, जब चारों ही जो आपके अलग अलग शेप के जो ऑर्बिटल्स हैं वो मिलकर के चार हाइब्रिड ऑर्बिटल बनाते हैं सेम एनर्जी के सेम शेप के, तो उन्हीं के बनने को हम बोलते हैं एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन। ठीक है, ये एल्केन्स के अंदर होता है जिनमें केवल सिंगल बॉन्ड होते हैं। तो S P three hybridization means when one S orbital mix with three three P orbital and form equivalent S P three hybrid orbital, so उसी को हम बोलते हैं एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन। इसके इसके एग्जाम्पल की बात करें, इसके इथेन है, मीथेन है। ये आपका मीथेन यहाँ पे दिख रहा है C H H H R H N के सी एच फोर। तो अगर हम बात करें ना तो यहाँ पे इनका एक पर्टिकुलर शेप बनता है, ये टेट्राहेड्रल शेप है, कुछ इस तरीके से ये आपका दिखता है, ये कुछ इस तरीके से आपका दिखता है टेट्राहेड्रल शेप, है ना। ये अलग अलग हाइब्रिडाइजेशन में अलग अलग बनता है, किसी में ट्रायंगल बनना बनता है, किसी में आपका नॉर्मल बनता है, किसी में आपका इस तरीके से टेट्राहेड्रल बनता है, तो अलग अलग शेप बनते हैं। अब आपने ध्यान रखना है कि एस पी थ्री में टेट्राहेड्रल बनता है और इसमें जो बॉन्ड एंगल जो रहता है वो one zero nine point five degree का रहता है, समझ रहे हो। अब यहाँ पे कैसे लिखना है, these S P three hybrid orbital are arrange in a tetrahedral shape with bond angle of approximately one zero nine point five degree. समझ आया कि नहीं? एग्जाम्पल में लिखना है इथेन एंड मीथेन, बस ये आपने इस तरीके से बता देना, इतना इनफ हो जाएगा। अब दूसरा यहाँ पे जो क्वेश्चन में जुड़ा पड़ा है ना वो है हेलोजेनेशन क्या होता है एल्केन्स में। हेलोजेनेशन, हेलो अगर हम वर्ड को इसको ब्रेक करें, हेलो प्लस जेनेशन, हेलो का मतलब है जो आपके हेलोजेंस हैं, जिसके आपके क्लोरो क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन जो सारे पड़े पड़े होंगे आपने, वो हमारे हेलोजन कहे जाते हैं। तो हेलो इंडिकेट कर रहा है हेलोजन को। एंड जेनेशन यानी कि प्रोड्यूस करना या कहें तो ऐड करना, मतलब एल्केन्स के अंदर हेलोजन को ऐड कर देना, तो वही एडिशन की जो प्रोसेस है उसी को हम बोलेंगे हेलोजेनेशन, समझ रहे हो। जैसे कि नॉर्मली अभी हम देखते आ रहे हैं, सपोज करो एग्जांपल से हम मीथेन का ही एग्जांपल ले रहे हैं, जिसकी मीथेन से चारों तरफ हमारे हाइड्रोजन जुड़े पड़े हैं। अगर हम एक हाइड्रोजन को हटाएं और इसकी जगह हम कोई एक हेलोजन लगा दें, लाइक हम यहाँ पे सी एल लगा दें, ठीक है, तो ये सी एल जो है हाइड्रोजन को हटा करके लगा है, यानी कि जब हेलोजन ऐड हो गया ना, तो ऐड होने की जो प्रोसेस है, हेलोजन के ऐड होने की जो प्रोसेस है वही हमारी हेलोजनेशन कही जाती है। ये एक टाइप की आपकी एडिशन रिएक्शन है। एडिशन मतलब यहाँ पे जुड़ रही है कोई चीज़ यहाँ पे, तो यहाँ पे इस तरीके से आपने लिखना है। तो halogenation is the chemical reaction in which halogen atom like fluoro, chloro, bromine, iodine, ये जो आपके सारे जो एटम्स हैं ये ऐड होते हैं पर्टिकुलर किसी मॉलिक्यूल में बाय रिप्लेसिंग हाइड्रोजन एटम।
क्लियर हुआ? एग्जाम्पल जैसे यहाँ पे मिथेन है, वही मिथेन में चारों तरफ आपके हाइड्रोजन एटम है, सी एल टू यहाँ पे आपकी क्लोरीन है, जो कि सनलाइट की प्रेजेंस में यहाँ पे एच न्यू दिखा रखा है। ये बेसिकली न्यू है जो कि फोटोन की एनर्जी को इंडिकेट करता है, ठीक है। सनलाइट की प्रेजेंट में, प्रेजेंस में ये जो है इस हाइड्रोजन को रिप्लेस करके सी एल यहाँ पे जुड़ जाती है, जिसको हम बोलेंगे मिथाइल क्लोराइड, और यहाँ पे आपका हाइड्रोजन क्लोराइड अलग निकल जाता है। कहने का मतलब है जो आपका एल्केन था उसमें एडिशन हो गया किसका, हेलोजन का, और यही एडिशन होना हेलोजनेशन कहा जाता है। समझ आ गया? तो ये शॉर्ट में आपने इस तरीके से बताना था। एंड इसका देखिए नेक्स्ट में जो क्वेश्चन है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, और ये है आपका देखिए explain E one and E two reaction, give order of reactivity of alkyl halide, है ना, क्या ऑर्डर रहेगा रिएक्टिविटी का वो बताना है। Differentiate between them, E one और ई टू में मतलब डिफरेंस बताना है, और उनको कौन कौन से फैक्टर अफेक्ट करते हैं वो आपने बताना है। पूरा ना टेन मार्क्स में क्वेश्चन आपका बनता है। यूनिट सेकंड में बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये, यहाँ पे आप देखोगे E one and E two reaction, उनकी काइनेटिक्स यानी कि रेट बताना है और ऑर्डर ऑफ रिएक्टिविटी बताना है। और आगे आपको यहाँ पे मिलेगा E one versus E two, उनमें क्या अंतर है, वर्सेस यानी कि उसमें अपने अंतर बताना है, डिफ्रेंशिएट करना है, और फैक्टर कौन कौन से अफेक्ट करते हैं E one and E two reaction को, ये आपने बताना है। क्लियर। अब देखिए हमने यहाँ पे क्वेश्चन लिख रखा है E one and E two. Basically E जो इंडिकेट कर रहा है ना वो एलिमिनेशन को इंडिकेट कर रहा है, ठीक है। एलिमिनेशन रिएक्शन एक टाइप की रिएक्शन होती है जो कि अभी मैं आपको बताऊंगा उसके बाद में। तो पहले हम समझें कि आखिर एलिमिनेशन रिएक्शन क्या है, है ना, जो कि दो टाइप की होगी पार्टिकुलरली ई वन और ई टू, जिनको हम अभी डिस्कस करने वाले हैं, तो और उनको डिफ्रेंशिएट भी हम करेंगे। तो एलिमिनेशन अगर हम वर्ड को ब्रेक करें, एलिम एलिमिन, अगर हम, हम यहाँ से देखें एलिमिनेशन, एशन का मतलब होता है प्रोसेस, एंड एलिमिन यानी कि रिमूवल, किसी को बाहर निकालना, किसी को बाहर धकेलना, एलिमिनेट करना, वो एलिमिनेशन कहा जाता है। अब बेसिकली हम यहाँ पे अभी क्या पढ़ रहे हैं, एल्केन्स के बारे में पढ़ रहे हैं। एल्केन्स सिंपली हम अभी आपका मीथेन का ही एग्जाम्पल लेते हैं, इथेन का एग्जाम्पल ले लेते हैं, ठीक है। जिसकी ये हमारा इस तरीके से है C H three single bond C H three, ये आपका इथेन है, ठीक है, ये आपका एल्केन है। अगर हम इसमें से कोई दो एटम, सपोज एक हाइड्रोजन यहाँ से निकालें, एक हाइड्रोजन हम यहाँ से निकालें, ठीक है। अब ये हमारा यहाँ पे C H two C H two इस तरीके से मैं दिखा देता हूँ। तो एक हाइड्रोजन हम यहाँ से निकालें, एक यहाँ से निकालें, लेकिन इनको अगर हम एलिमिनेट कर दें तो एलिमिनेट करने के बाद इनके बीच में जो है डबल बॉन्ड आ जाएगा। कहने का मतलब है इस तरीके से, है ना। तो ये जो हमारी रिएक्शन है, आप देखोगे यहाँ पे नोट करना कि पहले एल्केन था, एल्केन से एल्कीन में कन्वर्ट हो गया, सिंगल बॉन्ड से डबल बॉन्ड में, या कहें तो सैचुरेटेड से अनसैचुरेटेड में कन्वर्ट हो गया, और इसी को हम बोलते हैं एलिमिनेशन रिएक्शन। मतलब कि किन्हीं दो आइटम्स को निकाल देना और एल्केन को एल्कीन में ही कन्वर्ट कर देना, वो कहा जाता है एलिमिनेशन रिएक्शन। समझ आया कि नहीं? बस दो आइटम्स को अपने बाहर निकालना है। तो आप कैसे डिफाइन करोगे?
Elimination reaction is the chemical process in which two atoms और group are removed from a molecule. किसी एक मॉलिक्यूल, स्पेशली यहाँ पे हम बात करेंगे एल्केन की या एल्काइल हैलाइड की। एल्काइल हैलाइड भी मैं अभी आपको बताऊँगा कि वो क्या होते हैं। तो उनमें से किसी दो एटम या किसी दो ग्रुप को बाहर निकाल देना, है ना, और डबल बॉन्ड का फॉर्मेशन हो जाना या कहें तो एल्कीन का बन जाना, वही एलिमिनेशन रिएक्शन कहा जाता है। एग्जाम्पल एल्केन टू एल्कीन, जैसे कि मैंने यहाँ पे दूसरा एग्जाम्पल दिखा रखा है, जैसे यहाँ पे मैंने दिखाया है ये वन टू दो कार्बन है, यहाँ पे मैंने ना दोनों को अलग अलग दिखाया क्योंकि ये हम इसको एलिमिनेट करने वाले हैं दो चीज़ को। यहाँ पे सी एच थ्री रहेगा बेसिकली, अगर हम पूरे को बोलेंगे सी एच थ्री, और यहाँ पे सी एच टू से आपका सी एल जुड़ा है, तो एथ हो गया, एथेन हो गया। अगर सिंगल बॉन्ड है तो इसे क्लोरो वर्ड जोड़ेंगे तो क्लोरो इथेन बनेगा। देखो कि क्लोरो जो है आपका हेलोजन है, सफिक्स प्रीफिक्स जो जुड़ा है, इथेन आपका एल्केन है, तो इसको हम यहाँ पे ना एल्काइल हैलाइड बोल देते हैं। समझ रहे हो बात? एल्काइल, एल्काइल, एल्काइल हमने बोला था ना, यानी कि जिसमें हाइड्रोजन और कार्बन होते हैं उसको हम एल्काइल बोलते हैं। एंड हैलाइड किसको हम बोलते हैं? हैलाइड या हेलोजन। हैलाइड यानी कि कोई भी आपका C L group, fluoro group, iodo group, bromo group, जहाँ भी जुड़ जाए, अगर ये दोनों चीज़ जुड़ जाती हैं साथ, तो उसको हम बोल देते हैं एल्काइल हैलाइड। तो ये हमारा एल्काइल हैलाइड है क्लोरोइथेन। अब क्लोरोइथेन के अगर हम रिएक्शन कराते हैं या उसको हीट करते हैं in the presence of sodium hydroxide, तो होता क्या है, यहाँ से इस कार्बन से सी एल और यहाँ से एक हाइड्रोजन निकलते हैं। जैसे कि यहाँ पे हमने दिखा रखा है, जैसे ये बाहर निकलेंगे मतलब इन दोनों के बीच में डबल बॉन्ड का फॉर्मेशन हो जाएगा। जो पहले ये इथेन था, एक टाइप का क्लोरोइथेन था, यानी कि एल्केन टाइप था एक, वो इथीन में यानी कि एल्कीन में कन्वर्ट हो गया है। ठीक है, अब यहाँ से एन ए, एन ए के पास सी एल चला जाएगा, यानी कि एन ए सी एल बन जाएगा। ओ एच जो यहाँ पे बचा उसके पास एक एच आ जाएगा, यानी कि वाटर यहाँ पे बन जाएगा। अब जितनी ये सिंपल रिएक्शन आपको दिख रही है, पर्टिकुलर आप देख रहे हैं सामने से इसको कि भाई एक ही स्टेप में हो रही है, पर ये एक्चुअली में ऐसे होती नहीं है। अब इसके दो अलग-अलग टाइप हैं जो कि आपने डिस्कस करने हैं कि वो कैसे होती है और कैसे कैसे सारी चीज़ें होती हैं, वो हम यहाँ पे इसको डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे हम बात करते हैं टाइप्स ऑफ एलिमिनेशन रिएक्शन। आपको मैं दोबारा बता दूं, देखो यहाँ पे दो चीज़ों का, दो एटम या दो ग्रुप का यहाँ पे एलिमिनेशन हुआ है, दो चीज़ों का यहाँ पर रिमूवल हुआ है, तो इसी वजह से इसको हम बोल रहे हैं एलिमिनेशन रिएक्शन। अभी दो टाइप की होती है, E one reaction and E two reaction. अब इनका मतलब क्या है, इनको भी ना मैंने वर्ड को ब्रेक कर दिया है, बहुत सिंपल, बस रटना नहीं है, बस बातों को समझते चलो। ई का मतलब यानी कि एलिमिनेशन एंड वन का मतलब है यूनिमोलिकुलर। यूनि बोले तो एक, मोलिकुलर बोले तो मॉलिक्यूल या कंपाउंड, यानी कि इस जो रिएक्शन है ना ई वन रिएक्शन, इसका जो रेट है वो एक ही मॉलिक्यूल या एक ही कंपाउंड पे डिपेंड करता है। एग्जाम्पल जैसे कि सपोज करो ये है हमारे यहाँ पे, जस्ट मान लो क्लोरोइथेन, तो यहाँ पे इसका अगर ये ई वन रिएक्शन है, जस्ट ये है नहीं फिलहाल, अगर ये ई वन रिएक्शन है तो इसका जो रेट है केवल इसकी कंसंट्रेशन या इस पर ही डिपेंड करेगा। एन ए ओ एच क्या है, नहीं है, कितना है, जो वो भी चीज़ें हैं, तो उनकी कंसंट्रेशन में डिपेंड नहीं करेगा, समझ रहे हो। तो यहाँ पे लिखना है E one reaction is a type of elimination reaction, ये एलिमिनेशन रिएक्शन का एक टाइप है।
In which the rate of reaction only depends on one molecule. वो केवल एक ही मॉलिक्यूल या कहें तो एल्काइल हैलाइड जो सबस्ट्रेट है जिससे रिएक्शन यहाँ पे स्टार्ट हो रही है, सपोज ये है, तो उसी की कंसंट्रेशन या कहें तो उसी पे डिपेंड करता है, तो उस रिएक्शन को हम बोलेंगे ई वन रिएक्शन। समझ आया? अब ई टू का आपको थोड़ा अंदाज़ा लग रहा है कि ऐसी रिएक्शन ये होगी जो कि दो मॉलिक्यूल के, के ऊपर डिपेंड करती होगी, जिसको हम आगे अभी देखेंगे। अब देखो ये जो आपकी रिएक्शन है, लिखा है कि this is first order reaction which occurs in two step. आपने पढ़ा होगा first order, second order, third order, इस तरीके से, ये जीरो ऑर्डर। तो देखिए मैं आपको बता दूं, फर्स्ट ऑर्डर हम उसको बोलते हैं जिसमें पर्टिकुलरली एक ही किसी मॉलिक्यूल की सबस्टांस एक ही कंसंट्रेशन पे डिपेंड करती हो रिएक्शन, तो उसको हम बोलेंगे फर्स्ट ऑर्डर। अगर किसी पे नहीं डिपेंड करती है मतलब जीरो ऑर्डर। अगर वो जो है आपका दो, दो पे डिपेंड करे मतलब कि सेकंड ऑर्डर। तो यहाँ पे ये एक ही मॉलिक्यूल यानी कि आपके एल्काइल हैलाइड पे ही डिपेंड कर रही है, तो हमारी ये फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है जो कि दो स्टेप में कंप्लीट होती है। अब ये इसी का मैकेनिज्म इसको हम बोल सकते हैं। तो ये जो है 50 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा टेम्परेचर पे होती है और in the presence of weak base, इसको कराने के लिए वीक बेस चाहिए होता है। लेकिन आप यहाँ पे देखोगे, यहाँ पे आपका सोडियम हाइड्रोक्साइड जो कि स्ट्रॉन्ग बेस है, मतलब ये आपकी ई वन रिएक्शन नहीं है। ये एक्चुअली में एग्जाम्पल ई टू रिएक्शन का है जो भी अभी हम आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो फर्स्ट स्टेप में क्या होता है, देखो कि हमने यहाँ पे एग्जाम्पल लिया है, ये भी बेसिकली आपका एल्काइल हैलाइड ही है। आप यहाँ पे देखोगे ये आपका कार्बन है, ब्रोमो ग्रुप जुड़ा है और कार्बन से चारों तरफ जो है ना अलग अलग कार्बन जुड़े पड़े हैं, C H three, C H three, C H three, मतलब इसके पास हाइड्रोजन है ही नहीं, है ना। तो इसको हमने टर्सरी एल्काइल हैलाइड बोल सकते हैं। अगर मैं आपको जैसे बोला मैंने कि एल्काइल बोले तो हाइड्रोकार्बन की चैन और कोई भी हैलाइड ग्रुप जुड़ा है उसको हम एल्काइल हैलाइड बोलते हैं। तो ये भी कई टाइप के होते हैं, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्सरी या one degree, two degree, three degree. कैसे? जैसे कि सपोज करो ये है आपका सी एच थ्री, यहाँ पे ये आपका सी एच टू और यहाँ पे आपका इस तरीके से मैं आपको यहाँ पे सी एल जोड़ देता हूँ। तो आप यहाँ पे देखोगे ये जो आपका कार्बन है जिससे आपका सी एल जुड़ा पड़ा है तो उसके पास दो हाइड्रोजन है, है ना। तो इसको हम बोलेंगे यहाँ पे प्राइमरी, प्राइमरी या कहें तो यहाँ पे वन डिग्री आपका एल्काइल हैलाइड है। दूसरी तरफ अगर हम बात करें यहाँ पे है सी एच थ्री, यहाँ पे है सी एच, यहाँ पे है सी एल और यहाँ पे आपका सी एच थ्री। अब ये जो आपका एल्काइल हैलाइड है यहाँ पे केवल एक ही हाइड्रोजन है, यानी कि पहले दो थे, है ना। यानी कि जब भी ये जो कार्बन है अलग अलग एटम से या अलग अलग कार्बन से जुड़ता जाएगा तो इसका जो यहाँ पे ये चेंज हो जाता है, अब ये आपका टू डिग्री हो जाएगा या टू डिग्री या बोलते हो सेकेंडरी एल्काइल हैलाइड। अगर ये चारों तरफ से अलग अलग से जुड़ा पड़ा है तो उसको हम बोलेंगे टर्सरी, कि चारों तरफ से जो चीज़ें वो अलग अलग से जुड़ी पड़ी हैं। जिसकी यहाँ पे आपका ये सी एच थ्री, यहाँ पे भी सी एच थ्री हम जोड़ दें, यहाँ पे भी हम सी एच थ्री जोड़ दें, यहाँ पे हम सी एल जोड़ दें, तो ये हमारा हो जाएगा टर्सरी थ्री डिग्री। तो ये हमारा टर्सरी एल्काइल हैलाइड है। तो उसी के एक एग्जाम्पल हम यहाँ पे ले रखे हैं, ये सी एल की जगह जस्ट ब्रोमो यहाँ पे ग्रुप है, ठीक है, ध्यान रखना C H three C H three C H three B R. तो टर्सरी ब्यूटाइल ब्रोमाइड, समझ रहे हैं यहाँ पे आप, आप ये चार यहाँ पे हम इसको इंडिकेट कर रहे हैं वन टू थ्री। अगर इसका ये बेसिकली हम इसका नॉर्मल नेम ऐसे बोल दे रहे हैं, अगर हम इसका I U P S C name निकालेंगे तो हम नंबरिंग करेंगे वन टू थ्री, इस तरीके से लॉन्ग चेन बन रही है। तो ये हमारा प्रोप है, तो two bromo two methyl propane, इस तरीके से इसका ये I U P S C name है। पर इसका दूसरा कॉमन नेम है टर्सरी ब्यूटाइल ब्रोमाइड, ठीक है। आप कुछ भी यहाँ पे याद रख सकते हैं, अगर आपको I U P S C name याद है तो आप उसको याद रख सकते हैं। अब सबसे पहले क्या होता है, अगर यहाँ पे एलिमिनेशन रिएक्शन होती है, एलिमिनेशन रिएक्शन जैसे कि हमने बोला कि वो जो है ना वीक बेस की प्रेजेंस में होती है और यहाँ पे हाई टेम्परेचर चाहिए होता है, उसको हम यहाँ पे दिखा देते हैं हीट से, और यहाँ पे हम वीक बेस जो है वाटर ले लेते हैं। पता है वाटर भी एज ए वीक बेस काम करता है। एंड इसके बाद देखिए बात करें तो देखिए सबसे पहले क्या होता है, यहाँ पे जो आपका ये कंपाउंड है पर्टिकुलर जो भी है, तो यहाँ पे इसमें जो बी आर जो ग्रुप है तो ये काफ़ी इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है और नॉर्मली ये क्या करता है ना, ये इस कार्बन को लीव करता है, या कहें तो एलिमिनेशन यहाँ से जब होगा तो कोई तो चीज़ बाहर निकलेगी, तो यहाँ पे जो बी आर ग्रुप है वो ना यहाँ से लीव करता है। अब जो बी आर जैसे ही जाएगा, जो कि इलेक्ट्रॉन को लेकर के जाएगा, तो उस पर बी आर माइनस ये आ जाएगा। अब इसके यहाँ पे कार्बन है, इसकी बैलेंसी चार पूरी होनी चाहिए, पर एक तरीके से इधर से बॉन्ड टूट रहा है तो यहाँ से कोई बॉन्ड नहीं बनेगा, तो इसके ऊपर एक पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखोगे कुछ भी चेंज नहीं है, C H three C H three C H three यहाँ भी था, यहाँ भी है, बस यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज आ गया है और बी आर इसको अपने इलेक्ट्रॉन लेकर के निकल रहा है, क्लियर। अब ये जो रिएक्शन है ये इंटरचेंजेबल है, ये इधर से उधर भी वापस हो सकती है। और दूसरी बात कि ये जो है बहुत स्लो होती है, और मैं आपको बता दूं कि जो भी स्टेप स्लो होती है ना, वही स्टेप उस रिएक्शन की रेट डिटरमाइनिंग स्टेप है, मतलब कि जो रेट जो डिटरमाइन होगा वो इसी से होगा, ठीक है। अब ये हमारा क्या बना है, कार्बोकैटायन बना है। ये आपने सिंपल समझ आया। तो यहाँ पे वही लिखा कि this step is slow and determine the reaction of rate, clear. अब जो कार्बोकैटायन है, अब इस पर जो है हमारा ये जो हम यूज़ करे थे वाटर को एज ए वीक बेस, उसमें से ओ एच जो है वो अटैक करता है। कैसे, जैसे कि मैंने यहाँ पे लिख रखा है, in second step a proton is removed by a weak base, जो कि हमारा water as a weak base यहाँ पे काम कर रहा है, वो एक प्रोटॉन को रिमूव करता है। प्रोटॉन का मतलब है हाइड्रोजन आयन। तो यहाँ पे जिसकी कार्बोकैटायन है उसके पास में दो यहाँ पे कार्बन है, तो इनमें से किसी एक के पास से, जैसे कि यहाँ पे तीन हाइड्रोजन है, यहाँ पे तीन है, तो इनमें से एक के पास से एक हाइड्रोजन एटम को बाहर निकालता है। अब बाहर निकालता है तो होगा क्या, यहाँ पे एक जो है बॉन्ड की फिर कमी पड़ेगी और उसकी वजह से यहाँ पे एक डबल बॉन्ड का फॉर्मेशन होता है, समझ रहे हो। जैसे कि मैं आपको दिखाऊँ यहाँ पे, कि सेकंड स्टेप में क्या है कि प्रोटॉन रिमूव किया जाता है वाटर के द्वारा या बोलते हो बेस के द्वारा, जो कि कार्बोकैटायन के पास वाला कार्बन होता है उससे निकाला जाता है, और यहाँ पे एल्कीन का फॉर्मेशन होता है। देखो कि वही कार्बोकैटायन है जैसे यहाँ पे था, जिसके C H three, C H three, C H three और सी प्लस। देखोगे यहाँ पे C plus, C H three, C H three. यहाँ का जो सी एच थ्री है जहाँ पे हाइड्रोजन ये निकालने वाला है ना, उसको हमने ना अलग खोल के लिखा है, सी एच टू अलग और एच अलग। अब यही जो एच है ये पुल किया जा रहा है किसके द्वारा, हाइड्रोक्साइड आयन जो है वाटर में उनके द्वारा। ये इस तरीके से H plus O H minus में टूट रखे हैं, ठीक है। तो ये इसके द्वारा खींच लिए जाएंगे। अब बचेगा क्या, यहाँ पे जो है एक और इस कार्बन के पास भी एक यहाँ पे बैलेंस कम हो जाएगी, तो उसको फुलफिल करने के चक्कर में यहाँ पे डबल बॉन्ड का फॉर्मेशन कर लेगा, समझ रहे हो। पहले जो एल्केन था अब वो यहाँ पे इस तरीके से एल्कीन में कन्वर्ट हो गया है, और बाकी जो आपका जो हाइड्रोजन आयन इसके पास गया, तो पहले वाटर तो था ही था, अब इसमें एक और एच आयन आया तो ये एच थ्री ओ प्लस यानी कि हाइड्रोनियम आयन यहाँ पे बन चुका है। और ये आपका एल्कीन बना है, नेम जो भी है आप देख सकते हैं, इसका है two methyl prop one ene या प्रोपीन डायरेक्टली आप बोल सकते हैं। तो एक्चुअली में स्टेप ये जो रिएक्शन है आपकी ई वन रिएक्शन दो स्टेप में होती है। ये फट से हम दिखाने को इस वाले को स्टार्टिंग में लिखेंगे, डायरेक्टली हम इसको दिखा देंगे, पर एक्चुअली में मैकेनिज्म इसका इस तरीके से आपने लिखना है। समझ आ गई, ये है आपकी ई वन रिएक्शन। अब बात करते हैं यहाँ पे कुछ चीज़ें जो कि हमारे क्वेश्चन पेपर में पूछा है कि order of reactivity for E one reaction की एल्काइल हैलाइड मतलब कौन सी सबसे ज़्यादा रिएक्टिव रहेंगी या नहीं रहेंगी। जैसे कि मैंने आपको एग्जाम्पल दिए थे, जो टर्सरी जो एल्काइल हैलाइड है, जैसे कि मैंने यहाँ पे दिखाया, ये अभी थोड़ा मैंने दिखाया था दूसरी तरफ, शायद पेज इधर हुआ है, हाँ, जैसे कि ये मैंने दिखाया था कि जो टर्सरी जो एल्काइल हैलाइड है जिसमें जो कार्बन है पार्टिकुलर, जैसे कोई आपका हैलाइड ग्रुप जुड़ा पड़ा है वो चारों तरफ से अलग अलग जगह से जुड़ा पड़ा है। तो ये हमारा टर्सरी है, ये सेकेंडरी है, ये हमारा प्राइमरी है। अब यहाँ पे देखिए जो टर्सरी वाली है ना वो सबसे ज़्यादा स्टेबल रहती है, उसके बाद सेकेंड वाली सबसे ज़्यादा स्टेबल रहती है, उसके बाद ये यानी कि लीस्ट स्टेबल है, बहुत कम स्टेबल रहती है। तो यहाँ पे जो ऑर्डर ऑफ रिएक्टिविटी है, ई वन रिएक्शन जो सबसे जल्दी जिसमें होगी वो टर्सरी में सबसे पहले होगी, ठीक है, उसके बाद सेकेंडरी में होगी, उसके बाद प्राइमरी में होगी। तो ये है इनका ऑर्डर ऑफ रिएक्शन। अब इसके बाद देखिए हम बात करते हैं काइनेटिक, सॉरी काइनेटिक या कहें तो रेट ऑफ ई वन रिएक्शन। इसका रेट कैसे निकालोगे, रेट किस पर डिपेंड करेगा। हम इसको ई वन रिएक्शन क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि ये एक ही मॉलिक्यूल या कहें तो एक ही कंपाउंड पे डिपेंड कर रही है जो कि इसका सबस्ट्रेट है। सबस्ट्रेट यहाँ पे क्या है, इसका सबस्ट्रेट जो स्टार्टिंग मटेरियल है वो है आपका ये एल्काइल हैलाइड। इसकी जितनी कंसंट्रेशन होगी उतनी ही फास्ट ये रिएक्शन होगी, और किसी चीज़ पे डिपेंड नहीं कर रही, ठीक है। आप यहाँ पे वाटर की कंसंट्रेशन बढ़ाओ या ना बढ़ाओ उससे इतना इस पर कोई खास फर्क नहीं पड़ेगा, है ना। तो इसको हम इसी वजह से ई वन रिएक्शन बोल रहे हैं। तो लिखना है कि E one reaction is unimolecular, कि भाई एक ही मॉलिक्यूल पे या एक ही कंपाउंड पर डिपेंड कर रही है। तो अगर हम इसके रेट को निकालें तो रेट इक्वल्स टू हो जाएगा, जैसे कि नॉर्मली मैं आपको ना एक इसका फॉर्मूला रहता है, जैसे आपको मैं अलग में बता देता हूँ पहले।
कि सपोज करो कि ये ए प्लस बी मिला करके आपके ए बी बना रहे हैं। अगर हम इसका रेट निकालें ना तो रेट इक्वल्स टू होता है, rate is directly proportional to concentration. Concentration को हमने ब्रैकेट में, ब्रैकेट से रिप्रेजेंट करते हैं, कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट, रिएक्टेंट यानी कि जो भी रिएक्टेंट है उनकी कंसंट्रेशन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है रेट। जितने ज़्यादा ए बी का अमाउंट होगा उतनी ही जल्दी ए बी कॉम्प्लेक्स बनेगा, समझ रहे हो। अब यहाँ पे हम इसी के रेस्पेक्ट में बात करें कि जितना ज़्यादा यहाँ पे आपका एल्काइल हैलाइड का यहाँ पे अमाउंट रहेगा उतनी ही जल्दी यहाँ पे आपके जो भी प्रोडक्ट बन रहा है वो बनेगा। तो रेट इक्वल्स टू क्या हो गया, अब देखोगे अगर हम इस प्रोपोर्शनल को हटाएं, रेट इक्वल्स टू, अगर हम प्रोपोर्शनल को हटाएंगे यहाँ पे के कॉन्स्टेंट आ जाएगा और एक कंसंट्रेशन ऑफ रिएक्टेंट। अब रिएक्टेंट हम स्पेशली इसके केस में क्या देखेंगे, यहाँ पे आपका रिएक्टेंट है एल्काइल हैलाइड, तो rate equals to directly proportional to alkyl halide की कंसंट्रेशन, समझ रहे हो। ये इस तरीके से इसका फॉर्मूला है। ये हो गया आपकी ई वन रिएक्शन। अब हम बात करते हैं ई टू रिएक्शन। ई यानी कि एलिमिनेशन रिएक्शन, टू बोले तो बाई मॉलिकुलर, ये थोड़ा यहाँ पे मिट सा जाता है, पेन थोड़ा जेल है इस वजह से। बाई मॉलिकुलर, बाई का मतलब होता है दो, कि यहाँ पे जो रेट है इस रिएक्शन का वो दो मॉलिक्यूल्स की कंसंट्रेशन या दो मॉलिक्यूल्स पे डिपेंड करता है। सो लिखना है कि E two reaction is a type of elimination reaction in which the rate of reaction depends on the concentration of substrate, यानी कि एल्काइल हैलाइड, साथ के साथ जो आपका न्यूक्लियोफाइल है, जो यहाँ पे बेस यूज किया जा रहा है बेसिकली वो स्ट्रॉन्ग बेस रहेगा, ये उसकी भी कंसंट्रेशन पे डिपेंड करता है, ठीक है। मतलब एल्काइल हैलाइड पे तो डिपेंड कर ही रहा है जो सबस्ट्रेट है, यहाँ पे जो आपका बेस यूज़ किया जा रहा है, यहाँ पे स्पेशली स्ट्रॉन्ग बेस यूज़ किया जाता है, उसकी ही कंसंट्रेशन पे भी डिपेंड करता है। It is second order reaction which occurs only in one step. ये सेकंड ऑर्डर रिएक्शन है। मैंने बोला अगर एक ही चीज़ पे डिपेंड कर रहे हैं इनके फर्स्ट ऑर्डर, अगर दो पे डिपेंड कर रहे हैं मतलब कि सेकंड ऑर्डर, लेकिन ये एक ही स्टेप में कंप्लीट हो जाती है। तो इसके बाद देखिए हम बात करते हैं मैकेनिज्म के बारे में। तो यहाँ पे जो हमारी जो ई टू रिएक्शन है तो ये जो है ना सिंगल स्टेप में ही कंप्लीट हो जाती है। तो यहाँ पे लिखा है कि in E two reaction the strong base जो कि हम यहाँ पे यूज़ करेंगे या तो पोटेशियम हाइड्रोक्साइड या सोडियम हाइड्रोक्साइड। जो मैंने सबसे पहले एग्जाम्पल आपको दिखाया था ना ये वाला, ये यहाँ पे सोडियम हाइड्रोक्साइड है, तो ये ई टू रिएक्शन की ही एग्जाम्पल है पूरा जो सारा है। तो यहाँ पे लिखा है कि इन ई टू रिएक्शन जो आपका स्ट्रॉन्ग बेस है सोडियम हाइड्रोक्साइड या पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, वो सबसे पहले प्रोटॉन को रिमूव करता है, कहाँ से, बीटा कार्बन एटम से, एंड साथ के साथ ही यहाँ से जो आपका हैलाइड ग्रुप है जिसकी क्लोरो ब्रोमाइड, वो यहाँ से लीव करता है, तुरंत यहाँ पे आपका एल्किन बन जाता है। इसका हम यहाँ पे रिएक्शन से समझते हैं। ये आपका पर्टिकुलरली हमने दिखा रखा है C H two C H, और ये हमने अलग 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 करके दिखाया ताकि यहाँ से आपको समझ आए कि हम यहाँ से इसको रिमूव कर रहे हैं। आर जो है रिमेनिंग ग्रुप है, यानी कि यहाँ पे C H two C H two C H two और भी लंबी चेन हो सकती है। एक्स जो इंडिकेट कर रहा है ना वो यहाँ पे इंडिकेट कर रहा है कि यहाँ पे या तो ब्रोमो ग्रुप हो सकता है, सी एल हो सकता है, आयोडोफ्लोरो, कुछ भी हो सकता है, इसलिए हमने यहाँ पे एक्स यहाँ पे चुन लिया है, ठीक है।
अभी जो हैलाइड ग्रुप है इसके जस्ट जो इससे डायरेक्टली जो कार्बन अटैच होता है ना उसको हम अल्फा कार्बन बोलते हैं, ये ध्यान रखने वाली बात है, है ना। यहाँ पे कोई फंक्शनल ग्रुप होता है तो जस्ट फंक्शनल ग्रुप के पास वाले को हम बोलते हैं अल्फा कार्बन, उसके पास वाले को बीटा कार्बन, उसके पास वाले को गामा कार्बन, ऐसे ही गिनती इस तरीके से चलती रहती है। अब देखो क्या होता है, ये रिएक्शन हमारी जो है पोटेशियम हाइड्रोक्साइड या सोडियम हाइड्रोक्साइड जैसे स्ट्रॉन्ग बेस की प्रेजेंस में होती है। अब उससे मिलते हैं इसको ओ एच माइनस आयन जो कि अच्छी खासी कंसंट्रेशन में होते हैं। तो सबसे पहले देखो बात यहाँ पे क्या लिखी है कि इन ई टू रिएक्शन जो आपके स्ट्रॉन्ग बेस हैं जिसकी पोटेशियम हाइड्रोक्साइड या सोडियम हाइड्रोक्साइड, वो रिमूव करते हैं प्रोटॉन को यानी कि हाइड्रोजन आयन को, कहाँ से, बीटा कार्बन एटम से। ये जो बीटा कार्बन एटम है उससे जो हाइड्रोजन है वो रिमूव की जाती है या बोलते तो प्रोटॉन निकाला जाता है किसके द्वारा, इस बेस के द्वारा। ये ओ एच है, ये एच है, यानी कि एच और ओ एच हमारा वाटर बना लेगा, ठीक है। जैसे ये यहाँ से रिमूव किया जाता है साथ के साथ तुरंत ही यहाँ पे इनके बीच डबल बॉन्ड का फॉर्मेशन होने लग जाता है। देखिए यहाँ पे वैलेंसी कम होगी इस तरीके से, यहाँ पे डबल बॉन्ड का फॉर्मेशन होने लग जाता है और ये साथ के साथ ये आपका हैलाइड ग्रुप यहाँ से ब्रेक करके लीव करने लग जाता है। ये सारी सारी जो चीज़ें साइमल्टेनियसली होती है, बोले तो एक ही स्टेप में सारा कुछ हो जाता है। ये आपका यहाँ पे डबल बॉन्ड का फॉर्मेशन होकर एल्कीन बन गया है और यहाँ पे आपका हैलाइड ग्रुप बाहर निकल गया है। तो इस तरीके से इसका मैकेनिज्म है। क्लियर हुआ? तो ये जो है इसकी कंसंट्रेशन पे भी डिपेंड करती है रिएक्शन और इसकी कंसंट्रेशन पे भी डिपेंड करती है। तो इसी वजह से इसको हम बोलते हैं ई टू यानी कि बाईमोलिकुलर एलिमिनेशन रिएक्शन। बात करते हैं ऑर्डर ऑफ रिएक्टिविटी, तो इसमें भी ऑर्डर ऑफ रिएक्टिविटी सेम रहेगा कि टर्सरी जो एल्काइल हैलाइड है उसमें सबसे जल्दी होगी ये रिएक्शन, फिर सेकेंडरी एल्काइल हैलाइड में, फिर प्राइमरी एल्काइल हैलाइड में। ठीक है, नेक्स्ट हमारा काइनेटिक या बोलते तो rate of E two reaction. हमने बोला कि ये हमारी बाई मोलिकुलर है, लिखा है कि E two reaction is bimolecular, मतलब कि इसका जो रेट है वो सबस्ट्रेट की कंसंट्रेशन यानी कि एल्काइल हैलाइड की कंसंट्रेशन के साथ साथ यहाँ पे जो आप बेस यूज़ कर रहे हैं, न्यूक्लियोफाइल जो ऐड कर, यूज़ कर रहे हैं, उसकी कंसंट्रेशन पे भी डिपेंड करता है। तो मतलब रेट दोनों की कंसंट्रेशन से ही निकाला जाएगा। तो रेट इक्वल्स टू हो जाएगा के, जो हमने पहले फॉर्मूला बताया वही K concentration of alkyl halide into concentration of base. तो ये इसका हो गया काइनेटिक तो रेट। क्लियर। अब इसका देखिए हम बात करते हैं क्या डिफरेंस होते हैं E one and E two reaction में। तो यहाँ पे अगर आपने ये समझ आ गई चीज़ें कि क्या ई वन रिएक्शन है, ई टू रिएक्शन क्या है, तो ये भी, ये भी आपको यहाँ पे इजीली समझ आ जाएगा। तो देखो ई वन रिएक्शन जो कि हमारी यूनिमोलिकुलर होती है, यानी कि ये एक ही मोलिकुल पे डिपेंड करती है, तो इसको हम बोल रहे हैं यहाँ पे यूनिमोलिकुलर। ई टू रिएक्शन जो कि हमारी बाई मोलिकुलर होती है, ये दो मोलिकुल की कंसंट्रेशन पे डिपेंड करती है। हमारी ई वन रिएक्शन दो स्टेप में होती है, ये एक ही स्टेप में हो जाती है। इसका जो रेट है वो केवल कंसंट्रेशन पे डिपेंड करता है एल्काइल हैलाइड के ऊपर। ये हैलाइड ग्रुप है, ये हमारा आर एल्काइल को रिप्रेजेंट कर रहा है। लेकिन ये जो ई टू रिएक्शन है इसमें जो है एल्काइल हैलाइड की कंसंट्रेशन के साथ साथ बेस की कंसंट्रेशन पे भी डिपेंड करता है, ओ एच की कंसंट्रेशन पे भी। क्लियर। एंड इसका बाद देखिए यहाँ पे चौथा पॉइंट है कि जो आपकी ई वन रिएक्शन है उसमें हम वीक बेस यूज़ करते हैं और टेम्परेचर हमारा रहता था पचास डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा। ठीक है, यहाँ पे वीक बेस यूज़ करते हैं इसकी वाटर। यहाँ पे ई टू में हम स्ट्रॉन्ग बेस यूज़ करते हैं जिसकी सोडियम हाइड्रोक्साइड, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड वगैरह, और यहाँ भी हम हीट का यूज़ करते हैं। ये इसका डिफरेंस है।
और नेक्स्ट यहाँ पे कि ई वन में कार्बोकैटायन बनता है, हमने देखा था कि भाई पहले जो है यहाँ पे कार्बोकैटायन ही बनता है, देन उसके बाद कार्बोकैटायन जो है कन्वर्ट होता है प्रोडक्ट में, लेकिन यहाँ पे कार्बोकैटायन नहीं बनता है। एंड यहाँ पे रीअरेंजमेंट पॉसिबल है, यानी कि यहाँ से दोबारा से चीज़ें रीअरेंज हो सकती हैं, पर इसमें यानी कि ई टू में रीअरेंजमेंट पॉसिबल नहीं है। नेक्स्ट है ऑर्डर। ऑर्डर यहाँ पे देखिए हमारा फर्स्ट ऑर्डर है, क्योंकि एक ही की कंसंट्रेशन पे डिपेंड कर रहा है, ठीक है। उसी को हम मोलिकुलरिटी भी बोल सकते हैं कि ऑर्डर और मोलिकुलरिटी बराबर होते हैं, जो कि यहाँ पे फर्स्ट ऑर्डर रिएक्शन है। लेकिन यहाँ पे जो मोलिकुलरिटी है या ऑर्डर है वो सेकंड ऑर्डर रिएक्शन है। तो इन दोनों में डिफरेंस आपको अगर वो चीज़ें समझ आ गई तो आप फटाफट से यहाँ पे लिख सकते हैं। अब बात करते हैं कि कौन कौन से फैक्टर अफेक्ट करते हैं E one and E two reaction को। पहला है टाइप ऑफ एल्काइल हैलाइड, कि यहाँ पे आप कौन सी एल्काइल हैलाइड में एलिमिनेशन रिएक्शन करा रहे हैं, प्राइमरी में, सेकेंडरी में, टर्सरी में, किसमें। अभी हमने इसमें देखे पूरी रिएक्टिविटी देखी थी यहाँ पे ऑर्डर ऑफ रिएक्टिविटी कि सबसे ज़्यादा जल्दी होगा टर्सरी में, फिर सेकेंडरी में, फिर प्राइमरी में। अगर ये मिल गया मतलब बहुत तेज़ी से होगा, तो एक फैक्टर है जो कि अफेक्ट कर रहा है ना एलिमिनेशन रिएक्शन को, तो वही है कि देखो आपने बताना है कि types of alkyl halide affect करती हैं ई वन और ई टू रिएक्शन को। यहाँ पे जो टर्सरी एल्काइल हैलाइड है उसमें सबसे जल्दी होती है, सेकेंडरी में उसके बाद प्राइमरी में बहुत ही कम होती है, ठीक है। सेकंड है यहाँ पे स्ट्रेंथ ऑफ बेस। बेस जो आप यूज़ कर रहे हैं उसकी स्ट्रेंथ भी यहाँ पे अफेक्ट कर रही है। अगर हम पर्टिकुलरली बात करें ई वन रिएक्शन में तो वीक बेस चाहिए होता है, है ना। अगर वहाँ पे आप स्ट्रॉन्ग बेस यूज़ कर दोगे तो वो यहाँ पे काम नहीं करेगा, मतलब ये अफेक्ट कर रहा है। लेकिन जो ई टू रिएक्शन है उसके जस्ट अपोजिट है, वहाँ पे स्ट्रॉन्ग बेस चाहिए होता है। तो बात बस यही लिखने की in E one reaction weak base such as water required, but in E two reaction आपको strong base like N O H या के ओ एच आपको चाहिए होता है, ठीक है। इस तरीके से आपने लिखना है। एंड इसका देखिए नेक्स्ट में जो फैक्टर है देखिए वो है सॉल्वेंट, यानी कि यहाँ पे आप जो मीडियम यूज़ कर रहे हैं इस रिएक्शन को कराने के लिए, तो यहाँ पे आप कौन सा सॉल्वेंट यूज़ कर रहे हैं वो आपने यहाँ पे बताना है, वो भी यहाँ पे अफेक्ट करता है। तो लिखना है कि in E one reaction polar protic solvent such as water alcohol are required, यानी कि जो ई वन रिएक्शन है ना उसमें पोलर साथ साथ प्रोटिक, प्रोटिक मतलब जो प्रोटॉन को दे सकता हो या कहें तो वो हाइड्रोजन बॉन्ड बना सकता हो, ऐसे हम किसी भी सॉल्वेंट का यूज़ करते हैं। इसके वाटर हुआ, अल्कोहल हुआ, इथेनॉल वगैरह, मिथेनॉल वगैरह, वो हम ई वन में यूज़ करते हैं। पर जो ई टू रिएक्शन है लिखा है कि in E two reaction polar aprotic solvent हम यूज़ करते हैं, मतलब ऐसे सॉल्वेंट, ऐसे पोलर सॉल्वेंट जो प्रोटॉन को नहीं दे सकते या कहें तो वो हाइड्रोजन बॉन्ड नहीं बना सकते। एग्जाम्पल एसीटोन है, डी एम एफ है। कहने का मतलब है कि ये सॉल्वेंट सेलेक्ट करना ये भी एक फैक्टर है, ये भी अफेक्ट कर सकता है ई वन और ई टू रिएक्शन को, ठीक है। नेक्स्ट है टेम्परेचर, जैसे कि हमने बोला ई वन रिएक्शन पचास डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा पर होती है, ई टू को भी यहाँ पे हीट चाहिए होती है, तो कहने का मतलब टेम्परेचर हम जितना ज़्यादा बढ़ाएंगे तो हमारी रिएक्शन उतनी ही फास्ट होंगी, तो ये भी एक फैक्टर हो गया। तो लिखना है कि temperature also affect E one and E two reaction. High temperature जो है यहाँ पे फेवर देता है, F A V O U R, favour मतलब जैसे किसी की पक्ष लेना, ठीक है, इस तरीके से। ये यहाँ पे बिल्कुल गलत स्पेलिंग है, मैंने यहाँ पे करेक्ट कर दिया है। तो यहाँ पे फेवर लेता है एलिमिनेशन रिएक्शन की, अगर आप टेम्परेचर बढ़ाओगे तो मतलब कि एलिमिनेशन रिएक्शन बढ़ती चली जाएगी। नेक्स्ट है यहाँ पे प्रेजेंस ऑफ लिविंग ग्रुप, कि जो लिविंग ग्रुप है, जो हमारे यहाँ पे हैलाइड ग्रुप है, जैसे कि यहाँ पे हमने एक्स दिखा रखा है, तो यहाँ पे कौन सा है, बी आर है, सी एल है, आयोडो है, फ्लोरो, कौन सा है, तो ये डिपेंड करता है। जो जल्दी यहाँ से लीव कर जाएगा उतना ही हम, हमारे लिए फ़ायदा होगा, उतनी ही हमारी रिएक्शन जल्दी होगी। तो यहाँ पे हमने एक ऑर्डर ऑफ रिएक्टिविटी या ऑर्डर ऑफ लिविंग यहाँ पे हमने दिखा रखा है कि जो आयोडाइड जो है वो सबसे जल्दी लीव करता है, ब्रोमाइड उसके बाद, क्लोराइड उसके बाद, और फ्लोराइड बहुत ही कम यहाँ से लीव करता है। कहने का मतलब अगर एल्काइल हैलाइड में अगर आयोडाइड है तो वहाँ पे रिएक्शन बहुत जल्दी हो जाएगी, ई वन या ई टू रिएक्शन। अगर हमें फ्लोराइड है तो वहाँ पे वो धीमे होगी या बोलते तो बहुत स्लो होगी। तो ये भी एक फैक्टर है जो कि इसको अफेक्ट कर रहा है। तो इस तरीके से आपने बताना है और ये आपका क्वेश्चन कवर होता है, क्या है ई वन रिएक्शन, क्या है ई टू रिएक्शन, उनमें डिफरेंस क्या है, कौन कौन से फैक्टर अफेक्ट करते हैं, ऑर्डर ऑफ रिएक्टिविटी क्या है, काइनेटिक्स क्या है, ऑलमोस्ट सारी चीज़ हमने यहाँ से कवर कर ली है। आई होप आपको भी यहाँ पे क्लियर हो गया होगा। एंड इसका देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की व्हाट इज सेटजेफ्स रूल, जो कि शॉर्ट में यहाँ पे पूछा जाता है। तो देखिए यहाँ पे आपके सिलेबस में दिया हुआ है सेटजेफ्स ओरिएंटेशन। तो बेसिकली ये क्या है, ये ना एक साइंटिस्ट का नेम है सेटजेफ, तो उन्हीं ने एक रूल दिया था जिसको हम बोलते हैं सेटजेफ्स रूल। तो यहाँ पे लिखा है कि Saytzeff's rule was given by Alexander M Zaitsev. कहीं कहीं ना जेटसेव से रूल भी लिखा रहता है, तो ये किसी किसी बुक में है, आप देख लेना, ठीक है। तो ये आपके रशियन केमिस्ट थे जिन्होंने एक रूल दिया था। क्या रूल है वो ना यहाँ पे हाईलाइटेड करके मैंने इन्वर्टेड कोमा में लिखा है, वो यहाँ पे पूछा है कि इनके अकॉर्डिंग है कि इन एन एलिमिनेशन रिएक्शन, कि एलिमिनेशन रिएक्शन में जो भी आपने देखी है जस्ट पहले ही E one and E two reaction, कि उनके अंदर the more substituted alkene would be the more stable. इनका मानना है या इनका कहना था कि जो सबसे ज़्यादा सब्सटीट्यूटेड एल्कीन होगी ना वही सबसे ज़्यादा स्टेबल रहेगी। अब ये एल्कीन आप तो जानते ही हैं इनके डबल बॉन्ड वाली, अब ये सब्सटीट्यूटेड का मतलब क्या है, देखो मैं आपको एग्जांपल से यहाँ पे बताता हूँ कि सपोज करो ये आपके सामने है C H two double bond C H two, ये आपकी एल्कीन है, ठीक है। दूसरी एल्कीन जैसे मैं आपको यहाँ पे बनाऊँ जिसके सी एच यहाँ पे डबल बॉन्ड सी एच और यहाँ पे मैं इनके साथ में सी एच थ्री इस तरीके से यहाँ पे जोड़ दूँ, ठीक है। मतलब यहाँ पे जो हाइड्रोजन थे उसको भी सब्सटीट्यूट करके हमने एक और यहाँ पे इस तरीके से मिथाइल ग्रुप लगा दिया। या फिर आप एक और छोड़ो, इसके बाद मैं इस तरीके से, ये आपका सी है कार्बन डबल बॉन्ड कार्बन, इधर भी मैं सी एच थ्री जोड़ दूँ, इधर भी मैं सी एच थ्री जोड़ दूँ, इधर भी मैं सी एच थ्री जोड़ दूँ और इधर भी मैं यहाँ पे सी एच थ्री जोड़ दूँ। बस बैलेंस से ध्यान रखनी, कार्बन दो बॉन्ड इधर बन रहे हैं, दो इधर, यानी कि चार, इनकी तो पूरी है ही, इधर भी आपके चार, ठीक है। अब कहने का मतलब यह है, इनका कहना यह है कि जो सबसे ज़्यादा सब्सटीट्यूटेड एल्कीन होगी ना वो मोर स्टेबल रहेगी। मतलब सबसे अगर हम इसका रेशियो निकालें तो ये, ये मतलब पहले सबसे ज़्यादा स्टेबल ये है, उसके बाद ये है, और ये लीस्ट स्टेबल यानी कि सबसे कम स्टेबल ये है, इनका कहना ये है।
वही बात लिखी कि in elimination reaction the most substituted alkene would be the more stable and major product. अगर मतलब बनेगा तो जो मेजर प्रोडक्ट है वो यही मोस्ट सब्सटीट्यूटेड वाला ही मेन होगा, मतलब हाई अमाउंट में वही बनेगी। अगर वहाँ बन रही है तो हाई अमाउंट में वही बनेगी। अब देखो ये कैसे, क्या झंझट है, थोड़ा सा यहाँ पे एग्जाम्पल से समझो। हमारे सामने एक एग्जाम्पल है टू ब्रोमो ब्यूटेन, यहाँ से काउंटिंग है one two three four, two bromo और चार कार्बन यानी कि ब्यूटेन। अब ये बी आर ग्रुप है, जस्ट ऐसे ही समझो आपका एल्काइल हैलाइड एक टाइप का ये, और यहाँ से बी आर और साथ के साथ यहाँ से हमारे एच प्लस यहाँ से निकलने वाले हैं, ठीक है, क्योंकि हम एलिमिनेशन रिएक्शन देख रहे हैं तो कोई दो एटम हमारे यहाँ से निकलेंगे। तो हम हमने यहाँ पे मान लिया कि जैसे बी आर है, सपोज ये हमारा बी आर है जो कि इस कार्बन से जुड़ा पड़ा है। अब जो हमारा जो हम एसिड सॉरी बेस यूज़ कर रहे थे, या तो वाटर या फिर आपका सोडियम हाइड्रोक्साइड या पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, तो वो हाइड्रोजन एटम को खींचता था, यानी कि प्रोटॉन को खींचता था। अब यहाँ पे बी आर तो इससे जुड़ा है, अब वो जो आपका जो बेस था वो या तो यहाँ से हाइड्रोजन एटम को खींच सकता है या फिर यहाँ से खींच सकता है, है ना, दोनों तो इससे डायरेक्टली अटैच ही है ना, यानी कि उसके करीब ही है। तो यहाँ पे देखोगे एक कंडीशन है कि अगर वो इस वाले जो कार्बन है इससे हाइड्रोजन को खींचता है तो क्या बनता है, देखो यहाँ से एक हाइड्रोजन गया, मतलब डबल बॉन्ड यहाँ पे बन जाएगा C H C H two C H three, मतलब बी आर भी लीव हो गया और हाइड्रोजन आयन भी यहाँ से लीव हो गए, ठीक है, एक ही एलिमिनेशन रिएक्शन होगी। और ज़रूरी नहीं कि वो इसी पर यहीं से खींचे खींच सकता है उनको हाइड्रोजन को, यहाँ से भी ले सकता है क्योंकि ये भी तो डायरेक्टली अटैच है। तो दूसरी कंडीशन यहाँ पे दिखा रखी है कि यहाँ की जगह अगर यहाँ से वो लीव कराता है हाइड्रोजन आयन को तो ये यहाँ पे डबल बॉन्ड ये आ जाएगा, ठीक है। अब क्वेश्चन हमारा बनता है, यानी कि दोनों कंडीशन यहाँ पे पॉसिबल हैं, दोनों हो सकती हैं। अब इनका कहना, सेटजेफ्स के रूल का ये कहना है कि यहाँ पे जो सबसे ज़्यादा जो प्रोडक्ट बनेगा और सबसे ज़्यादा जो स्टेबल प्रोडक्ट बनेगा ना, वो वो बनेगा जो मोर सब्सटीट्यूटेड एल्कीन होगी। एक एल्कीन ये है, यहाँ पे दो हाइड्रोजन है, यहाँ पे एक है, एक एल्कीन ये है जहाँ पे एक एक ही हाइड्रोजन है। अब आप समझ गए होंगे मोस्ट सब्सटीट्यूटेड कौन सी है, ये वाली है ना, टू ब्यूटीन है, ये वन ब्यूटीन है, ये ट्वेंटी परसेंट ही बन रही है क्योंकि ये माइनर प्रोडक्ट है, है ना, ये लेस स्टेबल है, ये हाई स्टेबल है और ये एट्टी परसेंट बन रही है। समझे कि नहीं? ये है आपका सेटजेफ्स रूल कि एलिमिनेशन रिएक्शन में जो रिएक्शन हो रही होती है उसके बाद जो आपकी एल्किन बनती है, एल्किन दो टाइप की बन सकती हैं, तो उनमें से मोस्ट स्टेबल वो रहेगी जो आपकी मोस्ट सब्सटीट्यूटेड होगी और वही हाई अमाउंट में रहेगी। क्लियर? ये है आपका सेटजेफ्स रूल। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे, वो है आपका एक्सप्लेन ओजोनोलाइसिस ऑफ एल्कीन।
यहाँ पे आपके सिलेबस में मिलेगा ओजोनोलाइसिस। ओजोनोलाइसिस हम वर्ड को ही ब्रेक कर देना है, ओजोनो प्लस लाइसिस, ओजोन यानी कि ओ थ्री एंड लाइसिस का मतलब ब्रेकडाउन, मतलब कि ओजोन की प्रेजेंस में एल्कीन का ब्रेकडाउन हो जाना। एल्कीन बोले तो उनके डबल बॉन्ड जो रहते हैं एल्कीन के अंदर, उनका टूट जाना और टूट करके किसी दूसरे कंपाउंड में लाइक कीटोन या एल्डिहाइड में कन्वर्ट हो जाना, वही कहा जाता है ओजोनोलाइसिस, मतलब ओजोन की प्रेजेंस में लाइसिस होना। तो यहाँ पे देखोगे वही लिखा लिख रखा है कि ozonolysis is a chemical reaction in which alkenes are break down या ऑक्सीडाइज, या ब्रेक डाउन बोल दो या ऑक्सीडाइज बोल दो। कैसे ऑक्सीडाइज या ब्रेक डाउन होती है? With the help of ozone and produce carbonyl compound like aldehyde, ketone और कार्बोक्सिलिक एसिड, जो कि क्या बनाती हैं? कार्बोनिल कंपाउंड जैसे कि आपके एल्डिहाइड हैं, कीटोन हैं, कार्बोक्सिलिक एसिड हैं, ये बनाती है। तो देखोगे यहाँ पे एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे दिखा रखी है एल्कीन है आपकी सी डबल बॉन्ड सी, यहाँ पे ये इन इन रहेगा, और बाकी देखोगे यहाँ पे R one R two R three, ये मतलब रिमेनिंग हमने यहाँ पे ग्रुप दिखा रखे हैं, यहाँ पे C H three C H three कुछ भी हो सकता है। ये ओजोन की प्रेजेंस में सबसे पहले ये ओजोनोइड में कन्वर्ट होते हैं, यानी कि यहाँ पे एडिशन होता है किसका, ऑक्सीजन का। आप यहाँ पे देखोगे यहाँ पे इनके डबल बॉन्ड ये टूटते हैं, ठीक है, और यहाँ पे ये ऑक्सीजन, यहाँ पे ऑक्सीजन ग्रुप यहाँ पे ऐड होते हैं, और ये हमारा बन जाता है यहाँ पे ओजोनोइड। क्लियर। ओजोनोइड में फर्दर जो है हम जेड एन और वाटर की प्रेजेंस में रिएक्शन कराते हैं, जो कि फर्दर जो है ब्रेक होकर के यहाँ से टूट करके हमको देता है कीटोन, ठीक है। ये आपका C double bond O ketone और ये C H O C sorry ketone ही दोनों तरफ आपको दिख रहा होगा। ये कई बार यहाँ पे एल्डिहाइड भी हो सकता है, यहाँ पे इसकी जगह पर पर्टिकुलरली एच भी हो सकता है, और यहाँ पे बाद में अगर हम इसका ऑक्सीडेशन और कराएंगे तो कार्बोक्सिलिक एसिड भी बन सकता है। तो ये डिपेंड कर रहा है कि आप किस तरीके से किस डायरेक्शन में रिएक्शन को ले जा रहे हैं। तो ये इस तरीके से बोले तो ओजोन की प्रेजेंस में लाइसिस हो जाना एल्किन की ओजोनोलाइसिस कहा जाता है। क्लियर हुआ, ये आपका ओजोनोलाइसिस। एंड इसका देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन के explain Markovnikov and anti Markovnikov orientation with their mechanism and example, जो कि लॉन्ग में आपका क्वेश्चन बनेगा। यहाँ पे देखिए आपके सिलेबस में है मार्कोनिकॉफ ओरिएंटेशन और यहाँ पे है एंटी मार्कोनिकॉफ ओरिएंटेशन। देखिए आपने ना इलेवन ट्वेल्थ में भी इनको पढ़ा होगा कि क्या होता है मार्कोनिकॉफ्स का रूल, तो ये देखिए वही है। पहले हम बात करेंगे मार्कोनिकॉफ्स ओरिएंटेशन या मार्कोनिकॉफ रूल। तो देखिए ये जो है रूल किससे रिलेटेड है, पहले वो चीज़ आपने समझनी है। देखिए जब भी हम एल्कीन की रिएक्शन हाइड्रोजन क्लोराइड या कहें तो हाइड्रोजन हैलाइड, जैसे कि आपकी एल्कीन है जैसे कि C H two double bond C H C H three, इस तरीके से हमारी एक पर्टिकुलर ये एल्कीन होगी। जब हम इसकी रिएक्शन किसी हाइड्रोजन हैलाइड, देखना ध्यान रखना हाइड्रोजन हैलाइड में यूज़ कर रहा हूँ, यानी कि हाइड्रोजन के साथ कोई हैलाइड ग्रुप है, इसको मैं क्वेश्चन में कोई सी एल हुआ या बी आर हुआ या आइडो हुआ, कुछ भी ये हो सकता है। यानी कि जब हम एल्कीन, और एल्कीन भी आप यहाँ पे स्पेशली बात करें ना एसिमेट्रिक एल्कीन, देखो दो टाइप की एल्कीन होती है, सिमेट्रिक और एसिमेट्रिक, पहले आप ये समझ लो। जैसे कि ये हमारी एल्कीन है C H two double bond C H two, मतलब इसकी तरफ भी सी एच टू, इसकी तरफ भी सी एच टू, यानी कि सिमिलर है, तो ये हमारी सिमेट्रिक एल्कीन है। ये देखो कि एक तरफ सी एच टू, एक तरफ C H C H three, ये हमारी एसिमेट्रिक है, ये बराबर नहीं है। तो मार्कोनिकॉफ्स का रूल क्या है? ये रूल जो है इस चीज़ के लिए है कि जब भी कोई एसिमेट्रिक एल्कीन हाइड्रोजन हैलाइड के साथ रिएक्ट करती है तो हाइड्रोजन हाइड्रोजन हैलाइड उसमें किस तरीके से ऐड करेगा, या कहें तो ये कैसे एक प्रोडक्ट बनाएगा, वो जो है मार्कोनिकॉफ और एंटी मार्कोनिकॉफ के अकॉर्डिंग होता है। समझ रहे हो मेरे बात? तो इस पर्टिकुलर रिएक्शन के लिए इनका रूल है, ये चीज़ आपने ध्यान रखनी है। तो देखो यहाँ पे वही लिखा है कि Markovnikov orientation is a principle in organic chemistry that describe how hydrogen halide adds in alkene, है ना। वही बात है ना कि मार्कोनिकॉफ ओरिएंटेशन एक टाइप का प्रिंसिपल है ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में, जो कि ये बताता है कि किसी भी एल्कीन के अंदर हाइड्रोजन हैलाइड कैसे ऐड होंगे या कैसे वो ऐड होकर के प्रोडक्ट बनाएंगे। तो लिखा है आगे यहाँ पे the principle is named after the Russian chemist Vladimir Markovnikov who proposed it in 1869। जो मार्कोनिकॉफ है ये एक साइंटिस्ट का नेम है, जो कि एक रशियन केमिस्ट है व्लादिमीर मार्कोनिकॉफ, जिन्होंने ना अट्ठारह सौ उनहत्तर में ये रूल दिया था। अब इस रूल के अकॉर्डिंग क्या है, आपको चीज़ तो समझ आई कि आपकी जो रिएक्शन है, यानी कि जो आप यहाँ पे करा रहे हैं रिएक्शन, वो एक आपकी एसिमेट्रिक, एसिमेट्रिक मतलब जो बराबर नहीं है दोनों तरफ, एसिमेट्रिक एल्कीन की reaction hydrogen halide, hydrogen halide जैसे कि आपका एच सी एल हो गया, एच बी आर हो गया, एच आई हो गया, इस तरीके से जब हाइड्रोजन हैलाइड और हाई और आपकी एसिमेट्रिक एल्कीन की रिएक्शन होती है तो ये जो हाइड्रोजन है किस तरीके से कहाँ ऐड होगा, ये आपका हैलाइड ग्रुप किस तरीके से कहाँ ऐड होगा, ये मार्कोनिकॉफ का रूल बताता है। तो यहाँ पे देखो ये हाईलाइटेड करके अकॉर्डिंग टू दिस रूल लिखा हुआ है, ये थोड़ा आपको बड़ा सा दिख रहा होगा, पर एक्चुअली मैंने ये बहुत सिंपल लैंग्वेज में आप एक बार सुनोगे आपको ना चीज़ें यहाँ पे क्लियर हो जाएंगी। यहाँ पे लिखा है कि when hydrogen halide like H C L या H B R adds to an asymmetric alkene, the hydrogen atom will attach the carbon with more hydrogen atom. मतलब जब भी हाइड्रोजन हैलाइड जिसके H C L, H B R react करते हैं एसिमेट्रिक एल्कीन के साथ, तो उसमें से जो हाइड्रोजन जो ये एटम है ये उस तरफ ऐड होगा जिस तरफ ऑलरेडी वहाँ पे हाइड्रोजन एटम ज़्यादा होंगे। मतलब जैसे यहाँ पे मैं एग्जांपल में इसी को बता के चलता हूँ, जैसे कि ये है आपका C H C S three, यहाँ पे हम रिएक्शन करा देते हैं एच सी एल के साथ, ठीक है। एच आपका प्लस रहेगा, सी एल माइनस रहेगा, तो यहाँ पे जो एच प्लस जो है इस मार्कोनिकॉफ के अकॉर्डिंग उस तरफ ऐड होगा जहाँ पे डबल बॉन्ड के बीच में जो आपकी यहाँ पे मतलब कि जो आपकी एल्कीन है जिधर जो है हाइड्रोजन एटम ऑलरेडी ज़्यादा होंगे। इस इसके पास दो हैं, इसके पास एक है, ठीक है। और सी एल माइनस उस तरफ ऐड होगा जिस तरफ हाइड्रोजन एटम कम होंगे, जस्ट इस तरीके से। अब हमारा क्या बन गया, ये जो है इस तरीके से C H और यहाँ पे आपका C H two single bond C H C H three, यहाँ पे आपका आ जाएगा क्या सी एल, यहाँ पे आपका क्या आ जाएगा एच, ठीक है। मैं अलग अलग इसको दिखा दे रहा हूँ। ये आपका इस तरीके से प्रोडक्ट बन जाएगा। यहाँ पे, यहाँ पे ये आपका न्यू ऐड हुआ, ये हाइड्रोजन उस तरफ आया है जिस तरफ पहले से ही हाइड्रोजन ज़्यादा है, सी एल माइनस उस तरफ आया है जिस तरफ हाइड्रोजन कम है। ये मार्कोनिकॉफ का रूल है। अब देखो कि वही बात लिखी है कि when hydrogen halide react with asymmetric alkene the hydrogen atom will attach the carbon with more hydrogen atom, ठीक है, यानी कि जो लेस, लेस सब्सटीट्यूटेड रहेगा, ये कम हाइड्रोजन, सॉरी ज़्यादा हाइड्रोजन जिसके पास रहेंगे उसके पास आपका हाइड्रोजन एटम जाएगा। And the halogen halide will attach to the carbon with fewer hydrogen atom, जो कि मोर सब्सटीट्यूटेड रहेगा। वही बात देखो मैंने यहाँ पे दिखा रखी है। ये आपकी प्रोपीन है, C H two C H C H three, यहाँ पे आपका एच भी आ रहा है, H plus B R minus. तो यहाँ पे एच प्लस जो है किधर जाएगा, ये अगर आप नोट करोगे यहाँ पे, तो जहाँ एच टू है ज़्यादा यानी कि हाइड्रोजन ज़्यादा यहाँ पे जाएगा, तो सिंपल सा आप देखोगे यहाँ पे जो है आपका हाइड्रोजन आ गया है। बी आर कहाँ जाएगा, जस्ट उल्टा, जहाँ पे हाइड्रोजन कम है वहाँ पे बी आर जाएगा। तो ये आपका बन गया टू ब्रोमो प्रोपेन। मतलब जो है प्रोपीन जो पहले एक तरीके से यहाँ पे एल्कीन थी, एल्कीन से अब क्या बन रहे हैं, उल्टे एल्काइल हैलाइड बन रहे हैं, या कहें तो एल्कीन, एल्किन हैलाइड बन रहे हैं। क्लियर। तो ये जो है मार्कोनिकॉफ के अकॉर्डिंग होता है, ये रूल हो गया कि भाई हाइड्रोजन एटम उस तरफ जाता है जिस तरफ ऑलरेडी हाइड्रोजन एटम ज़्यादा रहते हैं, ठीक है। आप ध्यान रखना कि लाइक डिजोल्व लाइक या जो एक दूसरे के अट-, को अट्रैक्ट कर रहे हैं, ठीक है। और बी आर या तो नेगेटिव वाला उस तरफ जाता है जहाँ पे पॉजिटिव की कमी रहती है, कहीं तो हाइड्रोजन की कमी रहती है, समझ रहे हो। ये इस तरीके से हो गया मार्कोनिकॉफ रूल। अब ये तो हमने एक स्टेप में रिएक्शन देख ली, पर एक्चुअली में ये ऐसे नहीं होती, इसका मैकेनिज्म है। तो इसमें दो स्टेप इन्वॉल्व है। तो सबसे पहले है प्रोटोनेशन ऑफ एल्कीन, कि सबसे पहले तो एल्कीन पर एक प्रोटोन ग्रुप ऐड होगा, ठीक है, उसको हम बोलते हैं प्रोटोनेशन, एडिशन ऑफ प्रोटीन। तो लिखा है कि first of all alkene react with H B R and H plus ion attach to the carbon in the double bond that has more hydrogen atom. कि सबसे पहले क्या होगा, सबसे पहले जैसे कि हमारे ये रिएक्टेंट है एच बी आर और ये एल्कीन, तो सबसे पहले एल्कीन जो है उस तरह, सॉरी सबसे पहले जो एच प्लस आयन है, जो प्रोटॉन जो है, प्रोटॉन ऐड होंगे किस तरफ, जहाँ पे हाइड्रोजन जो है ज़्यादा होंगे, ठीक है। जैसे यहाँ पे ज़्यादा होंगे यानी कि ऐड होंगे, यहाँ पे आपके हाइड्रोजन ऐड होंगे, यहाँ पे ये आपको दिख रहा होगा। तो यहाँ से इसको बॉन्ड तो तोड़ना पड़ेगा ही पड़ेगा, क्योंकि अपनी बैलेंस से तो चार रखेगा ही रखेगा, पर जो बीच में जो कार्बन है उसके पास एक बॉन्ड की कमी पड़ जाएगी, तो उसके ऊपर एक पॉजिटिव चार्ज आ जाएगा। इसको हम बोलेंगे कार्बोकैटायन का फॉर्मेशन हो जाना, यानी कि addition of carbon, addition of proton, ये हमारा प्रोटोनेशन कहा जाएगा, ठीक है। अब सेकंड स्टेप में क्या होगा, ये जो बी आर था इस नेगेटिव वाले पे अटैक कर देगा, नेगेटिव वाले पे पॉजिटिव अटैक कर देगा, सिंपल बी आर इससे आके अटैच हो जाएगा। इस तरीके से रिएक्शन होती है। है कि addition of halide into the carbocation, halide मतलब कि अटैक करता है कार्बोकैटायन पे, after that nucleophile attach to the carbocation. जैसे कि आप देखोगे यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज है तो ये इस पर आकर के चिपक जाएगा, बस एल्काइल हैलाइड आपका बन गया। यह है मार्कोनिकॉफ रूल। एंड इसका देखिए सेकंड आपने जो डिस्कस करना है देखिए वो है एंटी मार्कोनिकॉफ ओरिएंटेशन। मार्कोनिकॉफ आपने देख लिया, उसके जस्ट एंटी कर दो, उसके जस्ट अपोजिट कर दो, वही जो है रूल आपका एंटी मार्कोनिकॉफ कहा जाएगा। मार्कोनिकॉफ का कहना था कि हाइड्रोजन जो एटम है वो उस तरफ जाएगा जिधर ऑलरेडी हाइड्रोजन ज़्यादा है, है ना, और जो इलेक्ट्रोनेगेटिव जो था बी आर हुआ आपका, आयोडीन हुआ या सी एल माइनस हुआ, तो वो उस तरफ जाएगा इस तरह हाइड्रोजन की कमी है। ये मार्कोनिकॉफ का कहना था। अब जस्ट उल्टा कैसे करोगे, सपोज इसके हमारी ये इस तरीके से आ, ये हमारी क्या है एल्कीन है। अब एल्कीन के सपोज हम यहाँ पे एच बी आर के साथ ही रिएक्शन करा रहे हैं, एच बी आर इस पर पॉजिटिव, इस सॉरी इस पे नेगेटिव चार्ज रहेगा, बी आर एच प्लस रहता है, ठीक है। अब यहाँ पे हम ये करा रहे हैं तो हमारा जो एंटी मार्कोनिकॉफ रूल ये कहता है कि जो एच प्लस अब आयन है ना ये वाला, ये उधर जाएगा जिधर इसकी यहाँ पे कमी है, और बी आर माइनस उधर जाएगा जिधर जो है ज़्यादा हाइड्रोजन है। जस्ट अपोजिट कर दिया हमने। पर एक शर्त है कि ये जो एंटी मार्कोनिकॉफ ओरिएंटेशन है ये पेरोक्साइड पेरोक्साइड की प्रेजेंस में होता है। पेरोक्साइड, पेरोक्साइड बोले तो लाइक जिसकी हाइड्रोजन पेरोक्साइड हुआ या फिर आपका सोडियम पेरोक्साइड हुआ, इस तरीके से। इसका जनरल फॉर्मूला जो होता है वो होता है आपका आर ओ ओ आर, यानी कि यहाँ पे कोई आपका रिमेनिंग ग्रुप रहेगा और यहाँ पे आपका ये पेरोक्साइड, ये इसका ये फंक्शनल ग्रुप है, ठीक है। तो नॉर्मली देखो यहाँ पे क्या लिखा है कि according to this rule when hydrogen halide, ये केवल एच बी आर के लिए वैलिड है, ठीक है, ये एच आई या एच सी एल में नहीं होता है। वही लिखा है कि when hydrogen halide H B R adds to an asymmetric alkene in the presence of peroxide. ध्यान रखना पेरोक्साइड पेरोक्साइड की प्रेजेंस में होता है, ये इसका जनरल फॉर्मूला है। जब भी पेरोक्साइड की प्रेजेंस में एच बी आर रिएक्ट करता है एसिमेट्रिक एल्कीन के साथ तो हाइड्रोजन एटम उस तरफ जाएंगे जिधर जो है ऑलरेडी हाइड्रोजन की कमी होगी। जस्ट उल्टा हो गया मार्कोनिकॉफ के। और जो हैलाइड जो आपका एटम था या कहें तो जो बी आर माइनस था वो उधर जाएगा जिधर हाइड्रोजन की ज़्यादा थी, या बोलते हो जहाँ पे हाइड्रोजन ज़्यादा है। इसके एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे हमने रिएक्शन दिखा रखी है, ये आपकी प्रोपीन है, ठीक है। आप यहाँ पे देखोगे एच बी आर माइनस, ये हमने दिखा रखा है, एच प्लस अब कहाँ जाएगा, जस्ट उल्टा होगा, यानी कि जहाँ पे एच की कमी है वहाँ पे जाएगा, बी आर किधर जाएगा, जहाँ पे एच ज़्यादा है वहाँ पे आएगा। ये किसकी प्रेजेंस में होता है, पेरोक्साइड की प्रेजेंस में, पेरोक्साइड की प्रेजेंस में, इसका जनरल फॉर्मूला ये होता है।
तो ये हमारा वन ब्रोमोप्रोपेन। ये एंटी मार्कोनिकॉफ ओरिएंटेशन है, ये रूल है, आपको समझ आ गया, जस्ट उल्टा हो गया। एंड इसके बाद देखिए बात करते हैं मैकेनिज्म के बारे में। तो जनरली ये जो ना एक स्टेप में नहीं होती, इसमें तीन चार स्टेप इन्वॉल्व है। तो देखिए सबसे पहला है कि जो पेरोक्साइड है, जो आपका एज ए कैटलिस्ट काम कर रहा है पेरोक्साइड, वो डिसोसिएट होता है फ्री रेडिकल में। पेरोक्साइड बोले तो वही, यानी कि इसका जनरल फॉर्मूला जैसे कि बोला हमने आर ओ ओ आर। इसका एग्जाम्पल ले लो, जैसे कि आपका हाइड्रोजन पेरोक्साइड है एच टू ओ टू, यानी कि एच ओ ओ एच। आप देखोगे इससे मिलता जुलता है, बस आर की जगह यहाँ पर हाइड्रोजन आ गया, या फिर आपका sodium peroxide N A O O N A, ठीक है। तो सबसे पहले यही पेरोक्साइड जो आप यहाँ पे यूज़ कर रहे हैं वो डिसोसिएट होता है, वो बीच में से ब्रेक होता है। जैसे कि यहाँ पे हाई टेम्परेचर पे ये इसके दो, दो रेडिकल बनते हैं, फ्री रेडिकल। फ्री रेडिकल बोले तो जिस जो कहीं भी बॉन्ड नहीं बना रखे हैं उसके पास इलेक्ट्रॉन अलग टूटे पड़े हैं, तो कोई भी एक लोगे तो एक ये बना एक ये बना, तो दो फ्री रेडिकल बनते हैं। अब यही जो पेरोक्साइड के फ्री रेडिकल बने हैं वो अटैक करते हैं एच बी आर पे। एच बी आर जो कि हमारा एक रिएक्टेंट है, तो एच बी आर पे अटैक करते हैं और यहाँ पे ब्रोमीन के फ्री रेडिकल बना देते हैं, जिसके हमने इसमें से आर ओ ले लिया, ठीक है। यहाँ पे आप देखोगे इसके ऊपर इलेक्ट्रॉन है और यहाँ पे एच बी आर से जब ये रिएक्ट करता है तो ये तो आर ओ एच बन जाएगा, है ना। या कहें तो आप ऐसे अगर हम एच ओ ले लेते हैं इस तरीके से, ठीक है, तो यहाँ पे जब ये एच बी आर से रिएक्ट करता है तो ये तो हमारा वाटर बन जाएगा, बाकी जो इलेक्ट्रॉन है वो यहाँ पे बी आर के पास आ जाएगा, बी आर एज ए यहाँ पे फ्री रेडिकल रहेगा, यानी कि ब्रोमीन का फ्री रेडिकल हमारे यहाँ पे बन जाएगा। अब यही जो ब्रोमीन का फ्री रेडिकल है नेक्स्ट स्टेप में क्या करेगा, यही एल्कीन पर अटैक करता है और यहाँ पे एल्कीन के वन डिग्री या बोले तो, अ, प्राइमरी और सेकेंडरी फ्री रेडिकल बनाता है, है ना। यहाँ पे रेडिकल वगैरह बनते हैं, रेडिकल का मतलब यहाँ पे बॉन्डिंग वगैरह वो एक इलेक्ट्रॉन वगैरह जो है बॉन्डिंग वगैरह करके नहीं रखता है। तो यहाँ पे देखोगे बी आर, उसके ऊपर आप देखोगे जो कि रिएक्ट कर रहे हैं, यहाँ पे एक प्रोपीन है जो कि आपकी एल्कीन है, वो या तो यहाँ पे जुड़ सकता है या फिर यहाँ भी जुड़ सकता है। तो यहाँ पे देखो पार्टिकुलरली अगर वो यहाँ पे जुड़ता है तो आपका वन डिग्री, अ, ये बनता है फ्री रेडिकल ऑफ एल्कीन, अगर यहाँ पे जुड़ता है तो two degree of, uh, radical of alkene बनता है। तो यहाँ पे जो सबसे स्टेबल है वो आपका टू डिग्री वाला है, ठीक है। यहाँ पे ये आप देखोगे ये टू डिग्री वाला है, ये, ये आपका प्राइमरी है यानी कि, अ, वन डिग्री वाला। तो यहाँ पे जो सबसे स्टेबल है टू डिग्री वाला रहेगा। तो नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा कि more stable free radical react with H B R to give final product. Last में जो आपका जो मोस्ट स्टेबल रहेगा फ्री रेडिकल वही जो है एच बी आर से रिएक्ट करता है और आपका फाइनल प्रोडक्ट देता है। जैसे कि यहाँ पे जो हमारा टू डिग्री वाला ये रेडिकल बना फ्री रेडिकल, यहाँ पे अब वही जो है रिएक्ट कर रहा है एच बी आर के साथ में। अब आप देखोगे यहाँ पे बी आर ये तो यहाँ से निकल जाएगा और बाकी जो सी एच थ्री जो है और उसके बाद जो सी एच जो पहले फ्री रेडिकल के रूप में तो वहाँ पे एक और हाइड्रोजन आ जाएगा, ठीक है, और C H two B R इस तरीके से रहेगा और बी आर यहाँ से निकल जाएगा। ये इस तरीके से प्रॉपर अगर बोले तो चार स्टेप में ये रिएक्शन हो रही है। आप इसको डायरेक्टली इस तरीके से हम दिखा देते हैं जो कि नॉर्मली ऐसे हो रहा है।
ठीक है, तो ये हो गया आपका मार्कोनिकॉफ और anti Markovnikov reaction. I hope सारी चीज़ें आपको यहाँ पे क्लियर हो गई होंगी। एंड इसके बाद देखिए नेक्स्ट में जो आपका क्वेश्चन यहाँ पे बनता है वह है व्हाट आर इलेक्ट्रोफाइल और न्यूक्लियोफाइल, जो कि शॉर्ट में है। इसका हम नेम को जो है इसका वर्ड को ब्रेक करते हैं। इलेक्ट्रो प्लस फाइल, इलेक्ट्रो बोले तो इलेक्ट्रॉन एंड फाइल बोले तो लवर या लविंग, यानी कि वो कंपाउंड या वो मॉलिक्यूल जिनके पास इलेक्ट्रॉन की कमी होती है और वो इलेक्ट्रॉन को मतलब कि ढूंढते हैं उससे चिपकने के लिए या बोले तो उसको अट्रैक्ट अटैक करने अटैच करने के लिए, तो उन्हीं को हम बोलते हैं इलेक्ट्रोफाइल, यानी कि इलेक्ट्रॉन का लवर। ये जैसे कि इलेक्ट्रॉन को लव कर रहे हैं, यानी कि इलेक्ट्रॉन तो नेगेटिव चार्ज वाला होता है, तो ये ज़रूर पॉजिटिव चार्ज वाले होंगे, है ना। तो यहाँ पे लिखा है कि एनी मॉलिक्यूल और atom which have deficiency of electron and accept electron is called electrophile. Example जैसे कि ये आपको दिख रहा है हाइड्रोनियम आयन, और यहाँ पे आपको दिख रहा है फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, ये सारे के सारे आपके इलेक्ट्रोफाइल हैं। दूसरी तरफ है न्यूक्लियोफाइल, जस्ट अपोजिट है ये आपका। न्यूक्लियो बोले तो nucleus lover, nucleus and phile बोले तो लवर। न्यूक्लियस में जो आपका होता है प्रोटॉन यानी कि H प्लस आयन, तो ये नेगेटिवली चार्ज होते हैं, जस्ट अपोजिट ये H प्लस आयन को ये ढूंढते हैं। तो एनी मॉलिक्यूल और atom which are electronegative and can donate electron, जो इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर सकता हो, है ना, बॉन्ड बनाने के लिए, तो ये आपके न्यूक्लियोफाइल कहे जाते हैं। एग्जाम्पल इसकी आयोडाइड है, क्लोराइड है, ब्रोमाइड है, हाइड्रोक्साइड है, साइनाइड है, तो ये सारे के सारे आपके न्यूक्लियोफाइल हैं। नेम से ही आपको समझ आ गया। अब बात करते हैं यहाँ पे लास्ट में आपका एक क्वेश्चन बचा हुआ है, वह है what is Diels Alder reaction. Diel या डील जो भी आप इसको बोलें प्रोनाउंस कर लीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए आपका यहाँ पे है डाइल एल्डर रिएक्शन, जो कि ये इंपॉर्टेंट है। तो ये ना साइंटिस्ट के दो नेम हैं, मतलब दो अलग अलग साइंटिस्ट हैं। यहाँ पे लिखा है कि Diels Alder reaction is named after the chemist Diels and Alder who discovered this method. इन्होंने एक मेथड डिस्कवर किया कि दो रिएक्टेंट रहेंगे जो कि पार्टिकुलरली आपकी यहाँ पे ना, अ, मतलब कि एल्कीन ही रहेंगी, तो दो एल्कीन एक तरीके से मिलकर के यहाँ पे सिक्स मेंबर्ड साइक्लिक रिंग बनाती हैं। तो वही लिखा है कि जो डाइल्स एल्डर रिएक्शन है एक टाइप की एक ऐसी रिएक्शन है जो कि डाइल्स एल्डर नाम के साइंटिस्ट ने ही खोजी थी। एंड किसके लिए खोजी थी? For forming six membered ring through the reaction of a diene and dienophile. मतलब जैसे कि यहाँ पे हम डायरेक्टली दिखाते हैं, ये आपकी डाइइन है, यानी कि आपने पढ़ा होगा अभी conjugated diene, double bond single bond double bond, तो ये आपकी क्या है, डाइइन है। जब हम डाइइन की रिएक्शन किसी डाइनोफाइल से कराते हैं, डाइनोफाइल, डाइनोफाइल बोले तो जो डाइन से लव करता हो, जो डाइन को अट्रैक्ट करता हो, तो जब हम, अ, डाइइन की रिएक्शन डाइनोफाइल से कराते हैं हाई टेम्परेचर पे, तो वो जो है एक साइक्लिक स्ट्रक्चर का रूप ले लेते हैं और यहाँ पे एक आपका साइक्लिक प्रोडक्ट बनता है, और इसी रिएक्शन को हम बोलते हैं डाइल एल्डर रिएक्शन। क्लियर हुआ? तो ये एक ऐसी रिएक्शन है जिससे हम डाइइन से क्या बना रहे हैं, साइक्लिक कंपाउंड, ये साइक्लिक प्रोडक्ट। तो लिखा है कि the Diels Alder reaction is a chemical reaction in which a diene diene molecule, यानी कि जिसमें दो डबल बॉन्ड हो, वो रिएक्ट करता है डाइनोफाइल से, जो कि डाइन से लव करता है उससे, क्या करने के लिए, टू फॉर्म में सिक्स मेंबर्ड रिंग।
समझ आया? तो यहाँ पे आप देखोगे ये इथाइलिन है और यहाँ पे वन कोमा थ्री ब्यूटाडाइन है, ये आपका डाइइन हो गया, ये डाइनोफाइल है। तो ये दोनों एक दूसरे से अट्रैक्ट करते हैं हाई टेम्परेचर पर। ये जो है क्या बना लेते हैं यहाँ पे सिक्स मेंबर्ड साइक्लोहेक्सीन, यहाँ पे डबल बॉन्ड आप देखोगे तो हेक्सीन है। एडक्ट इसको हम बोल रहे हैं, बोलते हैं कॉम्बिनेशन से बनने वाला। तो इस तरीके से ये हो गया आपका डाइल एल्डर रिएक्शन और फाइनली ये हमारा कंप्लीट हो गया है यूनिट सेकंड। आई होप सारा कुछ आपको यहाँ पे क्लियर हो गया होगा unit first and unit second के बारे में। यही था एंड बाकी हम नेक्स्ट मिलते हैं unit third, fourth and fifth को एक सिंगल वीडियो में कवर करेंगे। तब तक के लिए bye bye, thank you, have a nice day.